हलो बच्चों, मैं निशान टीम स्फिजेक्स CLC Seeker तो आपकी JEE की प्रिपेशन को बूश्ट करने के लिए CLC Seeker ने जो ऑनलाइन DTS सीरी चला रखे थी उसमें हम आज मेजर फोर का सॉलुशन डिसकस करने वाले हैं ठीक है? तो श्टार्ट करते हैं देखें कम्प्लीट स्लीवर्स यहां कवर किया गया है क्योंकि मेजर फोर्ज है फुल स्लीवर्स हमारा पेपर था तो देखें कोश नमर वन क्या है एक सरकेट दिया है इनजा सरकेट सोण वहन आचेच को क्लोज हम कर देए the capacitor charges with a time constant कि अगर इस switch को अगर close कर दिया जाए तो इस circuit का हमारे पास time constant पूछा है ठीक है तो हम किसी भी RC circuit की बात करें तो suppose यह capacitor है C जिसके साथ में यह R resistance लगा हुआ है इसको हम किसी EEMF के cell से charge कर रहे हैं तो किसी भी time T पर अगर हम बात करें किसी भी time T पर suppose इस पर charge आ गया Q plus का और इस वाली plate पर आ गया minus Q, clear? यह charge अंदर की तरफ होगा plate में, बाहर की तरफ नहीं है ना तो अगर इसमें हम देखें तो इस पर charge Q आ गया तो इस पर potential difference कितना आ जाएगा? Q upon C, clear? इस पर अगर KVL लगाया जाए तो यहां का potential 0 मान ले तो यह E हो जाएगा तो लगाओ 0, यह हो गया E यहां से आ जाने पर QY से potential decrease हो गया, clear? इसके अलाबा resistance में कितना potential decrease हो जाएगा? IR, अजर current I flow हो रहा है तो minus IR equal to 0, clear? तो यहां से E minus Q upon C की value की आगई IR और I को लिखा जा सकता है DQY, DT, clear? अब Q को एक तरफ लेके आजाते हैं, T की terms को एक तरफ लेके आजाते हैं तो यह relation हमारे पास बनेगा DQ upon P minus QYC equal to DTYR, clear? T equal to 0 पर capacitor बिल्कुल charge नहीं था, तो charge 0 किसी time T पर charge माल लेते हैं Q आगया, integration करते हैं तो इसका integration हो जाएगा minus integration हो जाएगा log E minus Q upon C upon minus 1 upon C limit 0 से Q इदर DT का integration T तो TYR बन जाएगा फर्दस, इस minus 1 upon C को इदर लेके चले जाओ limit put करो तो यह बन जाएगा log E minus Q upon C जब 0 पुट करोगे तो minus log E equal to TYRC minus का, उदर multiple कर दिया ना log M minus log N को हम log M upon N भी लिख सकते हैं तो यह relation बन जाएगा हमारे पास log value आजाएगी यहां से CE, 1 minus E to the power minus TYRC यह आता है हमारे पास एक charging RC circuit का equation clear है क्या, किसी time T पर अगर हम charge देखे तो यह आता है clear, इस equation में इस equation में यह जो term है RC इसको हम time constant कहते हैं clear है क्या, तो यहां पर यह जो लिए जाए तो यह E हो जाएगा, यह 0 हो जाएगा तो यह circuit कुछ ऐसा ही effect सो कर रहा है जैसा हमारे पास अभी जो हमने discuss किया था यह circuit सो कर रहा था क्यों क्योंकि ठीक है भई, इस पे हलाकि E और 0 potential difference आएगा इसमें भी E upon R current flow हो रहा हुआ लेकिन capacitor की charging की अगर मैं बात करूँ तो उसकी charging में तो केबल इसी उपर वाले R का roll हो गया clear, तो time constant कितना देदेगा हमारे पास जो है इसका time constant वो अभी भी कितना होगा, R C होगा clear है क्या, तुम साब साब देख सकते हो कि इसमें तो चलो ठीक है current flow हो रहा है मान लिया बट इसकी charging में अगर इसको मैं एक बात गूल जाँ थोड़ी दिर के लिए तो देखो यह वही पिछले वाला circuit बन गया सेम वही equation लिखी जाएगी हां पर भी कैसे यह E minus QYC minus IR equal to 0 तो same result भी आने वाले, clear है क्या अब R equivalent find करने के लिए हम क्या करेंगे यह R equivalent हमें कौन सा लेना है यह R equivalent हमें वह R लेना है जिसकी बज़े से capacitor charge हो रहा है clear है क्या तो capacitor के terminals के across हमें R equivalent find करना है clear तो आपको क्या करना है जब भी इस तरह का more than one resistance का circuit दे रखा हो तो capacitor के across R equivalent find कर लो और कहीं भी अगर battery है तो battery को short circuit कर दो तो short trick से भी तुम आनसर निकाल सकते हो कैसे देखो जरा अब इन terminals के across हमें R equivalent find करना है यह R हो गया नीचे battery short circuit करने की वज़े से इस वाले resistance का roll खतम clear तो किवल R बच गया तो total equivalent कितना आ जाएगा यहां से RC आ जाएगा कि लिए रहे कि आना भी चाहिए था क्योंकि इसका basically capacitor की charging में कुई rolling नहीं बचा ठीक है next question देखते है second question क्या बोल रहा है कि a gas has a volume V and pressure P the total translatal kinetic energy of all the molecules of a gas किसी भी ideal gas की अगर total energy लिखी जाए तो वो total energy होती है हमारे पास Fy2 nRT clear जब F होती है total degree of freedom अब अगर हमें cable translatory की energy लिखनी है तो हम translatory वाले degree of freedom ले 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 नRT बन जाएगा अगर rotational वाली energy लिखनी है तो हम क्या लिखेंगे Fy2 nRT cable rotation के लिखेंगे clear रहे क्या और अब हम किसी भी gas के molecules की बात करें तो उसके लिए translatory degree of freedom होती है 3 तो उसके लिए जो energy लिखे जाएगी translatory वो लिखे जाएगी 3y2 nRT या PV की में बोल दो 3y2 तो सभी प्रकार की गैसों के लिए translatory degree of freedom 3 होने की बज़े से जो energy आएगी translatory की वो 3y2 PV हो जाएगी cable monoatomic, diatomic, triatomic के लिए नहीं सब के लिए translatory यही होगी तो correct answer हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास fourth option clear है क्या next question की तरह बढ़ते हैं देखें जरा, बोला है a point starts from rest and moves along a circular path with a constant tangential acceleration, ठीक है, कि एक particle है यह, यह constant tangential acceleration 80 से एक circle में move करना start कर रहा है, तो initial speed इसकी 0, ठीक है, बोला है after one rotation, जब इसने एक rotation complete कर लिया, तो कितना चल जाएगा यह, 2 pi r distance cover कर चुका होगा, when it's complete, one rotation, the ratio of its radial acceleration to the tangential acceleration, तो जब one revolution complete कर ले, तो radial acceleration और tangential acceleration का ratio find करना है, clear है क्या, हमें पता है radial acceleration जो होता है, वो होता है v square y r, where r is the radius, और अपन में यह 80, अब v की value नहीं पता, v की value है में नहीं पता, v है, एक rotation complete करने के बाद speed, तो देखो, tangential acceleration जो है, वो all the time क्या लगएगा, tangent क्या लगएगा, clear, एक revolution complete करने पर, इसकी, जो distance है covered, वो कितनी हो जाएगी, 2 pi r, तो मैं speed लिख सकता हूँ, v square बराबर, u square, plus 2 as, clear है क्या, वैसे यह vector equation होती है हमारे पास, clear, बड़ यहाँ पर हम apply कर पार है, क्योंकि all the time, v और 80 एक ही direction में, तो same ही result आएगे उससे, तो यहाँ से v square की value की आगई, v square की value आगई, हमारे पास 4 pi r, 80, यह value यहाँ पर put कर दो, यह r जो है, वो radius है, ठीक है, यह v square की value यहाँ अगर हम put करें, तो यह कितना आजाएगा, 4 pi r, 80, upon r, यह तो v square r, आ गया, upon 80, तो यहाँ से r गया, 80 से 80 गया, यह value बच गई, केवल 4 pi, ठीक है, तो correct answer क्या हो जाएगा, 4 pi हो जाएगा, next question की तरह बढ़ते है, क्या बुला है कि, the escape velocity for a planet is v, अब देखो, किसी भी planet के लिए escape velocity क्या होती है, यह आती है, हमारे पास under root 2gmyr, where m is the mass of that planet, and capital R is the radius of that planet, clear है क्या यह आती है, हमारे पास, अब क्या किया हमने, कि यह value इसने v बोल रही है, बला है, a tunnel is due along its diameter, and a particle is dropped in the tunnel from surface of the planet, at the center of the planet, the speed of the particle, clear, क्या बोला है कि, अगर यह हमारे पास, वो planet है, हमने क्या किया, इसके diameter के along, एक tunnel, डिक कर दी, clear, और यहां से particle को release कर दिया, release कर दिया, मतलब, यहां initially speed कितनी है, zero, तो जब यह gravity attraction की बज़े से center पर पहुँच जाएगा, तो यहां हमें speed बतानी है, V कितनी होगी, clear, रहिए, अब देखो, सारा का सारा motion जो है, वो gravity के under हो रहा है, किसी तरह का कोई भी non-conservative force या, हमारे first drag force यहां पर अवे level नहीं है, तो हम mechanical energy conservation लगा सकते है, clear, तो हम बोच सकते है, initially kinetic energy plus initial potential energy equal हो जाएगी, final kinetic energy plus final potential energy, ठीक है, अब दोखो, initial kinetic energy कितनी है, zero, clear, surface पर potential energy कितनी हो जाएगी, minus gm, particle का mass upon radius, center पर kinetic energy, half mv square, center पर potential कितना होता है, किसी भी solid sphere या planet के center पर potential होता है, minus 3 by 2 gmyr, बेसिकली, अगर आप potential लिखो, center से किसी भी r distance पर, जो की अंदर हो, planet के, तो solid sphere के उसके लिए लिखा जाता है, minus gm, by 2 r q, 3 r square, minus r square, तो center से किसी भी radial distance, small r पर, जो gravitational potential होता है, inside the solid sphere, वो यह होता है, अब जब center की बात करें, तो r की value 0 रग देंगी, तो यह minus 3 by 2 gmR आ जाएगा, ठीक है, तो energy conservation apply करते हैं, कि वह initially kinetic energy 0 है, potential energy surface पर minus gm by r हो गई, final kinetic energy half m v square, center पर इसकी potential energy कितनी हो जाएगी, यह हो जाएगी, minus 3 by 2 gmR, अब easily यहां से v की value find की जा सकती है, तो arrange करते हैं, यह 3 by 2 इदर आके, add होगा तो बन जाएगा, 1 by 2 gmm by r, यह radius, अर्थ, planet का radius चल रहा है, equal to half m v square, m से m गया, v की value आ गई, root gm by r, clear है क्या, तो center पर पहुँचने पर, उसकी जो speed हो जाएगी, root gm by r, अब हमें इसका answer, जो है, वो s के velocity की form में देना है, तो मैं क्या करता हूँ, इस equation को उपर नीचे, root 2 से multiple कर देता हूँ, clear, तो root 2 से multiple करने पर यह क्या होगा, यह वारा जो expression है, वो बन गया, root 2 gm by r, मतलब यह बन गया v, upon root 2, तो center पर उसकी speed हो जाएगी v y, root 2, देखें ज़रा solution, तो कौन सा option है, third option match कर रहा है, तो fourth का correct answer हो जाएगा, हमारे पास third, next question की तरफ बढ़ते हैं, question number four देखें, बोला, a solid sphere of radius r rolls without slipping on the floor, कि यह एक floor, इस पर एक solid sphere, जो बिना slipping के roll कर रहा है, मानलो अगर center of mass की velocity v है, omega से अगर यह rotate कर रहा है, तो इसके लिए v equal to omega r हो जाएगा हमारे पास, clear, ठीक है, क्या बोला है, इसने, इसका linear momentum दे रखा है, p, मतलब p, mass अगर m है, तो p की value mb, यह दे रखा है, तो पूछा है, at angular momentum, its angular momentum with respect to any point on the floor, कि अगर हम floor पर यहाँ कहीं, कोई सा भी point p मानले, कोई सा भी point a मानले, तो इसके respect में बोला है, कि बताओ momentum, इसका angular momentum क्या होगा, अब देखना, यह basically translatory plus rotation का combination है, तो जब भी हम इस तरह के combination motion को देखते तो इसको दो तरह से split कर लेते हैं, एक तो center of motion के about motion, और दूसरा center of mass का motion, clear है क्या, तो यह ऐसे ही आँपर angular momentum भी लिखा जा सकता है, कि ground पर available इस point A के about अगर हमें angular momentum लिखना है, तो क्या लिखेंगे, वो लिखेंगे A के about center of mass का momentum, तो R, R center of mass, A के about center of mass की position, center of mass का linear momentum, R cross P, तो यह तो आगया, center of mass का momentum about A, प्लस, पूरे system का momentum about center of mass, इस तरह से अब बहार available किसी भी point के about क्या कर सकते हो, इस body का total angular momentum लिख सकते हो, क्या करना है, एक तो लिखना है, center of mass का angular momentum about that point, प्लस, पूरी body का angular momentum about center of mass, ठीक है, तो यहा हम find करते हैं, तो देखो, यहां से अगर देखो तो पहले तो center of mass का angular momentum देखो, center of mass का, इधर momentum है P, perpendicular distance यह radius के बरावर हो गई R, clear है क्या, तो इस point के about अगर हम देखें, center of mass का angular momentum तो लिख सकते हैं, perpendicular R into P, तो यह तो आगया हमारे पास PR, clear, ठीक है, direction की बात करें, तो यह आएगा अंदर की तरफ, तो यह तो आगया center of mass का, अब center of mass के बाउट बच्ची कुची बोडी का, तो वो हो जाएगा I omega, तो इस फियर है, तो इसलिए 2Y5 MR square into omega, खीक है, इसकी भी direction देख लेते हैं, तो यह जो है, clockwise direction में घुमा रहा है, तो इसके लिए भी थम अंदर आ रहा है, तो इसकी direction भी अंदर हो गई, मतलब दोनों add होने वाले हैं, खीक है, बट हमें omega की terms में answer नहीं, हमें answer P और r की terms में पूछा है, तो इसको convert करते हैं, तो यह आ जाएगा PR अंदर की तरफ, प्लस 2Y5 MR square, omega की value हमारे पास पता है, omega की value कितनी है, omega की value हमारे पास VYR, omega की value हमारे पास VYR, और हम V को लिख सकते हैं, V को हम यहाँ से लिख सकते हैं, PYM, तो यहाँ से omega आ गया PYMR, यह value वहाँ put कर दो, तो यह बन जाएगा PYMR अंदर की तरफ, अब जोखो M और M से 1R से 1R गया, तो यह क्या बन गया हमारे पास, net LA की value आ गया हमारे पास PR अंदर की तरफ, प्लस 2 by 5 M से M गया, 1R से 1R गया, तो 2 by 5 PR अंदर की तरफ, तो net value आ गई 7 by 5 PR अंदर की तरफ, यह जो है system का total angular momentum आएगा about point A, clear, देखते हैं जरा option, तो 7 by 5 यह 4th option हमारा correct answer हो जाएगा, okay, next question की तरफ बढ़ते हैं, question number 6 में बोला है, the plane of a dip circle is set in the geometrical meridian, ठीक है, and the apparent dip is theta 1, it is then set in a vertical plane perpendicular to the geographical meridian, the apparent dip becomes theta 2, the angle of declination alpha at the place is given as, ठीक है वई, सम्में नजरा क्या, कि माल लो यह जो है हमारे पास magnetic meridian हो गया, vertical में यह हमारे पास magnetic meridian हो गया, clear है क्या, तो actual में जो magnetic field होता है, वो इसी में होता है, ठीक है, तो हम माल लेते हैं, यह हमारा magnetic field होगा, इदा कहीं बीच में, यह magnetic field होगा actual, ठीक है, यह horizontal, यह horizontal direction और यह vertical direction, clear, तो vertical और बीनेट का horizontal से जो angle होता है, इससे हम कहते है angle of dip, ठीक है, actual में angle of dip, यह होगया angle of dip, जिसको मैं नाम देता हूँ, suppose 5 नाम देते चलों, clear, यह angle of dip होगया, यह होगया horizontal component VH, यह होगया vertical component VB, तो यहां से VH की value अगर हम लिखेंगे तो वो आएगा B cos 5, और vertical component की value लिखेंगे तो यह आएगा B sin 5, अब यह apparent angle of dip का क्या मतलब है समझा, कि हमने अब क्या किया, हमने क्या किया, इस meridian की बज़ा है, एक geographical meridian में देखा, कि इसी के, इस तरह से, हमने एक और plane ले लिया, ठीक है, एक और plane ले लिया, जो कि इस meridian से, जैसे माल लो एक plane यू है, तो दूसरा इस इदर ले लिया, समझे ना जरा, एक यू है तो दूसरा इदर ले लिया, बीच का angle जो है, इसको हम कहेंगे angle of declination, क्यलियर है क्या, magnetic meridian और geographical meridian के बीच का जो angle है, उसको हम angle of declination कहने वाले हैं, तो इस angle को बोला गया यहाँ alpha, clear, अब देखो, अगर मैं इस की बात करूँ, geographical meridian की बात करूँ, तो geographical meridian के लिए, अगर तुम देखो, तो vertical component तो अभी वी भी है, बट horizontal component चेंज हो गया, कैसे, कि VH जो आया था, वो तो magnetic meridian में आया था, हमें अब horizontal component निकालना है, geographical medium में, तो वो इसका भी एक component आयागा था, तो वो कितना आ जाएगा, यह हो गया, BH बीच का angle alpha, तो इसमें component आ जाएगा, BH cos alpha, तो BH का इदर component की आएगा, BH cos alpha, BH डैस एक्वल टू, BH cos alpha, तो geographical meridian में, net magnetic field हमें इदर कहीं दिखाई देगा, तो यह हो जाएगा, हमारे पास apparent angle of declination, clear है क्या, actual angle of declination जो था, वो net actual B की वज़े से 5 था, बट हमने क्या देखा, magnetic meridian की वज़े, geographic meridian में देखने लग गए, और वहाँ पर vertical और horizontal का जो रिशो निकालेंगे, उससे हमारा theta आएगा, clear है क्या, तो यह theta हमारे पास apparent है, इस plane में appear हो रहा है, actual में तो इस point पर 5 ही है angle of dip, clear है क्या, बट यह apparent कितना हो रहा है, theta हो रहा है, तो अगर मैं apparent angle of dip, अगर मैं निकालू, apparent angle of dip 10 theta की value क्या हो जाएगी, यह हो जाएगी, upon VH dash की value है, VH cos alpha, तो VH cos alpha के लिए, तो यह हमारे पास, further solve कर लेते हैं, तो 10 theta की value आगई, 10 phi upon cos alpha, यह क्या है, यह आया हमारे पास apparent angle of dip, actual angle of dip, और angle of declination में relation, clear है क्या है, यह relation आया, अब caution में क्या बोला है, caution में बोला है कि, एक बार जब हमने यह plane लिया, यह जो geography plane लिया, तो उसमें हमें apparent जो angle मिला है, angle of dip मिला है, वो मिला है theta 1, clear है क्या, तो first plane में तो क्या मिला, theta 1, तो हम लिखेंगे, 10 theta 1 बराबर, 10 phi, by cos alpha, दूसरा क्या बोला है, question में, कि अब गर इसकी बजाए, इसके भी, इस geographical, meridian के भी, perpendicular plane लिया जाए, तो उसमें apparent आया, theta 2, ठीक है भई, तो वहाँ 10 theta 2 लिखा जाएगा, 10 phi, upon cos, उस geographical meridian का, angle of declination, तो देखो, तो पहले वाला जो है, वो इधर कहीं है, पहले वाला इधर कहीं है, बीच में meridian है, और इधर perpendicular दूसरे वाला plane, तो देखो, इस meridian का, इस magnetic meridian का, पहले वाले plane से angle है, alpha, तो दूसरे वाले plane से कितना हो जाएगा, 90 minus alpha, क्योंकि वो दूनों perpendicular है, यह हो जाएगा, 90 minus alpha, clear, तो basically यह क्या बन गया, यह बन गया, 10 phi, upon sin alpha, clear, हमसे जो relation पूछा है, वो 10 theta 1 theta 2 और alpha में पूछा है, दोनों को divide कर देते हैं, तो यह बन जाएगा, यहां से, 10 theta 1 upon 10 theta 2, equal to 10 alpha, तो यह हो जाएगा, हमारे पास इनमें correct relation, clear, option देखें ज़रा, तो option, 10 theta 1 upon 10 theta 2, equal to 10 alpha, second इसमें correct answer रहता है, okay, next question की तरफ बढ़ते हैं, तो को यह जो मेंगनें की तरफ बढ़ते हैं, तो को यह जो मेंगनें की तरफ बढ़ते हैं, कि आपको पता होना चाहिए, कौन से चीज़ क्या होती है, clear, अगर हलका सा भी आमें confusion हुआ कि angle of declination क्या है, angle of dip क्या है, तो यही कोशन हमारे लिए बहुत तब बन जाएगा, clear, है बहुत सिंपल कोश्टन, next question की तरफ बढ़ते हैं, बढ़ते हैं, अर्विटल इलेक्ट्रॉन इन ग्राउंड इस्टेट ऑफ हाइड्रोजन है जन अंगुलर मुमेंटम एलवन एंड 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 और अर्विटल इलेक्ट्रॉन इन ग्राउंड इस्ट ऑफ लीथियम है जन एंगुलर मुमेंटम एलवन और लीथियम, clear, जिसका जैड होता है 3, इसकी ग्राउंड इस्टेट में है लटू, तो L1, L2 में रिलेशन पूछा है, clear है क्या, तो हमें पता है कि एंगुलर मुमेंटम जो होता है, और विट का, वो होता है, एन, H अपॉन टू पाई, इसमें कहीं भी जैड जैसा रिलेशन नहीं आवा, यह पूरी तरह से जो हमारे पास मेजर क्वांटम नमबर है, और विटल नमबर जो है एन, उस पर डिपेंड कर रहा है, तो दोनों के लिए ही एन की वैलीव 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 भी हच अपन टू पाई, हच अपन टू पाई, सेम हो जाएगी, तो एलवन बराबर हो जाएगा, हलाकि मन करता सर इसका जैड एक्वल टू थ्री है, इसका वन है, तो कुछ थ्री जैसा रिलेशन तो आना चाहिए, बढ़ करना नहीं है, नेक्स्ट कॉश्शन की तरह बढ़ते हैं, कॉश्शन में क्या होला है, कि हमारे पास यंग्स डवल स्लिट एक्सपरिमेंट की बात की गई है, उसमें बोला गया है, कि सेंट्रल व्राइट फिंच को हम कैसे अइडिन्टिफाइग करेंगे, तो होता क्या है, यह अगर एक YDSI सेटप है, दोनों की इंटेंसिटी अगर मैं आइनोट, इसके लिए और यहां से जो आ रही है, दोनों के लिए पाथ सेम होगा, तो डिल्टा एक्स जीरो होता है, और इसी को हम सेंट्रल मैक्सिमा कहते हैं, इनके अलाबा उनकी विर्थ भी सेम होती है, ध्यान देना, थोड़ी ध्यान देने वाली बात है यहां, कि YDSC में सारे व्राइट फ्रिंज सेम विर्थ के और सेम इंटेन्सिटी के होते हैं, लेकिन अगर मैं डिफ्रेक्शन की बात करूँ, तो वहां सारे के सारे जो व्राइट फ्रिंज है, यह भी सेम सारे इंटेंसिटी सेम और बिड़ती से लिए रहे क्या तो पड़ते हैं एज इट है इस ग्रेटर इंटेंसिटी देन दा अधर ब्राइट फिंजेज नो सबकी सेम बिड़ती है तो अब यह जाएगा फिर भी चेक करते हैं वाइज यूजिंग दा वाइट यूज कर लें तो हम सेंटर फिंज को हम लोकेट कर सकते हैं यही तो तरीका है बिसिकली सेंटर फिंज को लोकेट करने का कैसे कि मोनो क्रोमेटिक लाइट में तो सिंगल वेवलेंट होती है लेकिन बोलाया कि मोनो क्रोमेटिक के अलावा वाइट अगर यूज करें तो से सेंटर पर अगर में देखूं तो लेमडा वन लेमडा टू हर कलर की जो लाइट है वो सेम पाथ चलेगी उपर से भी और नीचे से भी तो सभी के लिए डेल्टा एक्स जीरो आएगा मतलब इस पॉइंट पर सारे के सारे लेमडा का मैक्सिमा ही बनेगा मतलब येलो विव गयोर से हमारे पास सारे के सारे सेवन कलर से हैं सबका यहां मैक्सिमा बनेगा तो सारे के सारे फिर से मिक्स होके क्या वना लेंगे यहां वाइट कलर बना लेंगे केलियर है क्या, तो वाइट कलर की लाइट यूज करने पर सेंटर पर एक वाइट स्पोट मिलेगा, इसके अलाबह अगर मैं कहीं बात करूँ, उपर की तरफ तो मेक्सिमा की पोजिशन आएगी एइन लैंडा डी वाइडी, जहां पर डी जो है सक्रीन के बीच की डिस्टेंस और small d slits के बीच का separation है, clear? तो यहां अगर तुम देखो, तो maxima की position जो है, वो different different lambda के लिए different different आएगी, clear? मतलब center point यही वो point ऐसा है, जहां पर सबका maxima एक साथ बना है, तो सारे colors फिर से mix होके white color देंगे, बाकी जगे हमें अलग-अलग जगे पर अलग-अलग color का maxima मिलेगा, मतलब कहीं red का maxima, कहीं violet का maxima, कहीं blue का maxima, तो हमें colorful fringes मिलने वाली है, इस point के अलावा हर जगे हमें colorful fring मिलेंगी, कि यही white spot मिलेगा, तो हम कह देंगे कि यहीं पर central bright fringe होगा, तो हम fourth option से easily, जो है, वो central bright fringe को locate करा सकते हैं, ठीक है, तो next question की तरफ बढ़ते हैं, बोला, a cylindrical region of uniform in space, magnetic field, which is increasing at a concentrate dby dt equal to alpha, यह cylindrical symmetric region दे रखा है, जिसमें अंदर की तरफ magnetic field है, और यह magnetic field है, वो concentrate alpha से क्य क्या कर रहा है, increase हो रहा है, ठीक है, the diameter of cylindrical region is L, यह जो diameter है, वो हमें L दे रखा है, clear, a non-conducting rigid rod of length L having two charge particles is kept fixed on the diameter of the cylindrical, कि इसमें हमने क्या कि यह diameter पे एक non-conducting rod रख दी, जिसके ends पर यह fixed charge Q है, clear, तो the force on any one of the charge due to electric field, अब दो को electric field की वेए से इस पर force find करना है, अब electric field आया कहा से, तो देखो time wearing magnetic field है, क्योंकि magnetic field बढ़ रहा है, time wearing magnetic field जो है, वो एक time wearing electric field produce करता है, जिसको basically हम induced electric field कहते हैं, उस induced electric field की बज़े से इन charges पर force आएगा QE, उसकी बात यहां पर इसने पूछी है, तो जड़ा देखते हैं, आगे, देखना, कि यह अगर एक magnetic field है, clear, जो कि अंदर की तरफ increase हो रहा है, concentrate किसे dby dt equal to alpha से, ठीक, अब देखो, अगर यह अंदर की तरफ increase हो रहा है, और मान लो, यहां पर मैं कोई एक loop रग दूँ, clear, कोई connecting wire की रूप रग दूँ, तो हम बोल सकते हैं, यहां पर land law से, कि अंदर magnetic field increase हो रहा है, तो इसको oppose करने के लिए इसमें anti-clockwise current आजाएगा, right, कोई anti-clockwise current आजाएगा, अगर मान लो, यह loop रख, ए सुना, anti-clockwise current आगया, अब anti-clockwise current कैसे आया, कि अगर इसमें current इदर आया है, तो definitely इस loop में electrons जो है, वो इदर move की हो, clear, electrons move की है, मतलब electrons पर force आया है, अब देखो magnetic field तो है, बहुत तो force कुछ ना कुछ electric field आया होगा, clear है क्या, कुछ ना कुछ electric field आया होगा, और उस electric field ने basically, इस पर क्या लगाया है, force लगाया है, clear, ठीक है, अब इस electric field की बात करते हैं, तो मैं माल लेता हूँ, electron की वज़ा है, इसमें positron move कर रहे है, ताकि जिदर ये move कर रहा है, उदर इस पर force लग रहा होगा, तो देखो, positron जो है, वो यू move करते हुए, इस पर, positron इस पर, यू move करते हुए, इसमें loop में चक्कल लगा रहा है, इनिशल ये rest पर था, और यू move करते हुए, इसमें चक्कर लगाया है, मतलब definitely एक electric field होगा यहाँ, जो दिखनी रहा हमें, जिसने इस पर, इसी direction में force लगाते हुए, इसको आगे बढ़ाया होगा, तो ये जो electric field है, एक close loop में exist कर गया, ख्यान से सुनना, नॉर्मल जो electric field जो था, इलेक्ट्र स्टेटिक field जो था, जो हमने पढ़ाते हैं, वो close loop नहीं बनाता था, ये बना रहा है, इसलिए different है उससे, इसको induced electric field नाम देते हैं हम, clear, इस e की value हम यहाँ calculate कर लेए, कि ये जो induced electric field आया है, अब देखो, ये induced electric field जो है, इसकी value अगर हम calculate करते हैं, तो देखो, जब इस loop में magnetic flux change हुआ, तो इसमें कुछ ना कुछ induced EMF आया, potential difference आया, basically, उस potential difference को हम दो तरह से लिख सकते हैं, e की terms में अगर हम लिखें तो e dot dl लिख सकते हैं, कि वह e की वजए से, electric field की direction में जाने पर potential difference आया होगा, clear, साथ में उसी induced EMF को हम d5 by dt भी लिख सकते हैं, magnetic field से, right, तो जो इस loop में induced EMF आया है, या तो उसको तो तो फेराड़े लॉसर d5 by dt लिख लो, या induced electric field की वएसे EDL लिख लो, तो इससे फाइदा क्या होगा, e की value आजाई, अब देखो, EDL की value अगर लिखें तो all the time e और dl जो है, वो same direction में हैं, तो यह e into dL, dL, dL मिलके पूरा का पूरा, center से अगर यह distance r मान लू, तो e into 2 pi r हो गया, clear, ठीक है, flux के change की अगर rate लिखें, तो flux क्या लिखा जाएगा, flux तो होगा यहाँ पर b into pi r square, इस loop का area pi r square, pi r square constant है, magnetic field change हो रहा है, तो flux की change की rate हो जाएगी, pi r square dby dt, तो यहाँ से r radius पर electric field की value आ गई, r y to dby dt, जो की हमें dby dt की value question में बोल रखी है, alpha, clear रखिया है, तो यह आगे electric field, अब question की तरब बढ़ते हैं, ठीक है, तो यहाँ center से r distance पर, जो electric field आया है, उसकी value आ गई, r y to alpha, अब इसने पहुचा है, इसमें force बताओ, तो force की value हो जाएगी, q e, clear, तो q r y to alpha, बट इसने r नहीं दे रखा, l की terms में answer दिया है, तो r की value हो जाएगी, ly to, to ly to put करेंगे, तो यह हो जाएगा, q l alpha y 4, तो correct answer आ जाएगा, हमारे पास first option, ओके, next question की तरफ बढ़ते हैं, बुलाएगा, certain radioactive material can undergo three different types of decay, lambda 1, 2 lambda और 3 lambda, इससे b1, b2 और b3 में यह कोई भी जो हमारे पास radioactive material, वो decay हो रहा है, तो बुलाएग, then the effective decay constant lambda effective is given by, तो इस पूरी की पूरी, reaction के लिए lambda effective की value calculate कर दो, देखें दरा, कि यह हमारे पास कोई nucleus, यह lambda 1 से a में decay हुआ, lambda 2 से b में decay हुआ, lambda 3 से c में decay हुआ, किसी time t पर मैं माल लेता हूँ, active nucleus जो है, initial nucleus के, वो है n, तो हम इसकी rate of decay क्या लेखेंगे, देखो, rate of decay क्या लेखेंगे, rate of decay लेखें जाएगी, यह लेखें जाएगी, minus lambda effective into n, यह लेखेंगे, और इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कि यहां से यह, इस वाली rate r1 से, प्लस r2 से, प्लस r3 से decay हो रहा है, तो total rate हो जाएगी, a के decay होने की rate, प्लस b के बनने की rate, प्लस c के बनने की rate, यह बोल दो, lambda 1 से n के decay होने की rate, प्लस lambda 2 से n के decay होने की rate, प्लस lambda 3 से n के decay होने की rate, तो total rate क्या हो जाएगी, तो lambda 1 से तो आएगी, minus lambda 1 into, हमारे पास radioactive material के active nuclei आए, lambda 2 से क्या लेखोगे, minus lambda 2 into n, minus lambda 3 into n, तो यह आगई हमारे पास total decay होने की rate, उसी को हम lambda effective into n लिख सकते हैं, तो यहां से lambda effective की अगर तुम value देखो, तो यह आगई हमारे पास lambda 1 प्लस lambda 2 प्लस lambda 3, clear है क्या, तो तीनों का अगर हम sum कर दें, तो बहां से हमें lambda effective आजाएगा, अब caution की तरफ बढ़ते हैं, तो caution में हमें value दे रखी हैं, तीनों को अगर मैं add करूँ, तो यह value आजाएगी हमारे पास, lambda plus 2 lambda plus 3, next question की तरफ बढ़ते हैं, यह एक charge का, the charge per unit length of the 4 quadrant of the ring is, यह हमें so कर रखा, charge का distribution, the electric field at the center, center पर electric field पुछा है, तो देखो एक तो इसमें, जो हमें charge distribution दो दे रखा हैं, वो arcs पर दे रखा है, यह pi by 2, pi by 2 angle के arcs है, ठीक है, इन पर हमें electric field दे रखा है, यह से मानलों यह कोई arc है, जो की center पर angle बना रहा है, थीटा नोट है, इस पर हमने positive charge distribution कर दिया मानलो, lambda का, इसकी वैसे center पर electric field find करता हूं, तो मैंने इसको बिलकुल 2 symmetric part में बाठ दिया, ठीक है, यहां से किसी theta पर जाके, d theta angle का, यह element ले लिया हमने, जिसकी length हो जाएगी, r d theta, clear, तो इसका charge हो जाएगा, d q बरावर, lambda r d theta, similarly, एक element यहां ले लिया, ज़र, same theta पर जाके, d theta angle, तो उस पर भी charge यही d q आ जाएगा, तो arrangement क्या बन गया, arrangement यह बन गया कि यह center, यह d q, और इधर भी यह d q, यह angle theta और यह भी theta, ठीक है, अब देखो, center पर इस वाले की वैसे electric field आएगा, इधर d e, इस वाले element की वैसे इधर आ जाएगा d e, clear, और d e की value जो लिखी जाएगी, वो आएगी, k d q upon distance का square, तो इस arc की, इस element की center से distance radius के बरावर होगी, तो यह r square, यह तो आगी है, एक element की वैसे d e, अब दोनों element की वैसे हम net निकालते हैं, तो देखो, यह angle theta तो यह भी theta, यह भी theta, इस d e का इधर component क्या आएगा, d e का इधर component आएगा d e sin theta, बीचे आजाएगा d e cos theta, similarly, इस d e का इधर component आएगा, d e sin theta, d e cos theta, तो यह 2 d e cos theta हो जाएगा, यह element तो cancel हो गए, यह cable बच गए, मतलब दोनों के दोनों elements का net जो आएगा, वो नीचे की तरफ आएगा, दोनों को equally part में divide करने वाली line के लोग, clear है क्या, ठीक है, तो दोनों का, जो d e net आया है, वो आगया, 2 d e cos theta, हमें पूरे के पूरे आर्क की वज़े से electric field निकालना है, तो integration करते हैं इसको, तो यहां से e net आएगा, 2 d e की value k, d q की value lambda r d theta, upon r square cos theta, clear, ठीक है, तो measure आईए, erase करने वाला हूँए, तो value की आगई है, e net की value आएगी, यहां से हमारे पास, 2 k lambda y r, cos theta का integration d theta के साथ, अब जोगों इसकी limit रखते हैं, limit क्या थी, हमने यहां से लिया था इसको, element को, यह symmetric line, पूरा angle theta naught था, तो यहां से angle लिया गया है, तो maximum तो यह theta जो हो सकता था, वो maximum हो सकता है, इस angle के बराबर, जो की theta naught का कितना है, आधा, theta naught y 2, और minimum यह angle कितना हो सकता है, इस line से, 0, तो limit आजाएगी 0 से theta naught y 2, तो e net की value यहां से आ गई, 2k lambda y r, cos theta का integration sin theta, तो यह हो जाएगा, sin theta naught y 2, यह आगे electric field, जो की center पर होगा, और symmetric line के along होगा, clear रहे कितना, तो यह तो इसका derivation होगी, आप conclusion देखें क्या है, वेसे formula तुम यह कई बच्चों को याद भी होगा, और याद रखने में भलाई कई वर काम आता है, conclusion यह निकला कि यह अगर circular arc है, जो की center पर angle बना रहा है theta naught, अगर यह positive charge है, तो इस पर electric field, इस arc की बएसे जो electric field आएगा, वो आएगा, दोनों को divide करने वाली line, क्या लोंग आएगा, positive charge है तो दूर की तरफ आएगा, और e की value होगी 2k lambda yr sin theta naught y2, हमें जो question में arcs दियें न, उनमें सारे के सारे यह arcs 90 degree का angle बना रहा है center पर, तो यहाँ पर value रखें, तो इसकी value की आजाएगी, theta equal to 90 degree के लिए value आएगी, e बरावर sin theta 90 by 245, तो यह बनवाए root 2 बन जाएगा, तो root 2k lambda yr, clear? मतलब अगर यह circular r की में बात करूँ, इस circular r की बात करूँ, जिस पर positive charge और 90 degree का angle है, तो यह अबे from the center e लगाएगा, और e की value आएगा, root 2k lambda yr, अब caution की तरफ बढ़ते हैं, caution की तरफ देखना वहीं, caution में हमें, यहां तो lambda, minus lambda जे रखका, यहां 2 lambda और minus 2 lambda, तो देखो, यह plus lambda वाला जो है, यह इस पर लगाएगा center से दूर e, तो यह double जो है 2 lambda, यह इदर लगाएगा 2 e, clear? तो इन दोनों का resultant तो इदर आगया, हमारे पास e, ठीक है, e मैंने क्या माना, lambda वाले की वैसे, जिसकी value हो है, अब देखो, minus lambda वाला इदर खीचेगा, e से, minus 2 lambda वाला इदर खीचेगा, 2 e से, तो इन दोनों का भी net इदर e आजाएगा, और ये angle हो गया, 90 degree, तो दोनों का resultant इदर आएगा, ठीक बीच में, minus i cap में आएगा, root 2 e, minus i cap में आएगा, root 2 e, e की value वहाँ से put कर दो, तो root 2 और root 2 multiple होके, बन जाएगे, 2 k lambda y r, minus i cap में, और अगर जब k की value, 1 upon 4 pi epsilon not रखोगे, तो ये answer आजाएगा, हमारे पास, lambda y 2 epsilon not r, minus i cap, clear है क्या, तो देखो यहाँ तो अपने derivation के लिए, तो लिए फ्रहाँ सा time लग या, बाकि जनरली ये result, किसी भी arc के लिए, theta angle पर, वो हमें याद ही रखना है, ताकि हमें direct calculation कर सके, next question की तरफ बढ़ते हैं, बोला क्या है, for the damped oscillator, the mass m block, mass m of the block is 200 gram, k is 90 newton per meter, and b is this, then the calculate the time period of the oscillation, तो देखना, एक simple SHM की अगर हम बात करें, तो इसके लिए equation आती है, उसके लिए force equation आती है, f equal to minus kx, clear, ये जो force है, ये drag force नहीं है, किसी तरह की energy का loss नहीं करता, तो constant energy के साथ particle जो है, वो SHM करता रहता है, जिसका time period आता है, हमारे पास T बरावाट 2 pi under root m by k, clear, या बोल दो, इसके लिए जो frequency आती है, वो आती है under root kyn, अब क्या हुआ, अगर reality में अगर हम देखें, तो reality में drag force भी अविलेल होते है, जिसे मानलो कोई particle air में move कर रहा है, तो वहाँ पर air की वैसे air का viscous force आता है, fluid में move कर रहा है, तो वहाँ भी आता है, तो reality में drag force होते हैं, जिसकी वैसे जो pendulum ये है, या पर कोई भी oscillator है, वो infinite time तक oscillate करने की बज़ाए, energy loss करके दीरे-दीरे रुख जाता है, clear, तो reality में damped oscillations होते हैं, तो अगर हम damped oscillation की बात करें, तो वहाँ क्या कहानी होगी, वहाँ एक drag force आ जाता है, minus VB, जो जन्दली velocity के proportion होता है, B को बोलते है, damped force constant, तो यहाँ से अगर मैं relation लिखूँ, तो यह आएगा, हमारे पास F बरावर M है, तो A की value आएगी, minus KYM X, minus VYM V, तो इसकी differential equation क्या बन गई, D2X upon DT square, plus VYM, V, V को लिखा जा सकता है, DXYDT, plus KYM X equal to 0, यह हमारे पास आती है, एक damped oscillation के लिए differential equation, जिसका solution देखा जाए, तो आता है, X बरावर, A naught, E to the power minus BTY2M, sin, omega dash T, plus V, omega dash है, हमारे पास, इस damped oscillation के लिए frequency, जिसकी value आती है, under root KYM, plus, VY2M का, all square, ठीक है, यह आती है, हमारे पास damped frequency, अब देखो, यह damped frequency है, तो time period की value क्या हो जाएगी, 2 pi y, omega dash, तो देखो, time period ही निकालना है मैं इसमें, तो रखते हैं value, तो time period की value आएगी, हमारे पास, 2 pi, अपाउन omega, omega dash की value रख दो, तो KYM, प्लस, बी वाई, 2 m का, पॉल स्कार, तो यहां से time period आजाएगा, रखते value, तो time period आएगा, 2 pi, अपाउन अंडर रूट, के की value, 90, M की value, 200 gram, मतलब 0.2 kg, plus B की value, B की value, damn consistent, 40 gram per second, by 2 m, तो इसको सीधा gram से multiply, divide कर दो नीचे, तो इस ग्राम से ग्राम केंसे टोगे, कि वाल, second inverse में unit बच जाए, तो यह value आगई, इसका all square, तो यह value आगई, 2 pi, अपाउन अंडर रूट, 450 plus, 0.1 का square, तो 450 plus 0.1 का square, अब 0.1 very small है, तो चाहो तो ignore करके, उससे approach calculation कर लो, चाहें, एक्जेट calculation करो, तो यह value आएगई, आपने पास 2.9 के आगउंड, sorry, 0.29 के आगउंड, calculation कर लिए, हमेने check करना दो, 0.29 के आगउंड आएगई, तो time period of oscillation हो जाएगा, हमारे पास 0.3 सेकेंड, next question की तरह बढ़ते हैं, कि हमें, logic gates का combination दे रखा है, तो बोला है कि यह जो gates जो हैं, वो effective किस gate की तरह भीड़ करेंगें, कोई दिक्कत नहीं है, तो पहले वाला चेक करते हैं, तो A input दिया, B input दिया, यह NAND gate है, तो यह एक दूसरे को multiply करके बाहर लगा देगा, clear, अब यहां देखो, यहां से क्या हुआ, same input दे दिया दोनों terminals पर, तो यहां से क्या आएगा, इस पर भी A input आजाएगा, इस पर B input आजाएगा, तो यह दोनों input को multiply करके, फिर बार लगाएगा, तो A, B का बार, A, B का बार, और इसके उपर whole बार लगा दिया, clear, तो यह क्या बन जाएगा, यह बन गया, हमारे पास, A, B double bar, प्लस A, B double bar, तो यह बन गया, A, B plus A, B, मतलब A, B, क्योंकि A plus A, A ही होता है, गुलियोन इलिजब्रा में, तो द्यांसे अगर देखो, तो इस gate का effective result जो आया, वो A, B आया, A, B मतलब क्या, end gate, तो देखो, first A end gate, उसके अलावा, किसी में नहीं है, तो हम साब साब बोल सकते, यह answer हो जाएगा, second भी चेक कर लेते हैं, तो यह देखो A, अब यहां से भी, इसमें भी A दिया, इसमें भी A दिया, तो A और A को multiple करके बार लगाएगा यह, तो A, A का बार, यह बन जाएगा A बार, यहां आया A बार, यहां आया B बार, अब देखो, end gate अगरन क्या करेगा, दोनों को multiple करेगा, फिर बार लगाएगा, तो यह बन जाएगा A double bar, प्लस B double bar, मतलब A plus B, तो second gate और की तरह वेव करेगा, तो answer हो जाएगा, first, end and, or. Next, कॉशन की तरह बढ़ते हैं, क्या बला है कि यह हमारे पास string L Length की, यहाँ इससे एक पॉइंट बादा, और इसको initial speed जो दिये है, वो दिये है root 2 G है, बुलाए, जब यह vertical line से 60 degree का angle बना ले, तो इस time इसकी कुछ velocity होगी मान लो V, तो बुलाए कि change in velocity का magnitude पूछा है, तो पहले तो हम V find कर लेते हैं, देखें, तो रहा energy conservation लगाते हैं, तो पहले देखो geometry, यह L है, तो यह आएगा L cost 60 मतलब L Y 2, तो यह value भी हो जाएगी L Y 2, energy conservation लगाएं, initial point पर kinetic energy, plus potential energy, यह equal हो जाएगी हमारे पास final point पर, kinetic energy plus potential energy के, तो initial kinetic energy कितनी है, half M U square, potential energy 0 माल लो, final kinetic energy half M V square L Y 2 उपर गया, इसलिए final potential energy M G L Y 2 इंकिरूज हो जाएगी, clear, solve करते हैं, M by 2, M by 2, M by 2 गया, ठीक है, तो यहाँ से value आगई हमारे पास, V square बराबर, U square minus G L, ठीक है, U की value पता है, root 2 G L, तो V square, U square की value कितनी है, root 2 G L तो यह हो गया, 2 G L minus G L, तो यह value आगई G L, तो यहाँ से V की value आगई हमारे पास, root 2 G L, यह तो वीकी value आगई, अब उसने पूचा change in velocity, तो change in velocity मतलब इतना नहीं कि root G L minus root 2 G L direct कर दो, क्योंकि यह तो speed है, magnitude है root G L तो, उसने change in velocity पूचा है, तो change in velocity निकालने के लिए क्या करें, दो को initial velocity थी I cap में, root 2 G L, I cap, final velocity इदर कहीं है, root G L, यह angle 60, तो यह भी 60, यह 30, यह 60 हो जाएगा, तो इसका इदर component कितना आएगा देखो, इसका I cap में component आएगा, root G L, cos 60, उपर component आएगा, root G L, sin 60, change in velocity की अगर हम बात करें, तो change in velocity आएगा, final velocity, तो X में change आएगा, root G L by 2, minus root 2 G L, I cap, और Y में आएगा, final minus Y में तो initially 3 नहीं, तो root G L, root 3 by 2, जे कहाएगा, इसका magnitude पूछा है उसने, तो इसका magnitude calculate कर लेते हैं, तो आएगा X component का square, तो root G L, under root, root G L by 2, इसका magnitude का square, plus इसके magnitude का square, तो इसका square अगरम करें, तो यह आजाएगा, G L, 1 by 2 minus root 2 का, whole square, plus G L, 3 by 4, ठीक है, further solve करते हैं, तो G L आगिया common, इसका whole square अपन करोगे, तो यह आएगा हमारे पास, इसको मैं, 1 minus 2 root 2 upon 2 लिख देता हम, उससे क्या होगा, whole square 4 और 4 इदर आगया बाहर, यह 1 minus 2 root 2 का, whole square बच गया, तो यह आएगा, 1 plus 8 minus, 4 root 2, plus 3 बच गया, तो यह value आजाएगे, under root, G L Y 4, 9 3 12, minus 4 root 2, तो final answer आगया, root G L, 3 minus root 2, तो यह आएगा, हमारे पास, velocity में change का, तो correct answer क्या हो जाएगा, देखो, correct answer हो जाएगा, हमारे पास, next question की तरफ बढ़ते हैं, बुला, बहुत दे श्ट्रिंग्स are made of same materials, and having same cross section area, the pulleys are light, the wave speed of a transverse wave, in the string AB, कि इस AB में जो है, वो V1 है, और CD में जो है, V2 है, तो इसका ratio पूछा, अब सेम मेट्रियल से बने हैं, तो इसके लिए भी पर unit length mass mu है, तो इसके लिए भी mu हो जाएगा, तो V1YB2 की value क्या हो जाएगा, V1YB2 हो जाएगा, हमारे पास under root T1Y mu, upon under root T2Y mu, ठीक है, तो mu तो गया, यह बच जाएगा under root T1Y, अब tension निकलना है, तो देखो, यहां आगा tension में T माल लू, तो यहां भी same string से T आएगा, तो यहां क्या आजाएगा, 2T, तो पहली string AB में तो tension है T, नीचे बाली में हो जाएगा 2T, तो रेशो आजाएगा 1Y root 2 4th option, ओके, next question की तरफ देखे, the driver of a car approaching a vertical wall, noticing that the frequency of his car, on changes from 40 hertz to 480 hertz, when it gets reflected from the wall, the speed of the car, if the sound of the speed of the sound is 330, ठीक है वहीं, कि sound के speed C दे रखिए, 330 meter per second, और car की speed पूछिए, initially frequency 440 है, जो की reflection के बाद, उसे 480 सुनाई दे रही है, कोई दिक्कत नहीं, तो हो क्या रहा है, कि यह जो car है, इसमें बैठा है driver, clear, यहां से माल लो, F-naught frequency की wave चली, और यहां दीवार को hit करेगी, और उसके बाद में, reflect होके यहां इसे सुनाई देगी, ठीक है भई, तो ऐसे question को कैसे solve करते हैं देखना, कि पहले तो आप यह माल लो, कि दीवार अपने आप में observer है, जो rest पे है, clear, कि पहले वाली frequency निकालने के लिए, यहां से F-naught आई, तो यहां कितनी पहुची माल लो, F-, इस F-डेस को निकालने के लिए क्या माल लो, कि दीवार खुझे को observer है, जो कि rest पे है, उसके बाद दूसरे वाली को निकालना है, कि यहां कितनी पहुची है F-डेस, तो क्या मालनेंगे, अब मालनेंगे दीवार एक source है, जो कि rest पे है, और F-डेस की value निकालने है, F-डेस की value हो जाएगी, F-naught, अब देखो, इसकी speed अगर इसर वी माल ली जाएगे, car की, तो देखो, source पास आ रहा है, तो यह तो frequency को क्या करेगा, frequency को बढ़ाएगा, तो यह हो जाएगे निचे C-B, clear, observer rest पे हैं, तो यह 0, clear, अब F-डेस की बात करते हैं, तो अब यह source हो गई दीवार, दीवार source हो गई, और यह हो गया observer, दीवार की velocity 0, मतलब source rest पे और observer भी से आ रहा है, तो यहाँ देखते हैं, F-डेस की value, F-डेस की value आएगी, F-डेस, source तो कहीं आ जा नहींगा, तो यह तो 0, observer पास में आ रहा है, तो इसलिए frequency को बढ़ाएगा, तो प्लस B, clear, तो यहाँ से F-डेस की value आ गई, F-डेस की value यहाँ पुट कर दो, तो F-डेस की value यहाँ से हमारे पास, F-डेस की value आ गई, अब देखो, अपियर्ड frequency उसको हम उसने दी है, कॉशन में 480 Hz, actual frequency उसकी शुरुआत में 440 थी, sound की speed हमें दे रखिये 330, तो 330 प्लस V अपॉन 330 माइनस V, clear है क्या, यहाँ से अगर solve किया जाए, तो V की value आ जाएगी, हमारे पास easily 14.3 feet per second, solve करके देख लिए, आंतर आ जाएगा 4th, ठीक है, next question की तरफ बढ़ते हैं, बोला, कॉन के mirror of radius 14 cm is kept on a horizontal table, as shown, water mu equal to 4y3 is poured into it, up to a height 2 cm, where should an object be placed, so that its image is formed on itself, object की जो image आ फाइनली उसी पर बननी चाहिए, इसके लिए condition कुछ ही है, object को कहां रखे, ठीक है, तो caution समझेना पहले तो, लाकि यह एक horizontal surface में mirror रखा, ठीक है, जिसके लिए radius of curvature दे रखी, हमें 14 cm, ठीक है, और यहां हमने liquid भर दिया एक, water भर दिया, जिसका जो mu है, वो 4y3 है, mu कितना है water का, 4y3, और यहां कोई object रखी है, ठीक है, और option में सारी height water surface से दे रखी है, तो मैं माल लेता हूँ water surface से, x height पर मैंने object रख दिया, यह जो length है, वो 2 cm given की है, बोला x की value क्या हो, ताकि object की image यहीं बन जाए, ठीक है, ठीक है भी कोई दिकर नहीं है, तो यहां अगर देखो तो object अलग medium में फिर water में रे जाएगी, फिर water के तुरू, water एक lens की तरह wave करेगा, तो मैं इस caution को easy बनाने के लिए medium सेम कर लेता हूँ, मैं माल लेता हूँ पूरा का पूरा जो है, कि पूरा का पूरा जो है, हमारे पास setup जो है, पूरा setup पूरा जो है, तो यह लेंथ x की बज़ा क्या दिखाए देगी water में, water के लिए क्या हो जाएगी, मिउ x, ठीक है, यह तो 2 है ही, और यह हमारे पास मिरा, ठीक है, तो water में अगर हम देखें, तो water में यह सारा setup हो गया, अब देखो, अगर इस object की image यहीं बन रही है, मतलब mu x, प्लस 2, यह जो length है क्या होना चाहिए, इसके लिए reduce of curvature के एक पल, तो यहां से x की value क्या आ जाएगी, यह आ जाएगी r minus 2y mu, r की value कितनी है, 14 minus 2, mu की value 4y 3, x की value आ जाएगी हमारे पास, 12 by 4 into 3, 9 cm, तो object को जो है, water surface से 9 cm पर उपर place करना चाहिए, correct answer हो जाएगा हमारे पास second option, ओके, next question देखे, बोला, an insulating rod of length L, carries a charge Q distributing uniformly on it, कि हमारे पास एक insulating rod है, जिस पे हमने uniformly, charge जो है, वो Q distribute कर रखा है, L length की rod है, ठीक है, इसको center के about frequency, F से किसी magnetic field में, क्या बोला है, the rod is pivoted, midpoint है, the rotor, frequency F से इसको rotate किया है, okay, the magnetic moment of the system, तो जब कभी भी इस तरह का charge वाला, हमारे पास कोई भी system में, वो rotate हो रहा हो, तो उसके लिए हमारे पास result है, magnetic momentum जो आता है न, वो आता है, हमारे पास QY2M, L vector, clear, इस formula हम इसली निकाल सकते हैं, इसका momentum, क्योंकि L vector हमने rotation में, इसली calculate करना सीख रखा, तो इसका momentum क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, चार्ज Q है, mass 2M, L vector, L की value, I omega लिग दो, तो rod के लिए, I की value हो जाएगी, center of mass के about, ML square by 12, omega की value हो जाएगी, 2 pi F, ठीक है, तो यहां से, momentum क्या आ गिया, यह आ गिया, हमारे पास, 2 से 2 गया, तो Q, L square pi F, by 12, ठीक है, तो यह जो option है, हमारे पास first option है, first correct answer हो जाएगा, next question की तरह बढ़ते है, question number 19 देखे, in figure infinity conducting, infinite conducting rings, each having current eye, in the direction, zone are placed concentrally, in the same plane as zone in the figure, ठीक है बई, the radius of the rings, rr, 2r, 2k power, 2r, 2k power 3r, ठीक है, find magnetic will add the center of the rings, समाझ जारा क्या हो रहा, की बलाई, यह जो rings है, देखो, इन में सब में, opposite direction में, एक दूसरे के opposite, इसमें नीचे की तरह, फिर उपर की तरह, फिर नीचे फिर उपर इस तरह से, infinite rings हैं यह, ठीक है, इन सब में same current flow रहा आई, और सब की वैसे, center पे magnetic field बताना है, clear है क्या, और radius जो है, वो कैसे, जो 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 में ट्रिक, जो में ट्रिक प्रोग्रेशन से, गनोतर स्रेडिस से जो क्या है, वो radius बढ़ रही है, मतलब पहले की radius r, पर 2 की पावर 2r, पर 2 की पावर 3r, नेट magnetic field निकालना है, तो निकालते हैं, तो पहले इसकी वैसे देखो, अंदर वाले रिंग की radius के लिए, अंगलबादी रिंग की वैसे, अगर सेंटर पर magnetic field लिका जाए, तो वो आएगा, मू नॉट आई अपॉन 2r, पर यह आएगा बाहर की तरफ, यह तो बाहर की direction प्लस मान लेता हूँ, दूसरे वाले की वैसे अगर हम देखें, तो इसकी वैसे आएगा कितना, मू नॉट करंट आई ही है, radius हो गई इसकी 2r, तो 2 into 2r, पर इसकी direction अंदर तो उसको minus दे लेते हैं, बाहर वाले को प्लस, अंदर वाले को minus, थर्ड की वैसे देखें, तो उसकी वैसे बाहर आ रहा है, मू नॉट आई अपॉन 2, radius हो गई 2 की पॉवर 2r, और इसी तरह से minus और continue आता जाएगा, तो यह आजाएगा, मू नॉट आई अपॉन 2r, 1 minus 1y2, यहां बन जाएगा, प्लस का 1y2 square, प्लस minus 1y2 की पॉवर 3, और इसी तरह सी सीरिज बनती जा रही है, तो मगर ध्यान से देखो, तो इस इन्फानाइट जिओमेट्रिक प्रोग्रेशन है, जिसके लिए, जो हमारे पास r की जो वैल्यू है, वो हो जाएगी 1y2, minus का, कि हर step जो हो, minus 1y2 से multiple होता जा रहा है, तो इन्फानाइट जीपी का जो सम है, वो क्या होगा, देखो, इन्फानाइट जीपी का सम हो जाएगा, mu not i upon 2r, फर्स्ट स्टेप 1 upon 1 minus, minus 1 by 2, क्लियर है क्या, क्या होता है, इन्फानाइट सिंप का, कि अगर a, a r, a r square type में, अगर इन्फानेट जीपी का सम आएगा, हमारे पास, r less than 1 के लिए, a upon 1 minus r, तो भाई फर्मुला अपलाई किया है, तो यह हो गया, हमारे पास, mu not i upon 2r, नीचे बन गए 3 by 2, तो 2 by 3, तो value आगई, mu not i upon 3r, यह आजाएगा, magnetic field center, गामा की value दे रखी है, तो यहां से, f y 2 की value हमें पता होती है, 1 upon gamma minus 1, फिर काम आएगा भी है, और बोलाए कि जो gas है, वो इस relation को follow कर रही है, कि Vt equal to constant, Vt equal to constant, इसको PV की power n में convert कर लेता हूं, तो T की जगह लिखा जा सकता है, PV by nr equal to constant, तो यह बन गया, PV की power 2 equal to constant, तो यह हमारे पास, एक polytropic process हो गया, ठीक है, polytropic process में क्या होता है, PV की power n equal to constant होता है, और यहां पर अगर यह n है, तो इसमें किया गया work लिखा जा सकता है, P initial, V initial, P initial, V initial, minus, P final, B final upon n minus 1, कि यह हमारे पास अगर adiabatic process होता, तो यह n की जगह गामा आता, बट polytropic के लिए n minus बना जाएगा, clear है क्या, ठीक है, यह सी को आप ऐसे लिख सकते हो, PV की वज़ा है, क्योंकि आपसन हमें सारे nr t की terms में दे रखे हैं, तो इसको energy की terms में भी लिख सकते हो, वर्क जो आएगा, वो आएगा nr t initial minus t final upon n minus 1, यह जो n है, वो moles है न, और यह n polytropic वाला है, अब question में क्या होला देखना है, question में पूछा है, find the amount of heat obtained by the gas in this process, heat पूछी है, तो first law of thermodynamics से, heat जो होती है, हम लिख सकते हैं, delta e plus w gas, clear, delta e की value, f y2, मतलब 1 upon gamma minus 1, f y2 nr delta t, nr delta t, यह तो हो गई, delta e की value, clear है क्या, w gas की बात करें, तो वो हो जाएगा, nr, t initial minus t final है, तो यह minus delta t हो गया, upon n, polytropic के लिए n की value 2 है, 2 minus 1, तो यह आगई हमारे पास total heat supply, अब moles की value उसने, question में बोला है हमने, 1 mole के लिए, तो n की value 1 हो गई, ठीक है, तो यहाँ से heat आगई हमारे पास, heat आजाएगी, r delta t कॉमा ले ले लेते, 1 upon gamma minus 1, यह हो गया, minus 1 नीचे 1 तो minus 1, तो यह value आएगी हमारे पास, r delta t, 1 minus gamma, plus 1 upon gamma minus 1, तो r delta t, 2 minus gamma upon gamma minus 1, इतनी heat जो है, वो इस process में supply की गई है, तो ऐसा जो option है, हमारे पास वो कौन सा है, देखो, ऐसा जो option है, हमारे पास r delta t, 2 minus gamma upon gamma minus 1, second option करेक्ष पर जाएगी, ठीक है, next, integer based question है, बात करते ज़रा देखें, अला लॉंग glass capillary tube is dipped in water, it is known that the water weights glass, the water level rises by H in the tube, the tube is now pushed down, so that only a length H by 2 is outside the water, the angle in degree of contact of the water surface at the upper end of the tube, समय नजरा क्या कहानी, इस देखो, कि अगर water के लिए, water glass surface के लिए अगर बात करूँ, तो action में contact angle होता है, 0 degree, ठीक है, तुम normal condition में देखते हैं, कि ये, इसमें हमने water बढ़ दिया, और water fill कर दिया, ठीक है भई, ये रहा, ये जो manasus बना, इसकी radius of curvature में मान लेता हूँ, चलो, R, कि लिए, और liquid इसमें भर गया H high तर, यहां air है, तो यहां का pressure भी पी नॉट होगा, और बाहर का इस point का तो पी नॉट है ही, क्योंकि air के contact हो, ठीक है, अब देखो, अगर जब भी pressure difference लिखा जाए, किसी भी curved surface पे तो हमें पता है, कि concave surface जिदर होती है, उदर pressure ज़्यादा होता है, तो यहां का pressure पी नॉट, इस point का मैं pressure माल लेता हूँ, पी डेस, तो आप लेखोगे, पी नॉट माइनस पी डेस, एक्वल टू 2 ती वाई आर, यह जो आर है, यहां radius अब करवेचर है, ना कि tube की radius, के लिए radius अब करवेचर है, इसी तरह से, इस्टेटेक फ्लूड को काम मिलिये जाए, तो इस point का pressure P0 क्या लिखा जाएगा, P-डेस प्लस रो जी एच, एक्वल टू P0, ठीक है, दोनों equation को अगर add कर दे हम, तो यहां से H की value आजाएगी, 2TY रो जी आर, अब बाटर के लिए, angle of contact 0 होता है, तो यहां पर यह perfect hemisphere बनेगा, तो इसकी radius of curvature, इसकी tube की एक्कुल हो जाएगी, तो इसी को हम लिख देंगे, 2TY रो जी आर, यह तो initial कहानी थी, अब क्या बोला है, कि अब tube की length HY2 कर दी जाए, तो insufficient length की क्या हो गई है, और जब भी insufficient length की tube ली जाती है, तो ऐसा नहीं है कि water बाहर से निकलने लग जाएगा, वो इसके top तक चड़ेगा, और radius of curvature होती है, एड़िश्ट वहाँ पर, तो यहां पर हमने क्या किया, insufficient length, HY2 की जब tube ली, तो यह जो radius of curvature है, यहां थोड़ी सी flat हो जाएगी, clear, यह radius of curvature हो गई कुछ, यह tube की radius थी, यह जो angle है, यह angle of contact हो गया, clear, ठीक है भई, ठीक है, अब देखना, तो यहां अगर हम, rise की बात करें, HY2, यहां हम rise की बात करें, तो rise कितना आएगा, HY2, यह आएगा, 2T upon rho G, radius of curvature होता है, यह radius of curvature की value, tube की radius के equal नहीं होगी, ठीक है भई, तो देखो, r को मैं small r में convert कर लेता हूँ, यह r, यह theta, यह 90 minus theta, यह theta, तो small r की value आगई, r cos theta, ठीक है, तो r की जगह लिखा जा सकता है, r की जगह लिख सकते हैं, rho G, small r upon cos theta, ठीक है, पहले h की value यह थी, अब h की value, small r की term में यह हो गई, तो h की value यह put कर दो, h की value यह put कर दो, तो यह बन जाएगा, t upon rho G, बरावर 2t, cos theta upon rho G, तो यहां से cos theta की value आगई, half, मतलब angle of contact, कितना रहा होगा, 60 degree रहा होगा, तो देखें ज़रा next question, बोला है, अब plano convex lens, of refractive index 1.5, तो यह एक, plano convex lens है, जिसका refractive index कितना है, 1.5 या बोल दो 3Y2, ठीक है, and radius of curvature 30 cm, ठीक है, इसकी जो curved surface है, इसकी radius of curvature देदी हमें, 30 cm, अब क्या बोला है, इसकी silver, जो है, इसकी curved surface को क्या कर दिया, silver कर दिया है, तो इस surface को कर दिया, हमने silver, तो यह जो combination lens और इस curved surface का, basically हो क्या गया, curved surface जो है, वो एक अपने आपने एक mirror बन गया, यह जो combination है, एक तो lens, प्लस यह कौन क्या mirror का क्या बन गया, combination, clear है क्या, अब इन दोनों को combination जो बनेगा, वो एक effective mirror की तरह बेव करने वाला है, आगे क्या बोला है, at what distance from the lens, an object will be placed in order to have a real image of size of the object, clear है क्या, कि हमें इस combination से, combination से कितनी distance पर एक object रखना चाहिए, जिस से same size का real image बने, clear, उम्मी तो question समझ में आगे होगा, तो पहले तो क्या करता हूँ, पहले तो इसके equivalent जो भी mirror बनता हूँ, उसकी focal length find कर लेता हूँ, इस lens की focal length fl, fl क्या हो जाएगी, lens makers formula बोलता है, 1 upon fl बराबर, mu2 upon mu1, minus 1, क्योंकि surrounding कुछ नहीं बोला तो यहर माल लेंगे, minus bracket, 1 upon इसके लिए, इस surface के लिए, तो count surface के लिए, radius of curvature होगे, infinity, minus 1 upon r2, r2 की value कितनी है, तो यह आगया, 30, clear रहे क्या, और sign करमेंसा लेना तुम्हें आते ही है, कि इसके लिए अगर हम देखें, तो इस curve surface का, जो center of curvature होगा, वो इधर होगा, हम देख रहे है, right की तरफ, तो इसलिए इसको negative में लिए आएवे, तो यहां से lens की focal length क्या आगई, यह आगई 1 y 2 bracket 1 y 30, इसको r की time में रहने देता हूँ मैं, यह आगई अपने पास 1 y 2 r आगई, ठीक है, तो focal length आगई यहां से f l, हमारे पास 2 r, तो lens की focal length तो आगई हमारे पास 2 r, और की विल 30 दे रखी है, mirror की focal length कौन के mirror बन रहा है, तो mirror की focal length है इसकी r y 2, कौन के आगई इसलिए यह minus मिले लिए ठीक है, अब इनके equivalent हमारे पास जो combination बनेगा, उस mirror की focal length हम कैसे निकालते हैं, तो effective mirror की focal length आती है, हमारे पास 1 upon f effective equal to, 1 upon f m mirror की focal length minus 2 into sum of 1 upon f m, अब जितने lens वंगे उनके लिए 1 upon f1 plus 1 upon f2, 1 upon f3 करते जाएंगे, बट यहां एक ही lens है, तो इसलिए कि एवल एक बार आ जाएगे, तो यह से effective focal length कितनी आएगी, 1 upon f m, mirror की focal length minus r y 2, minus 2 sum of 1 upon f l, तो एक ही lens है, तो उसी की लिख दो, 1 upon f m, clear, तो यह क्या बन गया, 2 से 2 गया, minus 2 by r, minus 1 by r, तो minus 3 by r, तो यहां से f effective आ गया, हमारे पास, minus का r y 3, अब minus में आया है, मतलब, इन पूरे के पूरे combination से, जो भी equivalent बनने वाला है, वो एक कौन के mirror होगा, clear, जिसकी focal length कितनी होगी, जिसकी focal length होगी, minus r by 3, तो इसके लिए, जो effective radius of curvature होगी, r dash, उसकी value हो जाएगी, 2 f, या बोल दो, minus 2 r by 3, clear, यह तो आगे है combination, अब बोला क्या है, caution में बोला है, कि इस effective combination के आगे, इस combination का जो effective mirror बन रहा है, इसके आगे मैं object कहां रखूँ, object कहां रखूँ, कि एक तो उसका real image मिले, और equal size का मिले, clear है क्या, तो हमें पता है, इस case में, कौन के के case में, अगर object को तुम इस concave mirror के, center of curvature पे रख दो, तो real image मिलती है, और same size की image मिलती है, मतलब हमें object को, इस combination के, या इस effective mirror के, center of curvature पे रखना चाहिए, तो object के position क्या हो जाएगी, rs या बोल दो value हो जाएगी, 2r by 3, clear है क्या, तो rs की value 2r by 3, r की value 30 cm दे रख थी, तो ये value आ जाएगी 20 cm, तो object को, इस combination से, हमें 20 cm आगे रखना चाहिए, clear है क्या, आगे बढ़ते हैं जड़ा next question की तरफ, क्या बोला है, in the figure zone, a thin light, in extensible string, is wrapped around a uniform disc, ये एक uniform disc दे रखी है, इसके चाहँ तरफ क्या, हमने एक rs लपेड दी, जिसका एक स्रा जो है, वो यहाँ पर बना हुआ हुआ है, छट से, लिफ्ट के चट्रे, और दूसरा स्रे को हमने, इसकी परदी से fix किया हुआ था पहले, ताकि इसके उपर इसको लपेड आ जा सके, अब क्या किया है, क्योंकि fix नहीं करेंगे, तो क्या होगा, रस्य अपने याप बाहर निकल जाएगी, slip हो जाएगी उससे, तो one end of the string is fixed, ठीक है, अब बोला, acceleration A of the lift is such that, the center of the disc doesn't move with respect to ground, कि ये जो lift का acceleration नहीं उपर की तरफ A है, ये इस प्रकार रखा गया है, कि ground के respect में, इस disc के center of mass का कोई acceleration है नहीं है, ठीक है भई, तो बोला, A upon G की value बताओ, string doesn't slip on the pulley, string की कई pulley पर slipping नहीं हो रही है, ठीक है भई, देख नजरा क्या कहाने है, कि ये lift, इस से string से ये बंदी हुई है, ये पुली, ये इसका center हो गया, ये जा रही है उपर A से, clear, तो ये तो है क्या lift का acceleration हो गया, A, J, उपर की तरफ में, जे के पमान लोगे हैं, बोला है कि, इस disc का, ground के respect में acceleration ही नहीं, ठीक है, ओके, तो मैं सारा का सारा जो question है, वो lift के frame में ले लेटा हूँ, lift के respect में, disc का lift के respect में acceleration क्या हो जाएगा, AD minus AL, AD तो 0 था, ADL आ गया हमारे पास, minus A, clear है क्या, मतलब lift के respect में अगर हम देखें, तो क्या कहानी देखेगी, with respect to lift, lift के respect में हम बात करें, तो ये जो pulley है, इसका acceleration, minus A मतलब नीचे की तरफ है, clear, tension लग रहा होगा इस पर T उपर, यहां लग रहा होगा M जी नीचे, और lift के frame में है, इसलिए pseudo force भी लगाना पड़ेगा, lift उपर A से जा रही है, तो pseudo force सेंटर पर यहां लग जाएगा, नीचे की तरफ M A, clear, तो lift के respect में क्या देखेगा, lift के respect में pulley जो है, वो A से नीचे जा रही है, और साथ में M G और A में और उपर T लग रहा है, और कहीं भी किसी तरह की silping नहीं है, ठीक है, अब देखो आगे, ठीक है, लगाते हैं भई, NLM की equation, simple translatory motion की, और rotation motion की equation, तो translatory के साथ से देखे, तो नीचे force कितना लग रहा है, M G प्लस M A, उपर क्या लग रहा है, tension, equal to हो जाएगा M A, M A से M A गया, T की value M G आ गयी, clear, T की value की आ गयी, M G आ गयी, ठीक है, अब rotation की equation लगाते हैं, तो इस center of mass के about देखो, तो M G और M A का torque तो 0 हो गया, बट tension का torque आएगा, जो इसको angular acceleration alpha देगा, ठीक है, तो center of mass के about, ये radius अगर R मान ली जाए, तो torque जो है, tension का वो हो जाएगा, T R, जिसकी value I alpha के बराबर, और disc के लिए center of mass के about, यहाँ पर इसके अपनी major axis के about, रोटेट हो रही है, तो ये हो जाएगा, M R square by 2, moment of inertia, alpha, clear है क्या, ठीक है बई, ठीक, अब देखो, अगर कहीं भी slipping नहीं है, तो इस point का अगर मैं acceleration देखूँ हूँ, तो translatory motion की वैसे आया A, और इस rotation motion की वैसे उपर आयेगा alpha R, अगर slipping नहीं है, तो A equal to क्या होना चाहिए, alpha R, मतलब alpha की value A equal to क्या हो जाएगा, alpha R, तो alpha की value आ जाएगी A YR, यह भी यहां put कर दो, तो T R बरावर, M R square by 2, alpha की value A YR, तो R से R गया, tension की value हमें पता है, already M G है, यह दर बच गया, M A by 2, M से M गया, A upon G की value आ गयी, यहां से 2, clear है क्या, ठीक है, तो यह answer आ जाएगा, 2 आ जाएगा इसका, clear, next question की तरफ बढ़ते है, यह एक circuit दे रखा है, 20 volt की battery लग रही है, और बुलाएं A और B के बीच में, potential difference हमें calculate करना है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इस lawr potential, इस वाले terminal को हम 0 voltage मान लेते हैं, यह 20 हो जाएगा, तो यह भी 20, यह 0 हो जाएगा, clear, अब तुम देखो, simple circuit दे रखा है, पूरे circuit में हम current find कर सकते हैं, यह series में 18 हो गया, यह भी 18 हो गया, 18 और 18 parallel में तो कितना आ जाएगा, 9, 9 और एक 10, तो R equivalent आ गया circuit का 10, अब R equivalent 10 है, तो circuit में total current कितना जाएगा, वो जाएगा, total voltage supply upon R equivalent, तो 2 Ampere, तो यहां से 2 Ampere current चला, अब देखो, यह भी 18 है, यह भी 18 हो तो दुनों में बरावर बरावर बढ़ जाएगा, एक Ampere, अब हमें A और B का potential पता लग जाएगा, तो difference भी पता लग जाएगा, तो निकालते हैं बई, यह 0, यह 20, कितना आएगा, इस 6 O'mपर डॉप आजाएगा, आई आर, तो I into R बरावर V, यह तो A का potential आगया, बी का potential लगा लगते हैं, तो यहां का potential कितना है, 20, माइनस आई आई ड्रॉप आएगा, तो 12 बरावर VB, तो यहां से A का potential तो आगया, हमारे पास 20-6 14V और B का potential आगया है यहां से 20-12 8V तो difference जो है VA-VB यह आगया हमारे पास 6V तो इसका correct answer आजाएगा 6V ठीक है और आप तरफ बढ़ते हैं लास्ट पॉस्न हमारे पेपर का व्लायट लाइट इस जूज इन वाइड़सी फाइंड असे कि अधा से मिनिमुम ओरर और वोएलेड फिरնज विच और विच विच विदार रेड़ एकिया है कहा किया के सेट अपमे यह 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 स्क्रीन जिसकी यहां से डिस्टेंस ले लेते हैं अब जर्दली हम्मॉनो क्रॉमेटिक लाइट कहाम में लेते हैं इनली आप देखों का वास इकर ले रखा होगा यहां में वाइट light की बात की गई है, white light में क्या होंगे, बहुत सारे lambda available है, clear है क्या, ठीक है, तो अगर monochromatic light के लिए मैं देखूं, तो यहां से maxima की जो position होगी, nth maxima जो है, वो central fin से, अगर मालो y height पर बनता है, तो इसकी value आती है, n lambda d y d, clear है क्या, इसी तरह से अगर minima की बात कर तो 2 n minus 1 lambda y 2 d y d आती है, तो यह तो maxima की position आ गए, अब देखो, तुम साब साब देख सकते हो, कि maxima की position जो है, वो lambda पर depend कर रहे है, different different lambda के लिए different different position पर maximum लेंगे, clear है क्या, तो इसमें बोला है, इसने, कि find the second minimum order of the wallet fringe, which overlaps with our red fringe, clear है क्या, कि हमें बताना है कि wallet का second order में कौन सा minimum, कि हमारे पास wallet का कौन सा maxima जो है, वो red के साथ overlap करेगा, मतलब जहां wallet का maximum बन रहा है, वहीं पर ही हमें red का कोई और maximum बनाना है, clear है क्या, तो मैं माल लेता हूँ कि wallet का जो है, वो n1 वा maxima बना, clear है क्या, और red का जो है, वो n2 वा maxima बना, यह overlap कर रहा है, clear है क्या, क्योंकि दोनों के लिए same y चाहिए, तो different lambda के लिए n तो different मिल नहीं है, clear है क्या, ठीक है भई, अब बोला overlap कर रहा है, तो y तो same हो गया, तो red wallet के लिए हम y के लिखेंगे, n1, lambda v, d, y, d, clear है क्या, red के n2 वे maxima की position, n2, lambda r, d, y, d, तो यहां से क्या relation आ गया, n1 upon n2 की value आ गई, lambda r upon lambda v, अब value रखो, lambda r की value हमें दी है, 7,000 angstrom, और lambda v दे रखा है, 4,000 angstrom, तो यहां आ गया 7 by 4, clear है क्या, मतलब n1 by n2 की ratio आ गया 7 by 4, तो हम कह सकते हैं कि 7 की wallet का 7 वा जो maxima है, वो red के 4th maxima के साथ overlap करेगा, या फिर, इसी same ratio रखते हुए, 4 और इसकी value 8 भी तो हो सकते हैं, क्योंकि 4 upon 8 वा तो भी तो value same ही आएगी, clear है क्या, तो भी तो ratio same ही आएगा 7 by 4, clear है, तो हम बोल सकते हैं कि यही ratio तो same आया, तो यह 7 by 4 हो सकता है, 4 by 8 हो सकता है, 21 by 12 हो सकता है, मतलब wallet का 7 जो है, वो red के 4th के साथ overlap करेगा, 21 by 12 के साथ overlap करेगा, clear है क्या, इसने जो पूछा है, हम से बोला है कि हमें second minimum order बताना है, तो minimum order तो यह है, second minimum order यह हो जाएगा, clear है क्या, तो wallet का second minimum क्या हो जाएगा, 14 हो जाएगा, clear है क्या, तो wallet का जो 14th maxima होगा, वो दूसरी बार रेड के किसी मैक्सिमा से ओवरलेब कर रहा हूँ, क्लियर है क्या, तुम में जब सब को सॉलिशन क्लियर होगा, ठीक है, सभी अच्छे से पढ़ते रहें, मिलेंगे नेक्स पेपर के सॉलिशन में, हलो, कैसे हो बच्छे आप लोग, बहुत अच्छे होंगे होप सो आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी, आप लोगों का CLC के ऑनलाइन प्लैटफॉर्म पे स्वागत है, वेलकम है, जैसा कि आप लोगों की जो मेजर सीरीज चल रही है, उसका मेजर 4, जो है, उसका केमेश्री का पार्ट मैं डिसक्स करने वाला मैं Dr. Ravi Jangar, तो स्टार्ट करता है हम लोग, सबसे पहला क्योंश है, विच अफ फॉलविंग पेर अफ कंपाउंट इस और इडेंटिकल, ठीक है, जो भी मुझे यहां पे कुछ पेर्स दे रखे हैं, कौन इडेंटिकल है, कौन नहीं है, यह हमें देखना है, बहुत सिंपल ह कि इस तरीके से देखते हैं, हम लोग एक शॉर्ट ट्रिक से देख सकते हैं, यहां पे जो क्लोरीन है मेरे पास में इस मॉलीकुल को देखो, अगर मैं इस में इसको 60 डिग्री से रोटेट कर दूँ, इस डारेक्शन में 60 डिग्री से रोटेट कर दूँ, तो यह क्लोरीन प ठीक है मतलब सेम अगर मैं इसको 60 degree से घुमाता हूं तो इसके configuration में कोई change नहीं होगा अगर single bond के उपर अगर किसी molecule को हम लोग rotate करने हैं तो configuration में कोई change नहीं होता तो वैसे ही मैंने इसको rotate किया मुझे एकदम यह मिल गया मैं नीचे वाले पर भी rotate कर लाता हूं यहां पर मैं क्लोरीन को ऊपर की तरफ लेकर जाना चाहता हूं क्लोरीन को ऊपर की तरफ ले गया तो नीचे कौन आ गया CSR हाइडोजन इस तरफ आ गया same ditto इस compound को rotate करने से मुझे यह compound मिल रहा है मतलब यह क्या हो गया भाई यह मेरे पास identical हो गया चलो next वाले उनमें भी हम लोग relationship निकाल लेते हैं यहां पर इस center के उपर यह iodine उपर की तरफ है इदर तो मैं इसको उपर की तरफ लेकर आता हूं इस iodine को उपर आएगा तो CS3 नीचे आजाएगा H उदर चला जाएगा मतलब यहां भी मेरे पास वही configuration है same configuration है अगले वाले में यहां पे अब मैं chlorine को इस तरफ लेकर जाओं ठीक है किदर लेकर जाना चाहता हूं मैं chlorine को इस position के उपर तो अगर chlorine यहां पर आता है तो iodine किदर जाएगा iodine नीचे की तरफ जाएगा लेकिन यहां पे कहां पे दिए रखा है different होगा तो ऐसे molecules को क्या कहते हैं हम लोग जहां पर एक एक कारल सेंटर पर configuration सेम होता है दूसरे पर डिफरेंट होता है उन्हें हम लोग diastereomers कहते हैं क्या कहते हैं diastereomers यह मेरे पास diastereomers हो जाएंगे next अगर मैं देखो यहां पर देखो बहुत simple है इसको भी देखना यहां पर यह जो पीछे वाला carbon है पीछे वाला जो मुझे carbon दे रखा है इसके उपर bromine जो है वो vertical position पर है और मैं क्या चाहता हूं कि मैं bromine को इस direction में लेकर आउं थोड़ा सा घुमा के इसको इस direction में लेकर आउं तो देखो पीछे वाले के उपर इधर fluorine है बिल्कुल इस तरह bromine है जो आ जाएगा नीचे hydrogen है आ जाएगा मतलब यहां पर मेरे पास पीछे की तरफ configuration क्या होगा सेम होगा अब आगे की तरफ देखता हूं मैं इस आगे वाले carbon के उपर आगे वाले carbon के उपर hydrogen अगर मैं उपर की तरफ लेता हूं hydrogen अगर उपर की तरफ लिया तो मेरे पास bromine जो होगा वो नीचे की तरफ आएगा लेकिन इधर कौन दे रखा है यहां भी यह क्या है एक पे configuration सेम है दूसरे पे configuration डिफरेंट है मतलब यह भी क्या होगा मेरे पास डाइस्टीरियोमर्स हो गए दोनों डाइस्टीरियोमर्स है आपस में इसके उपर आजाओ यहां पे पीछे वाला तो काईरल सेंटर है ही नहीं क्योंकि पीछे वाले carbon पे क अबन को देखता हूं कि यहां पे configuration same होगा की different होगा तो मुझे क्या चाहिए मुझे इस bromine को यहां पे इस position पर लेकर आना है ब्रोमीन को अगर मैं घुमा कर यहां पर लेकर आऊँगा तो इस पोजिशन पर आजाएगा लेकिन मुझे यहां पर इस पोजिशन पर क्या दे रखा है iodine दे रखा है, मतलब यह दोनों आपस में क्या है, एक ही chiral center और configuration different है, तो इसका मतलब यह आपस में enantiomers हुए, क्या हुए यह आपस में enantiomers. आगी भाईया, बात समझ में, diastereomers, enantiomers और यह क्या है मेरे पास, यह मेरे पास identical है, तो हमसे यही पूछा था कि which one is identical तो आंसर क्या हो जाएगा first one ठीक है चले हम लोग होपसो समझ में आ गया होगा आप लोगों को next question देखते हैं हम लोग क्या दे रखा है हमें next question में arrange the following in the order of their reactivity of SN2 reaction कुछ molecules मुझे दे रखा है और उनको मुझे SN2 की reactivity order में arrange करना है कि steric hindrance जो होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए कम से कम होनी चाहिए और जो transition state बनती है यहां पर कोई intermediate नहीं बनता SN2 में जो transition state बनती है हमारे पास वो कैसी होनी चाहिए वो एकड़म stable होनी चाहिए और transition state stable कब होगी अगर resonance ज़्यादा से ज़्यादा है तो obviously हमारी जो transition state है वो क्या होगी ज़्यादा से ज़्यादा stable होगी तो अगर मैं यहां पर देखूँ तो यह जो CH2D रखा मुझे यह कौन सा है बेंजाइलिक पोजिशन पे है क्लोरीन अगर निकलेगा तो बेंजाइलिक पोजिशन पे जो होगा transition state है यहां पर 3rd one में मैं देखूँ तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ यह double bond के साथ ही resonance में है उपर वाले ज्यादा resonance है यह तो एकदम कम हो गया और यहां पर 4th one में तो कोई resonance नहीं है मेरे पास तो मैं क्या बोलूँगा यहां पर जो order आएगा सबसे ज्यादा transition state जो बनेगी मेरे पास वो second में सबसे stable बनेगी second के बार में मेरे पास में बनेगी first में first के बार में transition state stable बनेगी मेरे पास third में और third के बार में बनेगी मेरे पास fourth में होप सो समझ में आ गया होगा सबसे पहले second वाला क्योंकि सबसे ज़्यादा resonance है उसके बाद में first वाला resonance उस्से कम है double bond Ka resonance. असके बाद में मेरे पास third वाला है क्योंकि केवल double bond के साथ resonance है last में fourth वाला जिसमें कोई resonance नहीं है तो मेरे पास second जो option है वो आ जाएगा कि 2, 1, 3, 4 is the order ठीक है simple सा question था समझ में आ गया होगा चले हम लोग आगे चलो next डिखते हैं हम लोग which of the following polymer can be used for lubrication and as an insulator एक ऐसा polymer बताना है जो lubrication का काम भी कर सके मतलब एक और insulation का एक स्नेहक और एक उश्मा रोधी दोनों का वो काम कर सके तो देखो हम लोग एक एक को देखते हैं जो भी हमें polymers दे रखे हैं और उनको उनका क्या काम है क्या use है वो देखते वे चलता है सबसे पहले S, B, R कौन सा है ये polymer Buna S Buna S rubber है ये और कहां पर use होता है Buna S rubber ये तो हम लोग जो टायर्स जो हमारे होते हैं mostly वहाँ पर Buna S rubber का होता है तो as a lubricant हम लोग इसे use नहीं करते भाया नहीं तो first one option मेरे पास नहीं हो सकता second one PVC polyvinyl chloride इसको हम लोग as a insulator और lubrication के लिए काम में नहीं लेते हैं PVC जो होता है वो use जरूर लिया जाता है insulating the wires के लिए हम लोग काम में लेते हैं लेकिन as a lubrication काम में नहीं ले सकते हैं PTFE poly tetrafluoro ethane ethane sorry इसको हम लोग बिलकुल as a lubrication की तरह काम में लेते हैं और thermal insulator insulator कहा दो thermal insulator की तरह भी काम में लेते हैं जो भी हमारे kitchen wares होते हैं उनके उपर PTFE teflon कहते हैं इससे हम लोग commonly teflon की coating होती है और teflon जो होता है वो as a lubrication की तरह भी काम में लिया जाता है PAN polyacrylonitrile ये तो भाईया fibers बनाने के लिए काम में लिया जाता है generally जो fibers होते हैं high tensile strength के उनको बनाने के लिए PAN polyacrylonitrile काम में लिया जाता है तो answer हो जाएगा हमारे पास में third one चले हम लोग आगे next देखो which of the following colored compound is dimagnetic मतलब ये मुझे कुछ compounds दे रखे हैं colored compound और उनमें पूछा है कि dimagnetic कौन सा होगा तो dimagnetic, paramagnetic आप लोग जानते ही हो कि paramagnetic मतलब मेरे पास क्या होगा unpaired electron present होगा odd number में electron present होगा और dimagnetic मतलब even number में और सारे के सारे जो भी होगे वो paired होगे सारे के सारे कैसे होगे मेरे पास electrons paired होगे तो वो dimagnetic होगा तो हम लोग हर एक को देख लेते हैं सबसे पहले वाले में सबसे पहले वाले में मैं देखू तो copper का oxidation state क्या होगा भाया यहाँ पर NH3 के ओपर charge किता होता है 0 sulfate पर किता होगा minus 2 क्या लिखते हैं हम लोग copper plus 2 का configuration लिखेंगे हम लोग 3D9 4S0 normal जो configuration होता है 3D10 4S1 होता 2 electrons को निकाल दूँगा तो 3D9 बचेगा 3D9 साफ साफ दिखना है लिखने के आगे करने की ज़रुती ने कि electrons क्या है मेरे पास odd number में है odd number में है तो मतलब यह क्या होगा paramagnetic होगा ही होगा next one देखो MN H2O whole 6 SO4 यहां भी H2O के उपर charge 0 SO4 के उपर charge minus 2 तो मेरे MN जो होगा MN के उपर charge क्या आजाएगा मेरे पास plus 2 और MN plus 2 जो होता है उसका configuration क्या होगा मेरे पास normal MN का होता है 3D5 4S2 तो यहां पर MN plus 2 हो जाएगा मेरे पास 3D5 3D5 हो गया भीया यहां भी क्या हो रहा है मेरे पास unpaired electron present है मतलब odd number में electron present है unpaired है तो यह भी क्या होगा paramagnetic होगा next one को देखते हैं हम लोग CR K2 दे रखा है K2 का क्या होगा मेरे पास 2 K2 है तो प्लस 2 हो जाएगा oxygen एक oxygen पे माइनस 2 होता है 4 oxygen पे माइनस 8 हो जाएगा तो इस तरीके से अगर मैं देखूँ तो chromium के उपर chromium पे जो charge आ रहा है मेरे पास वो प्लस 6 आ रहा है प्लस 6 आ रहा है तो भाहिया इसके तो सारे ही electron निकल गए क्योंकि normal configuration क्या होता है chromium का 3D54S1 तो 6 electrons निकाल दिया मतब कुछ भी नहीं बचा कुछ भी नहीं है तो ये क्या होगा dimagnetic होगा dimagnetic और ये ही मुझ से पूचा next one को भी हम लोग देख लेते है VosO4 O क्या यहाँ पे? कि हम प्लस 4 में देखो कित्रे लेक्ट्रॉंस बचेंगे हमारे पास में हमारे पास में लेक्ट्रॉंस बचेंगे 3D1 तो इन configuration को देखकर हम लोग साफ साफ बता सकते हैं कि जो third one होगा वो मेरे पास dimagnetic होगा बाकि सारे कैसे होंगे paramagnetic होगे ठीक है? चले हम लोग आगे वेन एमजी बर्न्स इन एर इट प्रोड्यूस जब magnesium को हम लोग वायू की उपसिती में जलाया जाता है तो क्या-क्या बनता है भाईया? S-block का question है और magnesium ही नहीं यहाँ पे lithium जो होता है वो भी हम लोग देख सकते हैं दोनों एक जैसे होता है diagonal relationship होता है उनके बीच में तो देखो जब भी magnesium को हम लोग बर्न करते हैं O2 की presence में वायू में अब वायू में जो होता है oxygen के साथ-साथ हमारे पास nitrogen भी होता है बिल्कुल होता है तो यहाँ पे दो compounds हमारे पास मिलते हैं एक तो MgO मिलेगा और एक हमें मिलेगा Mg3N2 ठीक है मतलब यह मिलेगा और अगर यही चीज लीथियम के लिए पूची जाते है तो लीथियम भी nitride बनाता है और लीथियम oxide भी बनाता है ठीक है ध्यान रहेगा S-block का question है, theoretical question है चलते हैं हम लोग नेक्स क्योशन पर The equilibrium constant Kp for the reaction X gaseous plus Y gaseous equilibrium with Z gaseous is found to vary with temperature in the diagram as shown मतलब एक ही मुझे डाइग्राम दे रखा है मुझे साम्यस्तिरंग दे रखा है Kp और ताप के साथ में उसका डाइग्राम बना रखा है तो देखो भाहिया यह जो graph बना रखा है, यह किस के साथ में बना रखा है 1 by T के साथ में बना रखा है 1 by T के साथ और मतलब 1 by T की value अगर मैं बढ़ा रहा हूँ तो Kp का मान क्या हो रहा है मेरे पास decrease हो रहा है या फिर मैं बहुत साफ सब्दों में बोल दूँ कि यहाँ पे अगर मैं temperature को बढ़ाऊंगा temperature को अगर मैं increase करूंगा तो Kp की value भी क्या होगी मेरे पास increase होगी क्योंकि 1 by T increase करने से Kp decrease हो रहा है ठीक है तो T temperature बढ़ाने से Kp क्या होगा increase होगा इस graph से हमें यह पता चल रहा है कि Kp temperature जो है उसको अगर मैं increase करता हूँ तो Kpb क्या होगा मेरे पास बढ़ेगा क्योंकि अगर मैं इस तरफ आता हूँ तो 1 by T की value क्या होगी मेरे पास कम होगी 1 by T कम हो रहा है मतलब T बढ़ रहा है तो Kpb बढ़ रहा है तो मतलब reaction कैसी हो गई है temperature बढ़ाने से अगर किसी का equilibrium constant बढ़ता है तो उसको कैसी reaction कहता है हम लोग exothermic की endothermic उसे हम लोग endothermic reaction कहते है ठीक है उश्मा शोशी अभीक्रिया है ये तो पहला option क्या दे रखा है the reaction is exothermic in forward reaction नहीं भाया बिलकुल गलत ये exothermic नहीं है ये endothermic है the equilibrium mixture contain high proportion of Z at higher pressure जो equilibrium mixture है वो उसमें high proportion of Z होगा at high pressure मतलब simple सी बात है कि मैं इसमें क्या कर रहा हूँ मैं pressure बढ़ा रहा हूँ तो ध्यान से सुनना सारे के सारे gaseous है मेरे पास इधर इधर जो gaseous moles है उनकी संख्या किती है दो है इधर gaseous mole की product की दरफ जो gaseous mole है उनकी संख्या किती है उनकी संख्या केवल एक है तो मतलब इधर mole की संख्या जादा है इधर मेरे पास product की दरफ mole की संख्या कम है अब हम लोग क्या कर रहे है pressure को increase कर रहे है अगर मैं pressure को increase करूंगा तो volume क्या होगा? Volume decrease हो जाएगा. Obviously, pressure increase करेंगे, तो volume क्या हो जाएगा? Decrease हो जाएगा. और volume अगर decrease हो गया, volume अगर कम हो गया, तो concentration क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी, क्योंकि concentration is inversely proportional to volume, concentration बढ़ गई. और concentration बढ़ गई, तो according to Lee Chetlier principle, के according, जो हमारा equilibrium है, वो उस तरफ shift होगा, जहांपे मेरे पास में मोल्स क्या हो, क्योंकि concentration क्या होगा, मेरे पास बढ़ चुकी है, तो वो क्या करेगा? उसे neutralize करने की कोशिश करेगा. तो वो उदर जाएगा, जिदर concentration कम हो सके, या फिर कहे दो, जिदर मोल्स की संख्या क्या हो, मेरे पास कम हो. तो simple सी बात है कि, high pressure पे, Z का amount क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, यह क्या कह रहा है, हमें, contain high proportion of Z at high pressure, बिल्कुल, सही कह रहा है. तीसरा क्या बोल रहा है, the equilibrium mixture contains high proportion of Z at low temperature, अब यभी हम लोगों ने देखे थी reaction कैसी थी, endothermik थी, तो अगर मैं temperature बढ़ाऊँगा, अगर मैं temperature increase करता हूँ, ठीक है, तो Z की value जो होगी, वो बढ़े की और अगर मैं temperature decrease करता हूँ, तो Z का amount क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, एंडothermik में यह होता है हमारे पास, तो यह क्या कह रहा है, high proportion of Z at low temperature, नहीं भाईया, Z मेरे पास जादा होगा, जब temperature high होगा, ना कि low, तो यह भी मेरे पास wrong हो गया, the equilibrium is unaffected by addition of inert gas, बिल्कुल effect होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि moles जो है, वो मेरे पास में different है, तो यह effect होगा, तो यह statement भी क्या होगा, मेरे पास wrong होगा, तो answer क्या हो जाएगा, इसका second answer हो जाएगा, ठीक है, चले हम लोग, समझ में आया होगा आप लोगों को, adiabatic expansion of an ideal gas is accompanied by, एक others gas का root दोश में प्रसार से होता है, सबसे पहले, adiabatic expansion, जब adiabatic आ गया, तो वहाँ पर मेरे पास पर जो dq की value है, dq की value, वो क्या हो गई, 0 हो गई, बिलकुल हो गई, और अगर मैं देखूं, कि, जो मेरा first law of thermodynamics है, delta e is equals to होता है, dq plus w, अब यह जो है, dq की value वो 0 हो चुकी है, यहाँ पर adiabatic expansion of an ideal gas हो रहा है, मतलब, जो work है, वो कौन कर रहा है, वो gas work करी है, वो adiabatically expand कर रहा है, expansion work हो रहा है, तो यहाँ पर expansion work, जो work की value होगी मेरे पास, वो कैसी होगी, negative होगी, और अगर system ही work कर रहा है, तो उसकी जो delta E होगी, delta E, क्योंकि यह negative है, तो delta E क्या हो जाएगी, decrease हो जाएगी, internal energy decrease होगी, तो temperature भी क्या होगा, decrease होगा, temperature भी मेरे पास, decrease होगा, तो पहला option, मुझे क्या दे रहा है, increase in temperature, नहीं भाहिया, नहीं होगा, decrease in delta S, adiabatic process के उपर, जो process होता है, वो isoentropic होता है, isoentropic मतब, delta S भी क्या होता है, adiabatic पे, zero होता है, तो यह statement भी मेरे पास, गलत हो गया, decrease in internal energy, बिल्कुल, अभी अभी हम लोगों ने देखा है, कि internal energy क्या होगी, decrease होगी, no change in any of the above, नहीं, यह भी रॉंग है मेरे पास, ठीक है, तो adiabatic expansion में क्या होगा, decrease in delta E होगा, चले हम लोग आगे, हाजी, क्या दे रखा है हमें, rank the following compound in the order of decreasing reactivity for nitrogen, nitrogen क्या करता है हम लोग, एक electrophilic substitution reaction करता है, मतलब NO2 positive, जो होगा, वो एक electrophile है, और वो benzene के उपर attack करेगा, तो वो उस benzene पर attack करेगा, जिस पे electron density क्या हो, ज्यादा से ज्यादा है, और benzene में electron density अगर मुझे ज्यादा करनी है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे उस benzene के उपर electron donating groups लगाने पड़ेंगे, मतलब plus R type के, तो हम लोग देखते हैं भाईया, जो भी मेरे पास में benzene दे रहे हैं, उनमें देख लोगे क्यों कौन कौन से groups लगे हैं, तो हमें idea लग जाएगा, कि किस पे donating group है और कौन से withdrawing group है, कित्री electron density हमारे पास benzene ring में है, तो सबसे पहले वाला COH, इसका effect कैसा होता है, minus R, COCH3, ये भी कैसा है, minus R, दोनों ही electron withdrawing groups है, OCH3, इसका effect कैसा होता है, ये plus R होता है, ये भी मेरे पास plus R होता है, ठीक है, मतलब donating groups है, दोनों के दोनों activating groups है, ring को activate कर रहे हैं, यहाँ पे BR जो है, वो मेरे पास minus i होता है हम लोग हेलोजन के case में minus i is more dominant than plus r ऐसा लेते है COCS3 कैसा है मेरे पास minus r है अब इदर देखना भाहिया ध्यान से यहाँ पे group दे रखा है कि NHCOCS3 nitrogen के पास में lawn pair है वो इदर benzene ring को electron density दे सकता है लेकिन वो साथ की साथ इस तरफ भी क्या है resonance matter donate तो करेगा activate तो करेगा बट इतना जादा नहीं कर पाएगा क्योंकि वो ही एक lawn pair है और उसे क्या करना है दोनों जगे share करना है तो ठीक है plus r होगा बट बहुत ज़ादा effect नहीं होगा ऐसे ही मेरे पास N NO दे रखा है यह N जो है इसके पास भी क्या है lawn pair है लेकिन N O, N O क्या होगा यहाँ पे N double bond O इस तरीके से होगा तो यहाँ पे भी वो donate तो कर रहा है electron density देगा तो सही बट साथ की साथ यही जो lawn pair है वो इस तरफ भी क्या है मेरे पास resonance में है तो donating करेगा donation होगा बट इतना effective तो सबसे ज़्यादा electron density मेरे पास किस में है मेरे पास second में है सबसे ज़्यादा electron density मेरे पास second में है, second के बाद में मैं fourth को लिख सकता हूँ क्योंकि वहाँ भी plus r के group है बट हाँ, इतना dominant नहीं है वो plus r, इसके बाद में मैं किसको देखूँ, यहाँ पर दो minus r है यहाँ पर एक minus आई, एक minus r ठीक है, किसको देखूँगा, withdrawing है लेकिन मुझे, मुझे electron density देखनी है रिंग में तो मुझे यह देखूँगा कि withdrawing nature जो है वो क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए, तो मैं किसको लूँगा यहाँ पर, third one को लूँगा, third one के बाद में किसको लूँगा, मैं first one को लूँगा आगी बात समोज में ठीक है, बहुत simple चाह, यह ऐसा option मुझे कहाँ पर दे रखा है second, fourth, third one यहाँ पर दे रखा, इसके अंदर यह answer हो जाएगा मेरे पास चले हम लोग आगे, चलो match the list one with list second common method of extraction and select the correct option, ठीक है metallurgy का question दे रखा है हमें और direct, मत अब देखना है theoretical question है, कुछ जादा नहीं है, AL के लिए AL के लिए क्या करते है हम लोग हम लोग alumina का electrolysis करते हैं और आगे हम लोग जब electrolysis करते हैं, तो यह दिखते है कि जो alumina होता है, उसका melting point जो होता है, वो लगबाग 2000 degree centigrade होता है, और उससे जो metal निकलेगा, aluminium उसका खुद का melting point क्या होता है 1800 होता है, और 1800 होता है ताकि जो मेरा solution है, उसका melting point क्या हो सके, 2000 से और हम लोग कम लेकर आ सके, मतलब 1800 से भी काफी कम लेकर आ सके, तो first के लिए, AL के लिए हमारे पास में A जो होगा, A के लिए हमारे पास third आ जाएगा ऐसे ही FE, FE को हम लोग blast furnace में reduction करते हैं CO और carbon के साथ में ठीक है न, पूरा blast furnace होता है उसमें sequence wise हम लोग चलते रहते हैं, पढ़ते हो आप लोग तो FE के लिए अगर मैं देखूँ तो मेरे पास में B का answer क्या हो जाएगा, B का answer हो जाएगा मेरे पास fourth one, ठीक है copper copper का जो और लेते हैं, हम लोग को कैसा होता है sulfide और होता है, उसमें iron की impurities present होती है, हम लोग क्या करते हैं, उसका partial roasting करते है ठीक है, partially मतलब sulfide बनाते हैं उसका और फिर हम लोग उसका reduction करते हैं मतलब यहाँ पर first option दे रखा है, मुझे C का क्या होगा, one हो जाएगा बचा हुआ कौन है, zinc है, zinc का क्या करते हैं, हम लोग को के साथ में reduction करते हैं, एक मिनट कुछ गडबढ कर दी हम लोगोंने, बिल्कुल गडबढ कर दी, वो यह कर दी कि A का यह second है मेरे पास, A का मेरे पास में second है ठीक है, बचा हुआ कौन है यह D, D का मेरे पास क्या होगा, D का third हो जाएगा, ठीक है तो यह option देख लो भाया किसमें है, A का second B का fourth, A का second B का fourth, C का one और D का three, यह मेरे पास third option हो जाएगा ठीक है, theoretical question था question पूछा हुआ है, चलते हैं हम लोग आगे select the correct for the change in strength of the hydrogen bond in okay, hydrogen bond सामातिके परिवतन का सही चैन कीजिए चार option मुझे दे रखे है ध्यान से देखना भाया और I think minor 3 में भी हम लोग उने ऐसा ही question solve किया था hydrogen bond की strength का तो हमेशा जब भी हम लोग देखते हैं hydrogen bonding, तो क्या देखते हैं हम लोग, कि जो hydrogen है, सबसे पहले देखते हैं कि जो hydrogen है उसका acidic strength क्या होना चाहिए ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए, मतलब वो किसी एक electron withdrawing group के साथ है, ज्यादा से ज्यादा electron withdrawing group के साथ में जुड़ना चाहिए, तभी उस जो भी electro negative atom होगा, वो hydrogen से electron density अपनी दरफ कहच के रखेगा hydrogen पर क्या हैगा electron density कम हो जाएगी, वो highly acidic हो जाएगा, और हम लोग जो दूसरी दरफ atom देख रहे हैं, वो क्या होना चाहिए, ज्यादा से first one में देखूँ, यहां से start करता हूँ मैं, मुझे f minus दे रखा है hf दे रखा है, ठीक है, अभी मैंने क्या changes किये, मैंने hf तो है मेरे पास, लेकिन इस f minus के साथ में क्या जोड़ दिया, hf जोड़ दिया, अब भाया खुद बताओ कि f minus जो है, वो ज़्यादा electron density देगा, कि hf देगा, obviously f minus देगा, उसके पास में purely negative charge present है, तो यहां पे यह increase नहीं होगा, यह decrease होगा, तो first one तो हमारे पास गलत हो गया, अगला देखते है, यहां पे मुझे decrease दे रखा है, ठीक है, यह sequence ठीक है, आगे हम लोग देखें hf, hf, अब क्या का दिया, मैंने इस hf की जगए h2o लगा दिया, h2o लगा दिया, तो यह hydrogen था, इसकी acidity क्या हो गई, अब कम हो गई, क्योंकि पहले तो वो more electronegative fluorine से जुड़ा हुआ था, अब वो fluorine के comparison less electronegative oxygen से जुड़ा हुआ है, तो इस hydrogen की acidic strength कम हो गई, और acidic strength कम हो गई, तो hydrogen bonding के strength भी क्या हो गई, कम हो गई, तो यही मुझे दे रखा है, decrease दे रखा है, सही है यह, hf, h2o, अब हम लोग आगे जा रहे हैं, यहां मैंने क्या changes किये, मैंने, जो hydrogen था, वो पहले oxygen से जुड़ा हुआ था, अभी hydrogen किस से जुड़ा हुआ है fluorine से जुड़ा हुआ है, hydrogen fluorine से जुड़ा हुआ है, तो acidic strength उसकी बढ़ चुकी है और साथ में, साथ में पहले electron donating group कौन था, fluorine अभी कौन है, nitrogen है कौन अपना lawn pair या electron density easily देगा, fluorine देगा कि nitrogen देगा, nitrogen देगा fluorine ज़्यादा electronegative होता है तो इसलिए वो donating donation नहीं करेगा, ज़्यादा उससे ज़्यादा donation कौन करेगा, nitrogen करेगा तो दोनों ही factor क्या है हमारे पास increasing की ओर है, तो बिलकुल ये भी सही है मेरे पास, और मैं इससे अब जा रहा हूँ F-HF, तो देखो क्या changes की है, एक तो nitrogen की जगए जो donation था, वो क्या लेकर आगया मैं F-, एक तो lawn pair दे रहा है एक सीधा-सीधा negative charge electron density दे रहा है, कौन जारा donate करेगा F-, जिसमें negative charge है बिलकुल, तो F- हुआ, ये increasing factor हुआ, और दूसरा H तो वही है, बतब वही fluorine से जड़ा हुआ, यहां भी वही fluorine से जड़ा हुआ तो ठीक है, nitrogen की जगए F-, लेकर आगया हम लोग, तो ये factor भी क्या है, increasing, तो सारा ये correct दे रहा है, तो second option क्या है मेरे पास correct है, इतर देख लो है, इनमें गड़बर है, इनमें गड़बर यहां पे भाया, यहां पे यह मुझे increase दे रहा है, जबकि क्या होगा यह decrease होगा, क्योंकि मैं HF की जगह है, जब oxygen लेकर आ रहा हूँ तो electronegativity क्या कर दी मैंने मैंने electronegativity यहां पे decrease कर दी उस atom की, उस atom की hydrogen से जड़ा हुआ है, तो hydrogen की acidic strength क्या होगई, कम होगई कम होगई तो वो, decrease होना चाहिए ना की increase तो यह वाला मेरे पास गलत है इसलिए अगला वाला क्या दे रखा है मुझे, यहां पे क्या गड़बर है, यहां पे जो गड़बर है, वो इस यहां पे है, इस देखो यह रहा, यहां पे मैंने क्या किया? यहां पे increase हो रहा है, दोनों ही factor मेरे पास increase करने वाले हैं क्योंकि hydrogen जो है, वो मैंने किस के साथ जोड़ रखा है? फ्लोरीन के साथ में, यहां पे hydrogen oxygen के साथ में जोड़ा होता है, तो acidic strength बढ़ रही है, दूसरा इधर donation करने वाला फ्लोरीन था, इधर कौन है? nitrogen है, यह भी factor increase कर रहा है, इसलिए यह गलत है, आगी बात समझ में, second option हमारे पास हो जाएगा चलो चलता है हम लोग, next question पर select the correct order for the wavelength of absorption for the given complex, यह कुछ complex दे रहा है मुझे, और उनमें wavelength का order देखना है किसका? wavelength का, देखो भाईया, बहुत ही simple सा question है क्या देखते है हम लोग, कि अगर मेरे पास में, spectrochemical series आप लोगों को पता है अगर मेरे पास में strong field ligand होगा, strong field ligand होगा, तो वो जो CFSE energy crystal field stabilization energy को देखते है हम लोग difference जो देखते है, T2G का और EG का, उसको क्या करेगा? उसको increase करेगा जितना ज़्यादा मेरे पास CFSE होगा, मतलब energy मेरे पास उतनी ज़्यादा हो रही है और energy उतनी ज़्यादा तो wavelength क्या होगी? कम होगी तो बस यही देखना है, हमें हमें यह देखना है कि जो जितना strong field ligand होगा, उसकी wavelength की value क्या आएगी? उतनी ही कम आएगी तो जो मुझे ligands दे रखे हैं उनमें मैं अगर spectrochemical series के according देखूँ, तो मेरे पास में सबसे strong field ligand जो होगा सबसे strong field ligand वो कौन है Cyanide, Cyanide के बाद में किसका नंबर आएगा? NH3 का फिर किसका आएगा? H2O का और लाश्ट में कौन आएगा? इधर क्लोरीन, यह तो मेरे पास spectrochemical series है, wavelength का order अभी आप लोगों को बता है कि wavelength क्या हो जाएगा जो जतना strong field ligand है उसके लिए wavelength उठनी ही कम हो जाएगी, तो यहाँ पर ऐसा मुझे कहाँ पर दे रखा है मुझे ऐसा second में दे रखा है कि CRCL6 minus 3 की सबसे ज़्यादा than water उससे कम NH3 है यहाँ पर थोड़ा सा यह correction हो जाएगा वो, printing mistake हो गई होगी, Cyanide जो होगा वो मेरे पास में last में आजाएगा ठीक है, चले हम लोग आगे next, how many grams of CaCO3 is there in 200 ml 2 molar, 2 molar solution of CaCO3 the density of solution is this ठीक है, मतलब मुझे CaCO3 जो होगा, वो इस solution में कितना है, वो निकालना है मुझे molality दे रखी है क्या दे रखी है, molality दे रखी है अच्छा, molality निकालने से पहले हम लोग जू मेरे पास total solution जो है मेरे पास, कितना amount उसका कितना gram है, यह निकालने दे न है तो क्या करेंगे हम लोग solution निकालने के लिए solution का amount निकालने के लिए क्या करें हम लोग, हमें genug हमें पता है कि mass is equals to density is equals to mass by volume होते है, तो mask क्या हो जाएगा, density into volume हो जाएगी, तो density किती दे रखिए मुझे? Density मुझे दे रखिए है, 1.4 gram per ml दे रखिए है, यह density दे रखिए है, और volume किता दे रखए मुझे, मुझे volume दे रखए 200 ml दे रखए है, यहां से यह solve करो, किटना आजाएगा मेरे पास, मेरे पास में यह आ जाएगा 280 gram तो पूरा का पूरा जो मेरे पास solution है उसका amount किता है 280 gram, मुझे किसका amount निकालना है CACO 3 का, जो कि मैं क्या मान लेता हूँ कि X है मेरे पास, मुझे नहीं पता calculate करना है तो X निकालना है अब हम लोग morality का formula देखते हैं morality का formula क्या होता है weight of solute जो भी मेरे पास solute है उसका weight देखते हैं upon उसी solute का molar mass देखते हैं into thousand upon weight of solvent in grams जो भी मेरे पास solvent दे रखते हैं उसका weight देखते हैं हम लोग grams के अंदर तो अगर हम लोग देखें तो आप values रखते हैं two molar दे रखते हैं तो एम की जगे हम लोगों ने two रखा weight मुझे निकालना है calculate करना है तो ये क्या हो जाएगा x हो जाएगा molar mass देखते हैं molar mass केता होता है hundred होता है अपने पास तो ये रखेंगे into ये thousand मुझे दे ही रखा है upon w2 मतलब solution हम लोगों ने निकाला कितना था 280 तो उसमें से solvent कितना होगा solvent जो होगा वो 280 में से जो solute है उसको minus कर दो 280 minus x ये मेरे पास solution था उसमें से solute को minus कर दिया तो 280 minus x अब भाया equation बन गई हमारे पास में इस equation को आप लोग solve कर लेना solve करोगे आपके बास में आंसर आजाएगा 46.6 gram ठीक है x की value निकाल लेना वही क्या होगा मेरे पास में CAC utheri का amount है चले हम लोग आगे हाँ जी next question में देखते है हमें क्या दे रखा है calculate the mass of Hg2Cl2 which can be prepared by reduction of HgCl2 in the passage of 5 ampere current 4 3 hour सबसे पहले reaction देखते है हमें क्या बनाना है HgCl2 से HgCl2 के reduction से मुझे बनाना है Hg2Cl2 तो इस equation को balance किया जाए 2 HgCl2 लगा दिया हम लोगों ने साथ में इडर क्या निकल जाएगा Cl2 निकल जाएगा मतलब यहाँ पर मेरे पास में जो N की value आएगी वो कित्ती आएगी 2 आएगी change in valency जो भी electrons जो मेरे पास में यूज आ रहे है वो कित्ते है 2 है बस अब तो क्या निकलना है मास निकलना है इसका Hg2Cl2 जो है Hg2Cl2 का Atomic Weight Hg का दे रखा है 200Cl2 का 2 Hg का कित्ता हो जाएगा 402 क्लोरीन का कित्ता हो गया 71 मतलब इसका मेरे पास में जो Molecular Mass है Molecular Mass वो कित्ता हो जाएगा 471 हो जाएगा चलो Simple सा फेराड है का First law हम लोग यूज कारें कि Weight is equals to ZIT होता है मतलब उसका seconds में लेना है मुझे तो रखो values Equivalent Weight मतलब Molecular Weight 471 Divide by 2 2 क्या है उसके N की वेल्यू है Valency Factor क्या दो मैं यहाँ पर Change in Valency जो भी हो रही है Divide by 9,6,5,0,0 Into Ampere में करंट कित्ना दे रखा है मुझे 5 Ampere दे रखा है मुझे यहाँ पर 3 hours दे रखा है लेकिन मुझे time रखना किस में मुझे time रखना यहाँ पर seconds में रखना है भाहिया तो देखो 3 into 1 hour में कित्ते minutes 60 minutes 1 minute में कित्ते seconds 60 seconds यह solve करो solve करोगे आप लोग तो हमारे पास में यह value आ जाएगी 132 grams 132 grams हमारे पास answer आ जाएगा चले हम लोग simple सा electrolysis का था Faraday's first law का question था next दिखने हम लोग okay एक रिए रेक्शन दे रखिए मुझे CH3 COOH SOCl2 मतलब सबसे पहले सबसे पहले क्या बनेगा मेरे पास इससे बनेगा मेरे पास CH3 COCl उसके बाद में इसकी रिएक्शन करवा रखिए 3-methyl-aniline के साथ aniline है मेरे पास यह aniline इधर है और यह इधर मेरे पास methyl group जोड़ रखा है इसकी रिएक्शन करवा रखिए तो क्या होगा nitrogen का lawn pair इस पे attack करेगा यह O- बनेगा वापस आएगा और क्लोरीन को बाहर निकाल देगा मतलब मेरे पास में जो product बना वो इधर CH3 है यहाँ पे NH है यह COCH3 methyl 3-methyl acetanilide बन जाएगा मेरे पास ठीक है next मुझे क्या दे रखा है मुझे इसका reduction दे रखा है LAH के साथ में साथ में H3 और positive भी दे रखा है तो simple सी बात है यहाँ पे कौनसा functional group है यह amide functional group है मेरे पास और amide functional group को यह किसमें change करेगा यह amine में change कर देगा amide को amine में change कर देगा यहाँ पे CH3 यहाँ पे NH CH2 CH3 यह बन जाएगा मेरे पास NH CH2 CH3 तो यह रहा मेरे पास fourth option आगी बात समझ में चले हम लोग आगे चलो next देखते हैं which of the following is or are the effect of F-orbital contraction effect F-orbital contraction effect या फिर हम लोग lengthenide contraction actenide contraction यह सब उसको कह देते हैं तो similarity in the size of zinc ZR and HF zirconium और halfnium के बीच में जो size होती है वो approximately same होती है due to lengthenide contraction बिलकुल हम लोग यही पढ़ते है कि 3D से 4D जाते है तो size बढ़ती है लेकिन 4D और 5D की size जो होती है वो approximately same हो जाती due to poor shielding of F-orbitals F-electrons तो बिलकुल यह सही है As the atomic number increase basicity of lengthenide hydroxide decrease बहुत बढ़िया भाया देखो इसको क्या होता है lengthenide contraction की वज़े से lengthenide contraction की वज़े से F-blok के जो भी मेरे पास lengthenides है उनकी size क्या होती जाती है decrease होती जाती है इस ही कहते है lengthenide contraction size क्या होती जाएगी decrease होती जाएगी और जब हम लोग उनका hydroxides बनाते है मतलब मैं कोई भी M बना लूँ ये M generally three oxidation state होती है इनकी stable oxidation state तो जो hydroxide बनाएगे ये उनमें क्या होगा जैसे जैसे इनकी size decrease होती जारी है इनमें covalent character जो होगा due to lengthenide contraction size decrease हो रही है size decrease होने की वज़े से covalent character बढ़ता जाएगा इनकी जो bond dissociation energy होगी वो increase होती जाएगी bond dissociation energy increase होती जाएगी मतलब bond easily नहीं टूटेगा bond easily नहीं टूटेगा इसलिए हम लोग क्या कह रहे है कि covalent character जादा हो रहा है ionic character कम हो रहा है तो भाहिया इनकी जो hydroxide है अभी क्या होगा easily liberate नहीं करेगा नहीं करेगा तो basicity क्या होगी इनके decrease होगी है और वो सब किसकी वज़े से वो sub-lenthanide contraction की वज़े से तो ये भी सही है मेरे पास कि lenthanide contraction की वज़े से ही हम लोग क्या कह रहते है कि इनके hydroxides की basicity decrease होती है या फिर यह भी कह सकता हूं कि covalent character increase होता जाता है high ionization energy of Hg as compared to Tl नहीं यहाँ पे lenthanide contraction का कोई लेना देना नहीं है बलकि यहाँ पे इसलिए होता है क्योंकि Hg जो होता है उसके electrons जो होते हैं 3D 10 configuration है filled होते हैं इसलिए होता है तो इसका कोई लेना देना नहीं है high ionization energy of Tl as compared to ion बिलकुल boron family में boron family में पढ़ते हैं हम लोग कि due to lenthanide contraction यह order आता है तो यह भी सही है answer क्या हो जाएगा मेरे पास 4 वाला 1, 2, 4 यह correct statement है for lenthanide contraction चलो next one देखते हैं हम लोग HIO4.2H2O क्या करेगा यह यह करेगा glycolic bond cleavage 2 OHOH दे रखे है HIO4 दे रखे है glycolic bond cleavage कराएंगे तो हम लोग यहाँ पर क्या बना देंगे यहाँ पर हम लोग बना देंगे C double bond O H इधर भी क्या बन जाएगा मेरे पास C double bond O और यह H ठीक है यह तो मेरे पास A बना उसके बाद में क्या दे रखे है मुझे इसमें NUH heating दे रखी है NUH डालके heating करेंगे तो NUH क्या करेगा NUH यहाँ से acidic hydrogen को abstract करेगा acidic hydrogen को abstract करेगा चलो यहाँ पर बनाते हैं हम लोग यह C double bond O H यहाँ पर भी मेरे पास में क्या है C double bond O H यहाँ पर मेरे पास में negative charge आ गया यह negative charge इस पर attack करेगा इधर कौन आ गया मेरे पास O minus बन गया और हम लोग मतलब इसका LDL condensation करवा दूँ completely heating भी मुझे दे रखी है तो देखो 1, 2, 3, 4, 5 एक 5-membered ring बनेगी मेरे पास 5-membered ring बन गई और उसमें 5-membered ring में क्या लगा हुआ है इधर मेरे पास C double bond O H group लगा हुआ है और यहाँ पर क्या है मेरे पास double bond है ठीक है LDL condensation करवा दिया हम लोगों ने यह मेरे पास में B बन चुका है B बन चुका है अब क्या दे रखा है मुझे ME2 Cu Li Zilman's reagent दे रखा है Water दे रखा है बहिया Zilman's reagent दे रखा है Water दे रखा है तो जो Zilman's reagent होता है यह copper की presence में जब इस तरही के से reagent दे रखा है तो वो कैसा addition देता है वो conjugated addition देता है 1-4 addition देता है मतलब यह जो भी CH3 का hold twice Cu Li जो मुझे दे रखा है इसमें CH3 इस position पे attack करेगा फिर आगे यह इधर यह यहाँ पे तो इसको थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग detail में यहाँ पे जो मेरे पास पे बना यहाँ पे CH3 ने attack किया है यह double bond carbon है जिसके उपर O- present है water से इसे H2O हम लोग H2O से hydrogen उसे देंगे तो क्या बना दूँ मैं यह CH3 यहाँ पे यह double bond carbon OH बना दूँगा तो कैसा addition हुआ है 1-4 addition हुआ है conjugate addition हुआ अब यहाँ से यह वापस tautomerize कर लेगा क्या बना देंगे हम लोग product बना देंगे इधर मेरे पास CH3 attach है और इसके उपर COH group है इधर CH3 और COH group तो देखो कहाँ पे दे रखा है ऐसा option मुझे यह 4th one दे रखा है 5 member ring के साथ में एक मिठाइल जोड रखा है आगी बात समझ में ठीक है चले हम लोग आगे चलो next question an organic compound has a structure will it will not give यह structure दे रखार मुझे पूचा है यह क्या नहीं देगा सबसे पहला neutral FeCl3 test बिलकुल भाईया FeCl3 मतला phenolic group है देगा यह test क्यों नहीं देगा brick effervescence with sodium bicarbonate sodium bicarbonate के साथ में कौन reaction देता है carboxylic acid जो होता है वो देता है तो यहाँ पर carboxylic acid है तो यह भी देगा second भी देगा third क्या दे रखा है एक characteristic coloration with neutral FeCl3 again FeCl3 दे रखा है after decarboxylation decarboxylation कर रखा है and reduction by clemencion method मतलब मेरे पास में क्या बन गया अगर मैं decarboxylation करूंगा तो यहाँ पर CH3 बन जाएगा CO2 को बाहर निकाल दिया और clemencion reduction करवाऊंगा तो मेरे पास CH3 बन जाएगा यहाँ पर क्या है यह OH है तो अभी भी OH group present है तो reaction देगा यह क्यों नहीं देगा neutral FeCl3 के साथ में test देगा felling test felling test नहीं देगा क्योंकि benzaldehyde जो होते है benzaldehyde वो felling test नहीं देते ध्यान लखना इसको benzaldehyde कभी भी felling test, benedict test यह सारे test नहीं देते चलो next देखने है हम लोग in H4, P2, O, N acid have maximum number of pH bond then the value of N will be okay तो H4, P2, O, N मुझे यह देखना है और N की value क्या होगी अगर मुझे maximum क्या चाहिए pH bond चाहिए तो बिलकुल यह जो होगा, यह मेरे पास में present होगा, अगर मैं बनाऊ P double bond O P double bond O साथ में यहां पे I OH इधर हो H मेरे पास यहां पे यह Oxygen P, O, O, H और यह H इस molecule में मेरे पास में दो P, H bonds प्रेजंट है, किते bonds प्रेजंट है P, H, तो Oxygen किते आ रहे हैं इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 5 आएंगे यहां पे X की value किती आएगी, 5 आएगी have lowest oxidation number of phosphorus, then the value of N will be, तो जो यह dimer बनता है, इसमें यही एक ऐसा dimer है, जहां पे phosphorus की जो oxidation state होगी, वो क्या होगी यहां पे मेरे पास lowest हो जाएगी मतलब यहां पे किती होगी plus 3, यहां पे किती होगी plus 3 होगी अगला है, contains some oxygen with minus 1 oxidation number, then the value of NZ will be minus 1, oxygen का minus 1 होने का मतलब क्या है मेरे पास per oxy bond present होगा, और peroxy bond जब present होता है तो हम लोग यह इसमें present होता है, peroxy bond OH OH, यहां पे oxygen, oxygen, फिर यह phosphorus, double bond O यह OH और OH तो कितने oxygen है, formula क्या है मेरे पास इसका H4, P2 और O8, तो यहां पे third condition के लिए क्या चाहिए, मुझे 8 चाहिए do not contain any P or P bond when value of N will be अगर कोई बीच में oxygen bond नहीं हो तो फिर compound काउन सा बनता है मेरे पास compound मेरे पास में, अगर मुझे P bond P बनाना है तो यह बनता है, double bond OH OH यह double bond OH और OH ठीक है, तो मतलब अब इसमें oxygen केते हो गए, मेरे पास 6 हो गए तो देख लो भाहिया ऐसा कौन सा sequence दे रखा है, 5586 यह दे रखा है मुझे चले हम लोग आगे P block का theoretical question है वैसे ही है next देखते है, diffusion of a certain volume of N2 at 1 ATM and 300 Kelvin take 25 seconds, while same volume of an unknown gas of xenon and fluorine at 2 ATM and 300 Kelvin take 34 seconds for the diffusion through the same pinhole, deduce the molecular formula of the unknown gas ठीक है, देखो हम लोगों को यहाँ पर gaseous state का question है gram's law apply करना तो rate of diffusion पहले कुछ formulas देख लेते हैं हम लोग rate of diffusion R1 by R2 अगर volume और time के साथ में अगर मैं compare करूँ तो यह होता है V1, मतलब जो भी V1 volume है, V2 volume है into T2 time upon T1 और इसको अगर हम किसी एक pinhole में से उस gas को बाहर diffuse, effuse कर रहे है तो यह हम लोग देखते हैं कि P1 pressure क्या होता है P1 अगर area दे रखा होता है उस pinhole का तो A1 भी ले ले लेते हैं यहां पर कोई जरुवत नहीं हमें नहीं दे रखा P2 under root of M2 by M1 यह formula जो है मैं काम में लेने वाला हूं यहां पर तो देखो मुझे क्या-क्या values दे रखे है मुझे volume जो है वो same दे रखा है same volume दे रखा है यह रहा, दोनों का volume same है तो V1 equals to क्या हो गया मेरे पास मेरे पास V1 is equals to V2 हो गया ठीक है पहला वाला जो है वो N2 gas है और 1 ATM है और उसको 25 seconds लग रहा है मतलब मैं इधर N2 के लिए लिख लेता हूं time जो है time कितना ले रहा है N2 N2 25 seconds ले रहा है 25 seconds इसका M1 कितना है N2 का molecular mass कितना होता है 28 होता है P1 कितना दे रहा है इसके लिए pressure कितना दे रहा है मुझे 1 ATM दे रहा है 1.0 ATM ऐसे ही मैं value निकालता हूं मतलब जो भी values रखता हूं किसके रखता हूं T2 के लिए रख लेता हूं तो T2 के लिए मुझे क्या क्या दे रखा है मतलब जो भी unknown gas है unknown gas उसके लिए रख रहा हूँ मैं तो unknown gas के लिए जो T2 की value दे रखिये वो मुझे 34 seconds दे रखिये 34 seconds उसके लिए मुझे जो molar mass है M2 उसकी value मुझे calculate करनी है वो मुझे से पूची गई है calculate करनी है इसके अलावा मुझे P2 की value दे रखिये P2 की value बिल्कुल दे रखिये कितनी दे रखिये मुझे P2 की value 2 ATM दे रखिये 2.0 ATM मुझे value दे रखिये और कुछ मुझे चाहिए कुछ नहीं चाहिए इसी से मेरा काम हो जाएगा तो देखो भाया हम लोग इसमे values रखते है अगर मैं value रखो इस formula में अब तो R1, R2 की मुझे जरुवत नहीं है V1, V2 same है T2 by T1 T2 की value कितनी है मेरे पास 34 by T1 की value कितनी है मेरे पास 25 is equals to P1 pressure P1 कितना दे रखिये 1 ATM दे रखिये P2 कितना दे रखा है मुझे 2 ATM दे रखा है molar mass molar mass M2 मुझे calculate करना है M2 की value मुझे calculate करनी है M1 M1 मुझे कितना दे रखा है 28 दे रखा है कितना? 28 चलो, अब हम लोग M2 की value निकाले तो यह हो जाएगा मेरे पास 68 इसको 2 को इस ले गया तो 68 हो गया 28 would be equals to M2 calculate करोगे M2 की value calculate करोगे यहाँ से तो आप लोगों की पास में कितना आ जाएगा यहाँ पे 207 molecular mass आ जाएगा तो जो भी gas हम लोगों ने जो भी compound ले रखा है उसका molecular mass कितना है अपने पास में 207 और यह जो है 207 की value अगर हम लोग इन सब में मतलब जो भी मुझे दे रखा है उनमें से molar mass निकाल लो इसका अल्रेडी तुम्हें 131 दे रखा है फ्लोरीन का 19 दे रखा है ठीक है तो यह यही आएगा XCFO राजाएगा AC का molecular mass कितना आएगा तुमारे बास में 207 चले हम लोग आगे चलो next question solve करते है in the given reaction okay एक base दे रखा है और R दे रखा है R क्या हो सकता यह पूछ है सबसे पहले देखो base क्या करेगा base इस hydrogen को निकालेगा यहाँ पर negative charge आएगा अब मुझे क्या क्या दे रखा है मुझे CHO दे रखा है CHO के साथ में मतलब क्या था मेरे पास यह था negative charge HCOH के साथ में reaction करवा हूँगा तो यह negative charge आएगा यहाँ पर यहाँ पर क्या बन जाएगा मेरे पास में मेरे पास में बन जाएगा alcohol बन जाएगा यह इधर तो कार्बोनिल है और इधर जो group attach हो रहा है वो CH2O minus बनाएगा hydrogen दे दे तो alcohol बन जाएगा बट यह थोड़ी दे रखा है हमें हमें तो यह नहीं दे रखा है हमें तो CHO दे रखा है अब CH3 CHO CH3 CHO से भी क्या होगा alcohol ही बनेगा बस एक hydrogen है यहाँ पर तो क्या बन जाएगा COO C2H5 यह नेगेटिव चार्ज यहाँ पर attack करेगा यह दर वापस आएगा इस पूरे group को बाहर निकाल देगा क्या बना दू मैं double bond O COH प्रस बाहर क्या निकल गया C2H5 O minus यही बनाना है मुझे CHO बिल्कुल यही बनाना है तो यह बन जाएगा COOC2H5 यह कैसा होगा COO यहाँ पर O C2H5 यहाँ पर O C2H5 अब यहाँ पर जब attack होगा negative charge इसके उपर attack करेगा यह वापस आएगा इस group को बाहर निकाल देगा तो मेरे पास पर अगर मैं देखूँ कि क्या बनेगा वैसे खैर जो desired of O नहीं बनेगा बट फिर भी हम लोग देख रहे हैं कि formation किसका होगा तो यहाँ पर यह carbon आएगा carbon से जड़ा हुआ होगा मेरे पास double bond O उससे फिर एक carbon double bond O C2H5 यह बनेगा लेकिन जो desired of O नहीं बनेगा ठीक है तो answer क्या हो जाएगा मेरे पास में third one answer हो जाएगा चले हम लोग आगे चलो next है integer type के questions दे रहे हैं compound COEN whole twice NO2 CL SCN has X number of ionization isometric form ठीक है ionization isomers कितने बना सकता है वो देखना है मुझे तो देखो SCN के उपर कितना है minus one charge है एक बार तो SCN बाहर आजाए क्या आजाए SCN बाहर आजाए एक बार SCN अंदर जाके बाहर की तरफ कौन आजाए क्लोरीन एक बार बाहर की तरफ कौन आजाए NO2 इस तरीके से ये team तो क्या बन जाएंगे मेरे पास ionization isomers बन जाएंगे अब geometrical देखना है तो EN का whole twice दे रखा है NO2 CL हो सकता है कि NO2 और CL जो है वो ये जो भी मेरे पास में compound CO दे रखा है NO2 और CL एक बार एक दूसरे के opposite present हो opposite present हो ये तो क्या क्या दूँ मैं trans हो जाएगा और ऐसे ही ये जो CO है इससे ये group जुड़े हुए है इस बार NO2 यहाँ पे ले लेते हैं हम लोग और CL यहाँ पे ले लेते हैं ये EN हो गया ये EN हो गया ये कैसा हो गया मेरे पास ये cis हो गया तो geometrical कितने बनेंगे geometrical 2 बनेंगे ये 3 बन रहे थे stereo isomer stereo geometrical तो हो ही गए अब साथ में देख लेते हैं इसमें तो क्या होगी plane of symmetry present होगी plane of symmetry present होगी किसमें trans वाले में तो वो optically active नहीं होगा लेकिन cis में cis में कोई भी symmetry नहीं है न plane of symmetry न center of symmetry present है तो cis वाला क्या होगा optically active हो जाएगा तो इसके खित्ते हो जाएगे 2 हो जाएगे इसका खित्ता होगा 1 होगा तो stereo isomer खित्ते होगा मेरे पास 3 होगा तो भाहिया total value कित्री हो जाएगी इसके 3 plus 3 plus 2 8 हो जाएगा मेरे पास 8 is the answer आगी बात समझ में चलो next देखते हैं हम लोग at 298 Kelvin the molar conductivity at infinite dilution of NH4Cl NaH NaH ये values दे रखिए मुझे respectively if the molar conductivity of centinormal solution of NH4OH molar conductivity दे रखिए है ठीक है okay मतलब एक fix concentration पे दे रखिए what is the percentage dissociation of NH4OH at this dilution percentage dissociation पूछा है मुझे मतलब alpha की value पूछी है percentage की form में ठीक है तो हम लोग क्या देखेंगे alpha की value normally हम लोग formula क्या लेता है lambda m at finite dilution जो भी finite concentration दे रखिए होती है upon lambda m infinite लेकिन मुझे percentage पूछा है तो मैं आगे क्या करूँगा इसी value को 100 से और multiply कर दूँगा मेरे पास value percentage में आ जाएगी तो भाया इसको अगर हम लोग देखें values रखतें हम लोग पहले मुझे lambda m infinite निकालना पड़ेगा ये finite concentration पर मुझे value दे रखी 9.33 मुझे कहाँ पर निकालना है इस पर निकालना है value तो lambda m infinite अगर हम लोग calculate करें तो किपता हो जाएगा ये 129.8 plus 217.4 और minus 108.9 क्यों किया है मैंने ये सुन ले न ये NH4OH का है किसका है NH4OH और मुझे NH4OH अगर चाहिए तो NH4Cl में से क्या मिलेगा मुझे NH4Cl की value थी ये इस में से मुझे NH4 iron मिलेगा NaOH में से क्या मिलेगा मुझे OH मिलेगा ये NaOH की value थी और इस में से जब दोनों को add कर रहा हूं तो इस में से minus किसको कर दूँ मैं NaCl की value को minus कर दूँ क्योंकि वो तो मुझे चाहिए ही नहीं तो ये minus क्या किया मैंने NaCl की value को minus कर दिया ठीक है solve करें हाजी value solve करने पर ये कित्ती आ रही है ये आएगी 238 238.3 238.3 238.3 value आ रही है इसको हम लोग यहाँ पर रख देते हैं बस हो गया हमारा solve 9.33 9.33 divide by 238.3 into 100 solve कर लो ये approximately वैसे 3.9 क्या असपास आएगी approximately हम लोग 4 कह सकते हैं तो तुम्हारा answer किता हो जाएगा ये तुम्हारा answer हो जाएगा चले electrochemistry का simple से question था next देखते हैं हम लोग क्या दे रखा है fraction of the total volume occupied by atoms in simple cube is ठीक है एक simple cube में पहले तो हम लोग देखते हैं total number of atoms कितने होता है simple cube के अंदर simple cube में सारे के सारे corners पे 8 होता है और हर एक जो corner पे atom प्रेजन होता है इसका 1 by 8 contribution होता है तो simple cube में ये 1 की value आगई मेरे पास किसकी z की कि इतने number of atoms मेरे पास overall present होंगे इसका अगर मैं volume देखूँ मैं volume देखूँ तो corners पे जो कुछ भी present है वो मेरे पास spherical होता है तो volume of atom देख रहे हैं हम लोग कितना होगा ये 4 by 3 pi r cube r क्या है उस sphere का radius है जो भी atom है उसका radius है 4 by 3 pi r cube ले रहे हैं हम लोग और एक ही है तो into 1 हो जाएगा कोई problem नहीं है मुझे उसके बाद में simple cube में simple cube में देखो चलो बनाई लेते हैं इसको हम लोग simple cube हमारे पास इस तरीके से है ये सारे के सारे corners पे atom present होता है इस तरीके से ये present होंगे और ये क्या कर रहे है ये हर एक दूसरे को touch कर रहे है मतलब अगर मैं इसको देखो ये मेरा क्या है ये मेरा cube है जिसकी length जो a है तो a जो होता है मेरे पास वो क्या होता है 2r के equal होता है a2r के equal होता है तो इसका cube निकालूँगा तो a cube क्या हो जाएगा 8r cube हो जाएगा तो अब निकालते हैं हम लोग fraction total volume occupied तो ठीक है इस तरीके से हम लोग fraction निकालते हैं तो ऊपर क्या रखेंगे ऊपर रखेंगे जो भी total volume मेरे पास atoms occupy कर रहे है वो कर रहे है 1 into 4 by 3 pi r cube नीचे रखते हैं हम लोग volume of cube volume of cube मतलब a cube और a cube की value किती है मेरे पास 8 r cube यहां से solve करोगे आप लोग solve करोगे तो आपके पास में आजाएगा यह pi by 6 कितना आजाएगा pi by 6 और आप से भी बस x की value पूछी है तो x कितना हो जाएगा यहाँ पे 6 value आजाएगी आगई बात समझ में चले हम लोग आगे next चलो how many of the following compound will show muta rotation muta rotation के लिए generally क्या होना चाहिए हमारे पास जो भी इस तरीके से हमारा जो pyranose form होता है अब जो भी मतलब इदर तो CH2 OH होता है बाकि जो भी OH जहाँ पे भी present है मैं simple सा यह कह रहा हूँ यह hemi-acetal type में मेरे पास में group present होना चाहिए यह H मुझे वहाँ पे यह OH जो है OH का जो H है वो मुझे चाहिए ही चाहिए तब ही वो muta rotation show कर सकता है तब ही वो open हो सकता है ठीक है और open होके muta rotation show कर सकता है लेकिन अगर मैं यहाँ पे CH3 लगा दूँ मैं यहाँ पे इसको hemi-acetal से acetal में ही change कर दूँ cyclic acetal में change कर दिया OCS लगा दिया बाकी जो भी groups है तो भाया यह muta rotation show नहीं कर पाएगा नहीं कर पाएगा तो यहाँ पे ऐसा कौन सा है यह first वाला है जिसमें मैंने methyl लगा रखा है बाकी यह muta rotation show करेगा यह भी करेगा यह भी करेगा कोई problem नहीं है उन सब में क्योंकि उन सब में यह hemi-acetal form में present है ठीक है चले हम लोग next how many of the following statement are correct the silver UK coin are a copper nickel alloy okay बिलकुल copper nickel alloy होता है और इसमें जो copper होता है मेरे पास वो copper होता है लगबग 75% और nickel जो होता है मेरे पास 25% ठीक है यह silver UK coin का alloy इस तरीके से उनकी percentage होता है European have the highest atomic radii among all the anthonite बिलकुल जब F-lock पढ़ते हैं हम लोग lathonite पढ़ते हैं तो वहाँ पर बिलकुल यह हम लोग चीज पढ़ते हैं कि जो European होता है उसमें half field configuration होता है half field configuration होता है तो वहाँ पर उसका size जो होता है वो क्या होता है बाकियों से सबसे ज़्यादा होता है lengthonite contraction का इतना ज़्यादा फरक नहीं पढ़ता तो उसकी size जो होती होती है तो अभी तक यह दो statement मेरे पास correct है the magnetic properties of actinoids are more complex than that of lengthonite बिलकुल actinides में क्या होता है हमारे पास lengthonite मतलब 4F भी present होता है 5F भी present होता है और उनके बीच में gap जो होता है वो बहुत कम होता है तो वो बहुत सारे complexes बना सकते है बहुत सारी various oxidation states show करते है as comparison to lengthonites तो जो उनकी magnetic properties होगी भाया मतलब वो भी क्या होगी lengthonite से ज़्यादा complex होगी तो ये भी मेरे पास में क्या है सही है then permagnate titration in the presence of hydrochloric acid are satisfactory बिलकुल गलत जवाब है मतलब बिलकुल गलत चीज़ है सत्यवचन नहीं है ये ठीक है in the presence of hydrochloric acid देखो भाया permagnate titration जब हम लोग कर रहे है हमारे पास में HCl दे रखा है क्लोरीन आइन दे रखा है तो क्लोरीन आइन किसमें चेंज हो जाएगा वो CL2 में चेंज हो जाएगा ठीक है उसका क्या करेगा permagnate आइन उसका oxidation करेगा negative से CL minus से CL2 बना देगा तो उससे result हमारे पास satisfactory नहीं आते ये मेरे पास गलत दे रखा है मुझे बिलकुल गलत दे रखा है तो कितने options करेक्ट है मेरे पास मेरे पास तीन ही correct statement है तो यही answer हो जाएगा हमारा ठीक है तो हुपसो बच्चो test paper आपका अच्छा गया होगा आपके पढ़ाई अच्छी चल रही होगी फिर मिलते हैं हम लोग next paper के solution में JCLC पढ़ते रहो तब तक Hello students, good morning So welcome to online DTS for JEMain आपके 3 major होचके हैं आज ये आपका 4th major हुआ है तो अभी आपन इसका solution करते हैं इसमें आपका math का solution कराऊंगा मैं आपको और इसमें आपके 20 तो क्या है single choice correct questions है और 5 आपके integer type ठीक है चलो तो शुरू करते हैं question number 1 से तो myself देवें दगरवाल team math CLCC करते ठीक है तो शुरू करते हैं question number 1 question number 1 में देखो क्या कह रहा है the domain of fx is 0 से 1 therefore domain of f f of this मतलब ये इसके साथ है ना इसका आपने के निकालना है domain निकालना है तो domain निकालने के लिए पहले condition कह देए उसने आपको कि जो domain fx का है वो क्या है 0 से 1 है तो इसका मतलब क्या हो गया f के अंदर जो भी है ना ये क्या है 0 से 1 तो e की power x की क्या हो गई range हो गी 0 से 1 तो e की power x must lie between 0 to 1 ये वासन में आ गई अब देखो आगे e to the power x हमेशा 0 से तो क्या होता है बड़ा ही होता है कभी negative तो होता ही नहीं है तो यहां से तो क्या आजएगा x belongs to r अब मैं इसकी बात कर लोग ले लोगे आप तो x क्या जाएगा less than 0 तो अगी नवासन में x less than क्या हो जाएगा log 1 और log 1 क्या लिए लिए जीरो तो x की range यहां से क्या आगई minus infinity से 0 यानि की x must be negative ठीक है ना अब आगे चलते है चलो next अपना यहां पर आ जाओ यहां पर भी निकालना है अपने को तो इसका मतलब क्या हो गया f of x का क्या है 0 से 1 इसका मतलब यहां पर भी क्या होना चीह है ln x ln mod x must lie between 0 से 1 यहां से भी solve कर लेते हैं तो यह आपको वैसे पता होना चीह कोई बात नहीं इसको पन क्या लिए सकते हैं देखो mod x क्या हो गया mod x आ गया e to the power 0 यानिकी 1 और e to the power 1 यानिकी e to mod x आ गया आपका 1 से e और mod x दी 1 से e है तो x किसको प्लोंग करेगा आपका minus infinity से minus 1 union 1 से e है ना यहाद कर लो double n equity को क्या कर सकते हैं पहले इसको solve करोगे फिर इसको solve करोगे ना तो बात में क्या लोगे आप intersection लोगे तो इससे अच्छा क्या है मैं क्या करूं एक पर में काम कर लों आपको यह ना इसको है कि इस इस तो क्या होजाएगा minus b से minus a union a से भी ठीक है ना चलो आगे चलेए तो अब अपने वीप से आगया यह बबन इसका और यह आगे डोमिन इसका आपने वह क्या चिसा इधन यह का intersection ले ले लें तो मिल जाएगा तो क्या ही है है यहां पर माइनसफनिटी जे जाए अन। उन्हें सिर्था उन्हें अग्ट को लिए का आँपार ग्याराएं यूंइन वन से यहां पर दॉननों का और मिलगा रहा है बताओ एम नीदी कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है कोई भी इंटीजर है इस एनी इंटीजर बैन कौन सा अप्शन सही होगा और आप ध्यान से देखो तो सिर्फ अपने हो क्या निकालना है चेक कर रही है यह नहीं कर रही है फिर फंक्शन यह नहीं है कहां पर एम पर तो क्या है तो अब अपने पास पता जल गया क्या कि जब एक्स इंटीजर नहीं है तो क्या अपना माइनस वन तो एक काम करो फटा-फट से क्या कर लें बताओ इसको एम के टर्म में लिख लिए आपन तो एक्च्वल में यह इंटेजर जो है वो क्या है यहां पर यहीं लिख देता हूं है ना अब फटा-फट से आजाओ काँ पर लिमिट पर तो चेक कर रही है या नहीं कर रही है तो आप वैसी देख लो जब लूगा तो एम से चोटी वैल्यू यान की एक्वल नहीं है एक्स तो एम से चोटी वैल्यू के लिए क्या आएगा लेगा माइनस वन और जब एम से बड़ी वैलिज के लिए बात करूंगा तब घ्या तो लिमिट तो कॉल रही है यानि कि लिमिट एक्वल एकशेट रही है यहां बी-कर रही है तो च marrow है या नहीं है मतलब continuous है कि नहीं है function चेक कर लेते हैं तो यह आ रहा है 0 यह आ रहा है minus 1 जब x equal to m है तो f0 मतलब हम कह सकते है fm क्या है अपना 0 but limit कि इतनी आ रही थी minus 1 that means limit कर रही है but it is not equal to fm तो option number 3 ठीक होगा ठीक है चलो next question number 3 के लिए आपन चलते हैं तो question number 3 में क्या रही है let fx equals to 0 से 1 ओके यह न यह इस पर 0 से x ठीक है ठीक है तो अपने को definition के रही है जब when x is greater than 2 तब यह function यह है fx और जब x less than equal to 2 है तो function क्या है अपना 5x plus 1 तो एक बात अपने चोटी सी आप कि अपने को function दे रखा है और पूछ रहा है कि continuous है डिंस काटिनियूस है differentiable है कि non-differentiable है ठीक है चेक कर लेते हैं तो पहले की तरह पहले function क्या कर लेते पर अपने प्यार से यह ना अच्छा कर लेते हैं वड़ा सही सा बना लेते हैं इसको इसको भी लिखे लेते हैं इसको भी लिखे लेते हैं फाइट प्लस वन इफ एक्स इस लेस्टन एक्पल टू और यह कब है जब एक्स क्या है greater than 2 है ठीक है चलो अब मेरी बास सुनों आप द्यान से यहां पर यह क्या कह रहा है आप से is इसका मतलब क्या हो गया कि X यह हीधी 2 से बढ़ा है तब कि ही डीी 2 से बढ़ा है और यह जो लिम्रेत है वह किसकी है टीक है तो यहां पर जीरो से जब 1 के बीच में होगा, 0 से 1 तक तो यह कैसा खुलेगा मॉडुलस, positive की negative, सोचो आरम से, 1-t, 1 से छोटी value उने चाहिए, positive खुलने के लिए, तो 1 से छोटी value होगी, तो क्या होगा, 0-7 में कैसा खुलेगा यह, positive, तो क्या हो जाएगा, 5 प्लस, 1-t, into dt, सही है, प्लस अब 1 से बड़ा होगा, तो कैसा खुलेगा मॉडुलस, negative खुलेगा, तो 1 से लेकर, x तक कैसा खुलेगा, यह, 5, minus हो जाएगा, 1 और प्लस हो जाएगा, dt, यह आगी बस हमने, और आगे चलो, नीचे क्या लिखा हुआ है, 5x plus 1, when x is less than equal to 2, आगे चले हैं, अब देखो, integration of 0 से 1, क्या आगया, यह, 6 minus t आगया, dt, प्लस, 1 से x, यहाँ पर क्या जाएगा, 4 plus t, dt, यहाँ तक आ रही बस हमने मेरी हैं, अब देखो, आगे सुनो, यहाँ पर लिख लेना, 5x plus 1, यह 5, 5x plus 1, when x is less than equal to 2, और यह x greater than 2, अब देखो, solve कर लेते हैं, series को अपन हैं, कल देखो, यहाँ पर क्याएगा, 60 minus t square by 2, 60 minus t square by 2, और limit क्या लगानी है, आपको 0 से 1, प्लस, यहाँ आजाओ, क्या हो जाएगी, 4t plus t square by 2, limit क्या हो जाएगी, 1 से x, 1 से x, सही है, आगे सम्झे बात, अब देखो, मेरी बास सुनो, नीचे तो क्या हो गया, 5x plus 1, when x is greater than, sorry, less than equal to 2, और यह x greater than 2, अब एक बात, और सॉल कर लोगे आप आप हम से, क्या जाएगा, सॉल करके, करें इसको सॉल, सॉल करके यहाँ आ रहा है आपका, सॉल करके आ रहा है आपका यह, fx, 60, देखो रखो, 1, 1, तो 6 minus half, यानिकी 5, यानिकी 11 by 2, plus, 4, इसमें क्या रखना है, अपने को x रखना है, और x रखना है, तो क्या हो जाएगा, 0 पे तो 0 हो गया, पुरा है न, x रखो इसमें, 4x plus xy2, 4x plus x square by 2, और क्या है आगे, 1 भी र रखना है अच्छा, तो minus 4 minus half, when x is greater than 2, और less than equal to 2 पे वही चल दा है, क्या, 5x plus 1, तो कल लोग इसको solve आरहा हम से अब, x square by 2 plus 4x, और constant part में क्या बज़ेगा, ये कितना है, 4 minus half कर दो इसमें से पहले, तो 5 बच्चा, 5 minus 4, 1, तो कुल मिला के आपके सामने यह आ चुका है, क्या less than equal to 2, तो क्या था, यहां पर 5x plus 1 था, अब यह बता हो, पहले continuity चेक कर लेते हैं, तो continuity चेक करने के लिए क्या करोगे, 2 रखके देख लो, इसमें, एक है ना, आरेचल देखो, आरेचल, आरेचल क्या होगे, right hand limit, 2 से just, बड़ी वेल्यू के लिए, function क्या कहता है, मेरे से, 2 root to 4 upon 2, यहांने की 2, 2 plus 8 plus 1, 11 आ गया, अब less than 2 पर चेक कर लो, लेचल, यह रेचल चेक कर लो, तो फाइचल टेन प्लस 1, 11, तो लेचल एकपल टू रेचल है, इसका मेरे लिमिट एकजिस्ट कर रही है, और एकपल टू टू के लिए यही डेफिनेशन है अपनी, तो इसका म मतलब क्या हो गया, फंक्शन, कंटीनियूस तो है, अब डिफ्रेंशिविल्टी चेकर नहीं, तो क्या करो, डिफ्रेंशिट कर दू न सीधे, क्या हो जाएगा यहां पर, यहां पर तो आ जाएगा, एक काम करूँ, अब इसको अटा तो फोड़ा सा, क्या जाएगा, देखो is discontinuous, नहीं continuous है, continuous but not differentiable at x equal to 2, option number second, next चलते है, question number 3 पर, question number 4 पर, 3 हो गया, 4 पर, question 4 में क्या कह रहा है, if fx is satisfied relation, this, fx satisfy करता है, इस relation को, तो बताना है आपको, उससे पहले बताया है, इसने क्या बताया है, f0 की value 3 है, f-0 की value 2 है, then the fundamental period of, sign of fx, sign of fx, को क्या निकालना है, है, fundamental period तो एक बात बताओ मेर को आप, पहले तो मेरi क्हें क्या क्नगार्न पड़े गा? तो ये जो कॉॉष्चन है, वे किस का है, functional equation κάν tab तो ऀसमें आपको क्या होती है, practice चाहिए होती है, क्यों तो चाहिए होती है, क्या बिंक यह नहीं करें कि अपने मRIA कर दो और महांसे वह आउसर आ जाता है एक तरीका क्या होता है दूसरा क्या होता है कि अपने को कभी-कभी-क्रिक होता है ऐक जो होती है अपने हमेरे अपने खुदी पर चल जाता है क्या आ पनके सामने जो फंक्शन जिवा हो 5x minus 3y upon मैं 2 को लिख दिया 5 minus 3, equal to मैं आ गया 5 of fx minus 3 times of fy upon मैं 5 minus 3, तो हो क्या रहा है आप देखो ध्यान से देखो section formula बनना है, section formula के ऐसे m1 x2 minus m2 x1 upon मैं m minus n, ध्यान से देखो आप, ये क्या है, एक line है जिसके माल लो coordinates है, ये माल लिया a, ये माल लिया मैंने b, तो a के coordinate माल लो x, fx, x input दिया, fx मिल गया, और y input दिया, तो fy मिल गया, ठीक है ना, तो अब अब अपने को माल लो, माल लो, माइनस आ रहा है, तो इसका माला external division रहा होगा, तो 5x to 3 के ratio मैं है, ये एक काम करो, यहाँ पर x ले ले लेता है, आपन, fx, y, fy, तो आप ध्यान से देखो, तो क्या मिल रहा है अपने को, 5x minus 3y, 5x minus 3y upon में, 5 minus 3, तो क्या है, section formula मिल रहा है, इधर हो गया, x coordinate, और right side में आप देखो, तो क्या मिल रहा है, 5 into fy, 5 into fx, minus 3 into fy, upon में 5 minus 3, तो left side के fc sign, और right side में के ordinate है, यानि कि यहाँ पर input है, यहाँ पर output है, अपने पास क्या मिल गया, कि एक line को क्या कर रहा है, एक point divide कर रहा है किसी ratio में, तो इसका मिल गया हो गया, यह line की बाद चल लगी है, तो function जो हमारा वो कैसा function है, linear function है, fx क्या है, linear function है, और आपको पता है कि linear function अपन क्या मानते है, ax plus b, quadratic मानना होता, तो क्या मानते, ax square plus bx plus c, तो यहाँ पर linear function है, तो fx क्या हो जागा, सी सीदे, ax plus b, अब function मान लिए, मैंने ax plus b line, तो ax plus b, अब given क्या है, मेरे को, f0 क्या है, 3, और f-0 क्या है, 2, देश जीरो निकालना है, तो f-0 में क्या हो जाएगा, देखो जरा, f-0, a रह जाएगा, तो a equal to कितना दिरखाए इनोंने, 2, तो यहनि की a की value 2 मिल गई, और b की value 3 मिल गई, तो यहनि की fx मिल गया मेरेको, अब आप आराम से कर सकते हो, क्या मिल गया, 2x plus 3, a की value 2 रख दी, b की value 3 रख दी, तो function मिल गया, अब एक बात बताओ मिल को, function मिल चुका है आपको, क्या निकालना है, fundamental period of sinfx, तो sinfx का fundamental, क्या हो जाएगा, sin of 2x plus 3, आखों ही, आखों में, कर लो question को, क्या हो जाएगा, इसका fundamental period, period क्या हो जाएगा, sin का period क्या होता है, 2pi होता है, तो sin का period होत और यहाँ पर x का coefficient कितना है, 2, तो divided by 2, तो क्या आगया, इसका period, 5, क्या जाएगा period इसका, 5, next question number, 5, the point on the curve, this one, एक अपने को curve दे रखा है, the normal at which passes through the origin is, ठीक है, अपने को कह रहा है कि एक curve है, 3y equal to 6x minus 5x square, और इस curve पे जो normal draw कर दिये, मैंने, वो कहां से पास हो रही है, origin स तो बताओ, तो बताओ, वो point, क्या है, कर पर रहे है, point, the point on the curve, this one, the normal at which, है ना, मतलब, समझ मैं तो आगी language, लेकिन इसको और अच्छे कैसे लिख सकते हैं, at which the normal passes through origin, at which the normal passes through origin, ठीक है, तो एक काम करें पन, सब्सक्र पहले तो क्या करना है, इसका, slope निकालने किसका, normal का, ठीक है, तो एक बात दाओ, मिरको इसको differentiate करने हैं, अपन, तो क्या जाएगी यह, three y dash, क्या हो जागा, six minus, ten x, यह आ गया, अब अपन, y dash क्या आ गया है, और प्यार से लिखो तो इसको, six minus, ten x, अपन में, three आ गया, ठीक है, तो एक काम करते हैं, अप अपन, point माल लेते हैं, x1, y1, क्या माल लेते है, x1, y1, तो कितना मिल गया, यहां से, six minus, कितना मिल जाएगा, ten x1, upon में, three, क्या मिल गया, ten x1 upon में, three, तो एक बात बताओ, मिरको, यह जो slope आई है, वो किसकी आई है, slope of tangent आ गई, at point, x1, y1 to the curve, अब अपन को बताए, कि इसक कि slope आ गई, तो किसकी tangent की, मेरको चाहिए, normal की slope, तो slope of normal के लिए क्या करा जाए, बताओ, slope of normal, slope of normal, क्या हो जाएगी, बताओ, minus 1 upon, this, इसका slope, तो एक काम करूँ, मैं, छोटा सा, फटा-फट से बताओ, क्या करें, बताओ, क्या करें, छोटा सा काम, एक मिनट, एक मिनट, ए तो क्या आएगा, यह 15x स्क्वेर आएगा, और यह 15x स्क्वेर आएगा, समला क्या हो गया, यहां पर क्या लिए हूँ हमें, 15x स्क्वेर, तो 3 से cancel out कर दें, इसको पर ने एक काम करते हैं, 3 से cancel out कर देते हैं, ठीके, तो क्या बचा, 3 तूजा 6, और 3 फाइव जा 15, 2 माइनस 5x स्क्वेर आगया, ठीके, कोई बात नहीं, तो यहां से स्लोप आफ नॉर्मल क्या जाएगा, 1 अपॉन में, x1 ठीक है तो क्या आज़ागर 1 upon me 2 minus 5 x1 का square यह आ गया slope of normal आ गया अब एक बात बताओ slope of normal आ गया तो मेरे जो दिमाग में बात आ रही है वो क्या रही है कि यह slope of normal है यह slope of normal है और मेरे को यह slope of tangent अच्छा ठीक है ऐसे समझों मेरी बात को है ना यह एक कर्व था इस कर्व पर मैंने किसी point action y1 पर क्या करी normal ड्रॉ करी ठीक है ना तो वो कहां से पास कर रही है कि ओरिजन सब्सक्रान करी कि है और origin से पास कर रही है तो इसका मतलब यह हो गया की मैं equation of normal निकाल के कहांसे पास कराओं origin से एक तरीका तो यह हो गया मेरे पास है क्या equation of normal निकाल लं और उसको origin से पास कराओं कि क्या मिल जागा मेरेको action yn एक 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 क्नafter एकशन y1 में एक equation बन जाएगी अपने पास और साथ में x1, y1 किसको satisfy करेगा इस curve को भी satisfy करेगा तो उनको solve करके अपन क्या कर सकते हैं x1, y1 निकाल सकते हैं लेकिन एक बात दिमाख में और आ रही है क्या कि slope of normal अपने को मिल गया है यदि तो अपन क्या करें slope of normal की जगा एक काम कर सकते हैं पता है क्या कि जो slope of tangent था और x1, y1 को 0, 0 को join करने लिए जो line है इसका slope क्या हो जाएगा इसको बुलते हैं अपन n इसको बुलते हैं n है na slope of normal तो इसका slope क्या होगा y1 upon x1, slope of n in terms of this x1, y1 यह आ गया y1 upon x1, इसका मतलब क्या हो गया, इसका slope into y slope, यानि की slope of tangent, दोनों का product क्या आना चाहिए, minus 1 आना चाहिए, तो 2 minus 5 x1 का square into y1 upon x1, equal to minus 1 आना चाहिए, तो एक equation अपनी इस तरीके से भी आ बना सकते हो, चाहो तो है ना, ऐसा ही बना सकते हो, तो क्या कर लोगे आप इसमें बस देखलो कौन सा option इसको satisfy कर रहा है, या तो क्या करना आप equation निकालना, उसको 0-0-0-0-0 पास कराना, और उसके बाद क्या करोगे आप, x1, y1 जो equation बनेगी, उसको solve करना किसके साथ, इसमें is a parameter, then it has a finite maximum or minimum value, then the range of values of t, okay, समझना की बात क्या, कि अपने को कह रहा है, यह function है, इसकी minimum or maximum value exist करती है, इसकी minimum or maximum value exist करती है, तो अपने को बताना है, यह t की range क्या होगी, तो एक बात बता हो, fx का minimum maximum exist कर रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, कि मैं इसको differentiate कर लूँ, equal to 0 पूट करूँ, तो जो critical point मिलेंगे मेरे को, वहाँ पर एक point पर maximum होगा, और एक point पर minimum होगा, कम से कम, यह बात तो समझना आ रही है, कम से कम दो point जो मिलेंगे अपने को, square है न, तो differentiate करोगे, यह अपन भी लगा कर, तो इस quadratic जो भी आएगा, तो quadratic में क्या होगा, एक जो root होगा, व minus नीचे वाले का differentiation, into उपर वाला, upon नीचे वाले का whole square, ठीके न, तो इसको equal to zero put कर दो, तो क्या मिलेगा, यह से चलो, पहले solve कर लेते हैं थोड़ा सा और, तो minus का कितना होगा, 2x square और plus का x square, तो क्या बचा, minus का x square बचेगा, x में क्या क्या हैगा, देखो, plus का 8x, plus का 3x, य plus का 11, और minus का 3, तो plus का 8 बच गया, और क्या बचा, minus का 3, 4, 12, और minus का t, यह आ रहा है, ठीक है, न, equal to zero रख दो, तो क्या मिलेगा, यह से आपको, देखो profit से, आपको मिलेगा, यह से, x square, minus 8x, plus 12, plus t, equal to zero, ठीक है, अब एक काम करो, आपको पता है, कि यह quadratic equal to zero है, तो इसके roots कितने थे, दो तो आएंगी, आएंगे अपने को, क्योंकि एक minimum और एक maximum बनना है, तो d क्या होना ची है, d must be greater than zero, not greater than equal to है, तो d greater than zero होगा, तो क्या जागा, बी स्क्वार माइनस 4, इसे, 4 into 12, plus t, equal to zero, sorry, greater than zero, तो क्या हो जागा है, यहांस 4 से cancel out कर दो, तो 4 से डिवाइड कर होगा, तो क्या होगा, यहांपर, 64, 16 minus, 12 minus t, greater than zero, तो t आगया, less than 4, t less than क्या आ रहा है, 4 आ रहा है, t less than 4 आ रहा है, तो क्या होगा है, t belongs to minus inference से 4, तो कौंस आप्शन आजागा, option number 3, next question number 7, देखो, 7 में क्या क्या रहा है, if 10 inverse x, 10 inverse x हैंए, 10 inverse x, into 1 plus x plus x square, into derivative, with respect to क्या करना है आपने, cot inverse x के, respect में, integrate करना है, इसको, तो एक काम करो, इसको आप प्यार से, इसको प्यार से एकदम है, क्या लिख लो, आप, e to the power 10 inverse x, into 1 plus x plus x square, derivative of cot inverse x, क्या होता है, minus 1 upon, minus 1 upon 1 plus x square dx, अब यह सुन्दर लग रहा है, आपको देखने में, अब आर हम से इसको आप प्यार से, इसको मैं क्या एसे लिख दूँ, e की पावर 10 inverse x, into 1 plus x square, नजर आ रहा है, अंदर, बिल्कुल नजर आ रहा होगा, आपको, 1 plus x square, plus x, और उसके नीचे इसको, separate कर दो आप, तो 1 plus x square upon 1 plus x square, कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, plus में, क्या बचेगा, सिर्फ, x बचेगा, x upon में 1 plus x square होगा, dx, अब आप ध्यान से देखोगे न, तो e की पावर 10 inverse x, into x upon 1 plus x square, इसका क्या मिलेगा, आपको, derivative मिल जाएगा, पूरा का पूरा कौन, यह function, तो आपको कुछ भी नहीं करना, क्या करना है, सिर्फ, put करना है, e की पावर 10 inverse x, into x upon 1 plus x square को क्या, t put करना है, तो आप आपको क्या नजर आएगा, यहाँ पर, आपको नजर आएगा, minus of dt, और आपको पता है, one का integration क्या होगा, one का integration होगा, आपका t, तो minus of t plus z, और t बोले तो कौन, t बोले तो, e to the power 10 inverse x, into, नहीं, अपने को जो put करना है, वो यह करना है, सिर्फ है, x into e to the power 10 inverse x को t, x into e to the power 10 inverse x को t put करोगे, तो आपको यह derivative मिल जागा, पूरा-पूरा, यह आपको याद होगी, property है, आपने क्या पढ़ाए हुआ है, e की power x, fx plus f dash x, उसी में आपने एक और property पढ़ी है, x वाली है, तो क्या होगा, x into e to the power 10 inverse x को आप t रखोगे, तो क्या मिल जागा, आपको CC दे, कर दू आपको से देखो, x into e to the power 10 inverse x को t, तो रखो, तो first का differentiation into second function, सही है, plus first function into second का integration, second का differentiation, क्या हो जाएगा, e to the power x का e to the power x into इसका derivative, तो 1 upon 1 plus x square into dx ब्रावर dt, अब देखो ध्यान से, मिला नहीं मिला, e की power 10 inverse x को को माना जाएगा, क्या बचे का 1 plus x upon 1 plus x square, ठीक है, तो क्या हो अपना यहां से, t की जगा, x into e to the power 10 inverse x, प्लस c, ठीक है, तो कौन सा option हो जाएगा, इसका, third option सही होगा, ठीक है, चलो, आगे चलते हैं, next, question number 8, the function fx equal to this, satisfies, satisfy करता है कि इसको f0 की value दे रखी है, और f' ln2 की value दे रखी है, ठीक है, और अपने हो क्या कह रहा है, end this, component 2 है, यहां पर है, यहां चला गया है, r given by, तो कुछ नहीं करना अपने को, pqr की value निकल नहीं है, एक काम करूँ है, छोटा सा, function दे रखाए मेरे को, function दे रखाए, और क्या कह रहा है, f0, f' log2, और यह, 3-3 equation बनेंगी, 3 unknown है, pqr, solve हो जाएंगे, सब से पहले क्या करोगे f0, तो बताओ, f0 क्या रहा है, f0 क्या आएगा, बताओ, f0 कम लग गया, 0, क्या बचेगा, p, किसी की power 0 हो, तो क्या हो जाएगा, 1, यहां पर क्या आएगा, plus q, यहां पर क्या आएगा, 0, equal to, में कितनी value दे रखे, इसकी मेरे को, minus 1, तो यहां से, एक equation रहा ही क्या, p plus q, equal to minus 1, उसके बाद आजाओ, f dash, x निकालो पहले आप, आराम से, f dash x क्या आएगा, यहां से, p, e की power x का, e की power x, into, chain rule से उसका derivative, और वो कितना है, 2, plus q into e की power x, plus rx का क्या हो जाएगा, सिर्फ r, x का क्या होगा, derivative 1, अब अपने value किसकी निकालनी है, f dash, ln2, तो ln2 की value निकालो, ln रखो यहां पे, तो देखो, ln2 रखोगे, तो क्या होगा, 2p, 2 ln2, तो 2 उपर चला जाएगा, तो ln4, और ln का base क्या होता है, e, natural होगे, base क्या होगा, e, e से e गाया, तो क्या बचेगा, अपने पास सिर्फ 4, क्या बचेगा, सिर्फ 4, ऐसी यहां आ जाओ, यहां रखोगे, आ क्यार से लिखो इसको, 8p plus 2q plus r, बराबर 31, equation number 2 होगई, चलो, next and last, equation number 4, क्या हो जाएगा, देखो, 0,2 log 4, ln4, fx minus rx, fx minus rx, क्या करो दाओ, 0,2 ln4, और यहां पर क्या है, fx minus rx, fx minus rx, fx कौन है, यह, t, e to the power 2x plus q, e to the power x plus rx, minus rx, तो rx से rx cancel out हो जाएगा, ठीक है न, और क्या बचेगा, सिर्फ, यह क्या है, dx, और इसकी value दिरखी अपने को, 39 upon 2, 39 upon 2, ठीक है, तो कल लोग इसको solve, इसमें तो कुछ भी नहीं हो अचाब है न, कल लोग इसको difference, integrate करना है, वस, p तो constant है, यह से cancel out होई गया है, क्या बचेगा, e to the power 2x का, e to the power 2x upon 2, plus q e की power x equals to, limit अच्छा, limit क्या है, 0 to ln 4, equals to क्या है, 39 upon 2, एक काम कर सकते हैं, चोटा सा क्या, limit जब put करोगा अब इसमें, तो क्या मिलेगा आपको, limit put कर लोगे आर हम से, limit put करते ही क्या होगा, अब p और q में जो equation मिलेगी, इसको आप solve कर लो, किस के साथ, equation number 1 के साथ, तो वहाँ से क्या मिलेगा, अपने को p end q मिल जाएंगे, जैसे ही अपने को p end q मिलेंगे, अपन क्या कर लेंगे, r निकाल लेंगे हैं से, तो यह हो गया आपका, इसका option, इसको भी आप check कर सकते हो, question number 9, next question number 9, question number 9 में देखो क्या किरा है आपसे, let y of x1, y of x2 be two minima of this, इसके दो minima है, ठीक है, then area bounded by the curve, x axis, x equal to x1 and x equal to x2, तो मेरे पास क्या बात होगा, यह पहली बात तो यह है, कि अपने को पहले दोना minima निकालने पड़ेंगे, minima निकालने के लिए अपन क्या करें बताओ f dash x निकालें, equal to zero put कर दें, तो जो points आएंगे, उनी में से कौन होंगे, minima और maximum बन रहे होंगे, तो सबसे बहले differentiate करो, y dash क्या आएगा, 4x cube minus 6x square plus 2x, करो equal to zero, तो x common ले लूँ इसमें, तो 2x common ले लेती हैं, अपन इसमें से, तो 2x common लेती हैं, क्या बचेगा अंदर, 2x square minus 3 x plus 1, equal to कर दिया, मैंने इसको zero, तो क्या मिलेगा आपको, 2x, और इसको करोगे, आप तो यह आ जागा, 2x minus 1 into x minus 1, यह आ रहे क्या, देखो, 2x square minus 3x plus 1, बिल्कुल ठीक है न, अब अपने पास x की कितनी value जा रही है, तीन आ रही है, 0, half और 1, इसको अपन को चेक करना है, एक तो आएगा इसमें 0, और एक आएगा 1, है न, 1 by 2 बीच में आ रहे है, तो 0 बना जाएंगे, point of minima, तो यह आ जागा x1, और यह आ जागा x2, तो आप आराम से कर सकते हो, अपने हो क्या करना है, x1 पर value कितनी आ रही है, जड़ा चेक करो, 0 पर function कि value कितनी आ रही है, 3, 0 पर 3 आ रही है, 1 पर रखो, 1 पर कितनी आ रही है, 1 माइनस 2 प्लस 1, यह भी 3 आ रही है, यान कि function कुछ ऐसे आ गया अपना, ठीक है, तो इन यहां से लेकर, यहां तक अपने को करना है, area निकालना है, यह x1 है, और यह x2 है, ठीक है, तो यह हो गया अपना 0, 0 से 1 थी न, तो x1 0 है, ठीक है, तो क्या जाएगा अपना सीजी सीदे, ऐसा करो इसको अठाओ, क्या आगया सीदी सीदे, 0 पर 3 थी थी न, और 1 पर 3 थी, तो इसका मतलब क्या जाएगा अपना, कुछ ऐसे रहा होगा, तो यहां से लेकिए यहां तक निकालना ही value, अपने को 0 से 1 तक यह नि next question number 10, 10 में क्या कह रहा है, alpha, beta are the roots of the equation this, तो alpha, beta इसके roots हैं, तो बताओ क्या होगा, सबसे पहले दिमाग में यही आना चाहिए, alpha plus beta कितना हो जाएगा, 25 by 375, अब बताओ product of roots, क्या हो जाएगा, alpha into beta, alpha into beta हो जाएगा, minus 2 upon 375, ठीक है, आगे चले, alpha plus beta हो गया, alpha into beta हो गया, अपने को करना है, sn, sn given है, क्या given है, sn अपने को देखो, alpha, alpha n plus beta n, यह है यह है, तो क्या निकालना है अपने को, sigma, sr कसम कहां से कहां तक, sigma sr, यह alpha की power n है, alpha की power n, बीटा की power n, ठीक है न, और sigma sr, r की value कहां से कहां तक लेनी है, one से लेकर n तक, और n tend कर रहा है किसको, infinite को, तो एक काम करते हैं पन चोटा सा, बता हो क्या, इसमें value होगे तो क्या हैगा, s1 plus s2, और कहां तक जाएगा यह, sn तक, लेकिन end किसको turn कर रहा है, infinite को, तो infinite तक जा रहा होगा वो, तो कुल्म लाके बात यह है, आप समझो ध्यान से, तो s1 का मतलब क्या होगा, s1 का मतलब हो alpha, beta, मैंने क्या किया, alpha, beta को अलग, अलग कर लिया है, ठीक कहां तक, infinite तक, तो alpha plus alpha square plus alpha cube, इनका सम कितना हैगा, बताओ, infinite series है, उसका सम क्या हो जाएगा, a upon 1 minus r, alpha upon 1 minus alpha plus beta upon 1 minus beta, अब क्या करना है, बसे आपको इसको, lcm लेकर solve करना है, तो lcm लेकर solve करना है, तो lcm लेकर solve कर र plus beta minus alpha beta, नीचे क्या हैगा, 1 minus alpha into 1 minus beta हैगा, होगे, क्या हो जाएगा, इसको अपन लिख सकते हैं, प्यार से, alpha plus beta minus 2 alpha beta, और नीचे हैगा, 1 minus alpha minus beta, तो इसमें से minus sign common ले ले लेना, plus में कहाएगा, alpha beta, रख लोगे value, निकाल लोगे answer, alpha plus beta कितना है, ये, alpha into beta कहाएगा, minus 2 upon 375, value रख नहीं है, you will get, put the value, get the answer, चलो, next चलते है, question number 11 पर, 11th question देखो, क्या कहा रहा है, ठीक question है, ये न, 10th हो गया, 11th question में क्या कहा रहा है, 5 letters having the corresponding address, 5 envelopes, then probability that at least 2 letters goes into wrong envelope, इसका मतलब क्या हो गया, कि अपने को क्या कहा रहा है, वो 5 अपने पास letter है और 5 envelope है, 5 letter को 5 envelope में बेजना है, और ऐसे बेजना है, कि 2 letter, कम से कम 2 letter क्या है, गलत envelope में जाएं, कम से कम 2, यानि कि 2 गलत जाएं, 3 गलत जाएं, 4 गलत जाएं, पांचों को पांचों गलत address पर जाएं, इस बात की probability, नहीं, बस अपने बताना है, कितने तरीके से probability, yes, probability निकाल लिएं, कम से कम 2 letter गलत address पर जाएं, इसकी probability क्या होगी, तो पहले दो मैं L3, L4 और L5, और 5 ही क्या envelops हैं, E1, E2, E3, E4, E5, है ना, तो अपने को 5 letter को 5 envelope में विजना हैं, कम से कम 2 गलत जाएं, अब आप एक बाद सोचों जो, DC बात, क्या ऐसा हो सकता है, कि ए letter गलत address पर चलाएं, ऐसा कभी नहीं हो सकता, एक letter को यह दिया आप गलत address पर जाएं, तो दूसरा letter अपने अपने अपनी गलत address पर जाने के लिए तैयार बैठा है, आरी मेरी बात सम्में, तो कम से कम 2 letter तो गलत जाएंगी, जाएंगे, अपन यह नहीं कह सकते, कि एक letter गलत चलाएं, इसकी probability क्या हो जाएगी, 0, आरी मेरी बात सम्में, तो शुरू करें question, तो इसका मतलब क्या हो गया, कम से कम 2 letter गलत जाएंगे, तो उसकी probability अपने को निकाल ली है, तो शुरू करते हैं, देखो द्यान से अब, यह बताओ मिर को, at least, at least, two letter, two letter, गलत चले जाएं, इसकी अपने को गलत probability निकाल ली है, तो क्या एक्वल होगी, कि मैं क्या करूं, जो भ गलत नहीं गया, जीरो गलत गया, यानि कि सारी सारी क्या गए, सही address पर गए, तो अपन क्या करते हैं, सीधे सीधे, required probability, required probability निकालने के लिए क्या करें हैं, टोटल केस कितने होंगे, बताओ, टोटल कितने तरीके से अपन लेटर को बेज सकते हैं, पांच लेटर को पांच गलत पोश्ट हो रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, पहले लेटर के लिए तरीके कितने होंगे, पांच, सेकंड के लिए 4, 3, 2, 1, तो 5 x 4 x 3 x 2 x 1, कितने तरीके होंगे टोटल, 120, अब इसमें से वो तरीके का घटा दे हैं, जो अबन क्या कर रहे हैं, सही बेज हुआ हैं, सारे लेटर को सही सोच कितने तरीके से चल्ट कर सकतने एक रिए तो मैंनेस वन अब एक लैर गलत भी कितना होगा एक ni 119 ns कितना हो गया 120 तो probability कि आएगी अपनी 119 अपन 120 तो यह क्या रहा था अपने से probability of probability that at least two letter go into wrong envelope तो कितने तरीके होंगे 119 upon 120 that is option number 4 ठीक है चलो next question number 12 the term independent of x in the expansion of this इसके expansion में तर्म बताना है जो independent of x होगा तो बताओ क्या करेंगे अपन independent of x के लिए क्या किया जाए एक काम करें पन पहले इसको प्यार से लिख लें तो यह हो जाएगा 1 minus t upon t into x plus यह क्या हो जाएगा 1 plus t upon t और उसकी पावर minus 1 है तो क्या हो जाएगा t upon 1 plus t into x की power minus 1 यानि की 1 upon x हो गया और इस पूरे की power क्या है 8 इसमें अपने को बताना है क्या independent term of x तो पहले एक काम करो ऐसी जब दोनों में x आ रहा हो तो किसी भी एक को 1 बना लो आप ठीक है न तो 1 बनाओगे तो क्या करें आप 1 upon x को क्या ले लेते हैं तो 1 upon x की power 8 क्या ले लिए मैंने common दूसरी बात इसको भी common ले लो आप तो t upon 1 plus t की power 8 भी common ले लिया चलो तो अंदर क्या बचेगा यहां पच गया 1 इसको आगे लिख लो और यहां क्या होगा पता है यहां पर मैंने 1 upon x को लिया तो यहां क्या चला जाएगा x square बन जाएगा यह आरी बसंद में और यहां पर क्या हो जाएगा पता है 1 plus t का multiply हो जाएगा 1 minus t into 1 plus t that is 1 minus t square और t का नीचे आले से multiply जाएगा तो नीचे क्या जाएगा t square इस पूरी क्या है 8 अब अपने को निकालना है टर्म independent of x तो क्या करेंगे पर जनले टर्म निकालेंगे लिखेंगे पहले t r plus 1 क्या हो जाएगा 8 c r और इस पूरे की पावर r 1 minus t square अपन T square इंटू x square की पावर r सही है अब अब अपने को यहां पर देखो ध्यान से बहार कौन बेटा हुआ है x की पावर 8 किसमें denominator में यहां पर और और इक पावर माइनस बैठी हुई है तो अंदर मैं कितनी पावर ले लूँ कि पावर क्या हो जाए जिरो यानिकी independent of x बन जाए मेरा अपन टी स्क्वेर की पावर 4 तो क्या हो जागा अपना आंसर आजागा सी सी दे कर लोग इसको सॉल ठीक है नेक्स चले है एक ला कुश्चन नमबर 13 निकालना है तो कर लोो सॉल कुई दिक्कत नहीं है adjoint of और iadjoint of a क्या होता है सब के ऐसका ट्रेंस्वेट्र उसका吐 फटशच्ऽ सबके ऐसकी कोकने बताओ माहिने demonstrate क्या हो जाएक गा-क हो गया थिक है माइनस टू के लिए का आएगा दो टू फ़ोर यानिघी सिक्स लेकिन जाएगा माइनस प्लस ने कम के लिए Minus 1 प्लस 2, Minus 1 प्लस 2 का मतलब हो गिया. Plus का 1, यहां पर क्या हो जाएगा, देखो, Plus का 2 और Plus का 4, तो Plus का 6 हो गया. ठीक है, लेकिन कैसा लेंगे, minus का, क्यों, क्योंकि यहां पर क्या हता है, Plus, Minus, Plus, Minus, यहाँ पर आजाओ फटाफट से, 4 प्लस 2, यानि कि 6, यहाँ पर आजाओ, 2 प्लस 4, यानि कि 6, तो कैसा जागा मैनस का 6, और 1 के लिए क्या आजागा, मैनस का 1, प्लस का 4, मैनस का 1, प्लस का 4, यानि कि 3, मैनस का, कितना आज था, मैनस 4, स्वरी, मैनस 1, प्लस 4, तो प्लस का रहे है, a, a transpose, किसके एक्वल होगा, adjunct of a, किसके एक्वल होगा, क्या ये a आ रहा है, पहली है, फिलतों इसमें three common ले लो, yeh na, three common लेलो, तो three common लेती, क्या हो जाएगा? ये बन जाएगा, minus one, minus two, minus two, two, one, minus two, two, minus two, one, ये बन गया, ठीके ना? अब और efокой करो तो आप देख रहे हूं माईनस वन माँनस टूओ One ना स्टू पूक फूड़ माणीस टूए two ना टूल है जमान नमके लॉझल कि म।ह सस्ट के ऩी प्थोल करना है कि松本 छूर्ण minimum और minimum value निकालनी है उनका ratio लेना है तो एक्ताम करो इसको लिख लो पहले है ना fx माल लेते हैं इसको जोड़ी कर तो माइनस cos x plus sin square x एक तो एक्ताम करें इसको अपन चेंज कर लेते हैं कैसे चेंज करेंगे देखो आप ध्यान से इसको आप पहले क्या लिख सकते हैं इसको देखो दो तरीके हैं या तो क्या करो perfect square उना लो इसको लिखो 1-cos square x 1-cos square x लिखने के बाद solve कर लो तो एक काम करते हैं 1-cos square x से कर लें चलो इसको लिखते है 1-cos square x ठीक है माइनस का पहले से क्या है क्या है 2 मैंने rearrange कर लिया थोड़ा सा ठीक है अब यहां से देखो क्या हो जाएगा यह माइनस एं कॉमन ले लो तो स्कुएर प्लस कॉस माइनस का कितना आ गया 3 सही है यह काम करें 3 को बाहर रहने दें 3 को बाहर रहने दें ठीक है प्लस का 3 अब बताओ क्या हो जाएगा सुब क्या लिख सकते हैं इसको लिख लो आप कॉस प्लस को सब्सक्राइब को सकते हैं कि अब क्या हो जाएगा इसको बनुवे लिख सकते हैं माइनस को इन मैनस प्लस हो जाएगा तो 3 चोग 12 11 13 तो प्लस का से प्लस 1, इसमें एड़ करोगे, half, क्या हो जाएगा,rice 3x2 । स्क्व ..... इसका 16 करोगे, तो क्या हो जाएगा, इसका स्क्व करते ही, इसका स्क्व करते ही आजाएगा, आपके पास 0-9-4 लेकिन भारक्या है, minus i ने, तो क्या हो जाएगा, minus 9 by 4 से 0, ठीक है, और plus क्या करना है, इसमें अपने को, 13 upon 4, तो क्या आगई range मेरी, इसको add करो इसमें, add करोगे तो क्या हो जाएगा, 13 upon 4 को, 4 upon 4 से 0, 4 upon 4 यानिकी 1, 4 upon 4 यानिकी 1, तो कुल्म लाके range के आगई, अपने, add करोगे तो, 1, यानिकी 0 से, 1 से 13 upon 4, क्या आगई, 1 से 13 upon 4, या आगई, इसकी range, 1 से 13 upon 4, तो high, greatest से least का अपने कर लिना था, ratio लिना था, तो क्या आ जागा, 13 upon 4, ऐसे करेंगे, ठीक है, चलो, next question number 15, 15, 15, P, P to Q to P, ठीक है, तो अब देखो मेरी बास सनो, इंपलाई जी बोलते हैं, इंपलाई जी बोलते हैं, तो क्या हो जाएगा, P इंपलाई करता है, क्या, ये, एक काम करो, जब भी इसका question आई, तो क्या बना लोगा, अब प्रुट्रेबिल बना लोगे, और तो थोड़ा समय कर जीता हूँ, बाकी आप लोगे, खुद से करना लेंव लेंडी जागा नहीं, P, Q, तो बताओ, P में लिए, ट्रू, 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 पॉल्स, ट्रू, फॉल्स, ठीक है, अब मेरे को, यह बिताओ, यहीं मेरे को Q से P निकलना है अपना है, तो क्या करूँगा मैं, आपको पता होना चाहिए, इसका जो result आता है, वो कब आता है, जब true से false जाते हैं अपन, तब अपना क्या आता है, सिर्फ false आता है, बाकी time क्या आता है, true होता है, तो Q से P जाना है, तो true से false, तो इसके से false आएगा, बाकी में क्या आएगा, true आएगा, आख मन करके क्या लिख दो, P not true, अब अपने को क्या करना है, अब अपने को जाना है काहाँ पर, P से Q से P, ठीक है, तो अब इसको मैं अटा दूँ यहां से, तो बताओ, ख्रापट से क्य क्या जाएगा यहां पर, P implies Q implies P, ठीक है, इसका देखो क्या हो जाएगा, तो P, P implies Q to P, ओके, एक काम करो, यह if or then है न, if P then this, तो अब देखो, क्या करें है पन, P से जाना है, Q P, ठीक है, तो इन दोनों पर ध्यान दो आप, बताओ क्या करेंगे पन, true true का तो क्या आगया, true तो एक काम करूँ मैं, T, F देख लूँ सिर्फ, क्या देख लूँ, T, F, तो T, F कहीं आ रहा है, T, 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 F, F, T, तो सारी के आने वाले हैं, अपने true आने वाले हैं, तो अपने को यह क्या हो गया, सारे के सारे true आ रहे हैं, तो अपने को यह चेक करना है, कौनसा option सही है, तो एक काम करना आप लोग, आराम से कर सकते हो, बस करना काया है, को जड़ा ध्यान से देखना है, तो मैं तो क्या कर रहा हूँ, सीधे सीधे, सीधे, समय, option number, P से P2Q, Q2P, ना, तो एक काम करो, आप तो चेक कर लेना, आराम से, मैं थर्ड वाले option को चेक कर रहे हैं, तो आपको फॉल्स, टू, टू, और यह हो गया, फॉल्स, ठीक है ना, दोना फॉल्स से क्या हैगा, फॉल्स आएगा, तो अब इसका क्या निकाल लो आप, P, टू, पी, यूनियन, मैं इसको यूनियन बोलते हूँ आ हूँ है, इन जनरल, तो यूनियन, P, यूनियन क्यों, तो कर लो प्रापट से क्या हो जाएगा, बता हो जोदी से, अब किस पर ध्यान देना है, प्र इस पर, तो इसमें कहीं, टी, एफ, आ रहा है, टी, एफ, टी, एफ, नहीं आ रहा है, एफ, यह भी आएँगे, टू आएँगे, तो इसका मनला क्या हो गया, कि अपना जो फंक्शन है, इसका उप्शन जो करेक्ट है, वो कौन सा है, थर्ड है न, ऐसे यह आप चेक कर सकते हो, दो मिन्ट लगेंगे, ज्याद नहीं लगेंगे, आप नेगेशन आफ पी, लिख लो आप पहले, नेगेशन आफ पी लिख लो कि तो क्या आ जाएगा, यहाँ पह जाएगा, यह पह लोकस of midpoint of the code of contact, code of contact का midpoint का locus निकालना है अपको, तो एक काम करो, इस पर कोई पॉइंट लेना है, तो इस पर point क्या लेते हैं पन, यादार है वो दिन, कौन सा बला, कि अपने point क्या लेते हैं, hyperbola पर, a sec theta, b 10 theta, क्या लेते हैं, b 10 theta, तो एक काम कर लेते हैं, चोटा सा, क् coordinate मानते हैं पन, a sec theta, b 10 theta, तो a sec theta, b 10 theta मान लेंगे, किस पर, hyperbola पर, तो इस point से मेरो क्या करना है, इस circle पर क्या करना है, pair of tangents लेते हैं, और उसकी जो code of contact बनेगी, उसके midpoint का locus निकालना था, तो चलो, फटा-फट से कर लेते हैं, आपको याद होगा, बाहर एक point से पन, pair of tangent रो करके, जो code of contact मनती है, उसकी equation क्या लिखते हैं, t equal to 0 लिखते हैं, याद आ गया, तो t equal to 0 लिखो, क्या होता है, xx1 plus yy1 minus 9 equal to 0, तो करो xx1, या निकी, a, अचा, a और b की value लिख लूँ में, या पर, a तो कितना आ गया 3, और b कितना आ गया 2, तो यह आ गया 3, यह लिख यह, minus 9, equal to 0, यह आगी equation of code of contact, अब अपने को क्या निकलना है, बताओ दूसरी बात, अब अपने को निकलना है, इसमें midpoint का locus, midpoint का locus, तो एक बास दाओ, code of contact का midpoint का locus निकलना हो, तो उसको क्या मालना है, पन पहले h, k मालने, उस midpoint को क्या मालने, h, k, है न, circle में, code बनी है, मालनो यह, पी point था, यह, जो point माना है, मैंने इसको P माना है, तो यह, पी point है, इससे मैंने pair of tangent रो करी, तो इसकी क्या बनगा, यह, पने को, पता होता है, तो अपन T equal to क्या लगाते है, S1, तो आप एक काम करना चुटा सा, आपको equation यह मिल गई है, यह भी क्या है, COC की equation है, और यह, जो T equal to S1 में लगा रहा हूँ, पेरा इसमें, circle में, तो T equal to S1 के लिए क्या लगाएंगे, अपन H, K के लिए, लगाओ, HX plus KY minus 9 equal to S1, S1 के लिए क्या करेंगे, अपन, point को उठा के रख देंगे, किसमें, circle की equation में, तो क्या हो जागा, H square plus K square minus 9, ठीक है, त तो आपके पास क्या जाएगी, equation of, क्या, equation of, court of contact, तो यह भी equation of COC है, यह भी equation of COC है, आपको क्या करना है, A1 upon A2 equal to B1 upon B2 equal to C1 upon C2, और वहां से क्या हो जाएंगे, दोन को जोनों यह, पेरामीटर, जो theta है, उसको गायब करना है आपको बस, तो मैं बताओं थोड़ा सा, क्य equals to, plus का 9 ले लेते हैं, तो इधर आजाएगा, H square plus K square, तो आपको कुछ नहीं करना, H और K को replace कर देना, किससे, X और Y से, H और K को replace कर देना, X और Y से, और यहां से, sec theta की value निकाल लेना, 10 theta की value निकाल लेना, sec square theta minus 10 square theta क्या होता है, अपना 1 होता है, तो वहां से क्या हो और अपने पास equation जो आएगी, किस में आजाएगी, X और Y में, कल्डो कही वाला काम, अगला चलते हैं, question number 17, find the coordinates of point P on the line, this, इस line पे अपने को point चाहिए, which is nearest to the circle, this, इस circle के nearest हो, और इस line पर लाई करे, वो point निकालना है, तो पहले में point जो मानूंगा, वो क्या मानूंगा, H, H, क्या जाएगा, Y के value, Y के value आजाएगी, minus 13, minus H, तो ये वो point आगया, जो इसके nearest होगा, और इस line पर इस्तित है, ठीक है, आगे चलो, ये जो है, ये क्या है, एक circle है, इसको पन प्यार से मौबद से क्या लिसकते है, X plus 2 का whole square, plus Y plus 3 का whole square, minus का 4, minus का 9, equals to क्या जाएगा है, य पाँच, 18, 18 आगया है, 18 आगया है, 18 आगया है, चेक कर लो, minus का 4, minus का 9, बिल्कुल सही है, ठीक है, ये circle के question आगई, अब इस circle के क्या है, near rest चाहिए अपने को, पैसे नहीं नहीं भी निकालते तब भी हो जाता काम है, आर निकालना पड़ता है अपने को, तो क्या, आर की ये point कहा मिल गया, near rest मिल गया, तो एक बात अताओ मेरे को आप, अब इस point से, इस point से, जो center का slope बनेगा, center क्या है इसका, minus 2, minus 3, और ये point क्या है अपना, h, minus 13, minus h, तो अब इस से slope मिल जाएगा आपको, तो क्या करेंगे, equation of, क्या निकालना, equation of, normal निकालना, equation of normal निकालके क्य क्या कर दूँ, इसके slope के, क्या कर दूँ, into करके, minus 1 कर देंगे, तो वहां से किस की value मिल जाएगी, अपने को, h की value मिल जाएगी, और h की value मिल निकालता ही, आप इसमें put कर दो, क्या मिल जाएगा, अपने को point मिल जाएगा, चलो next, चलते है, question number 17, 18 पर, question number 18, देखो, on the portion of the state line, x plus 2y equal to 4, intercepted between the axis, a square is constructed on the side of the line, away from the origin, अच्छा, origin के opposite side में, एक square बना दिया है, अपने, देखो, question क्या कह रहा है अपने से, एक line दे रखी है अपने को, जड़ा check करो, कैसे बन रही है, x की value 0 पर y की value, 2, और y की value 0 पर x की value, ये भी 2, ये 4, तो line कुछ ऐसे बन रही है, ठी slope है, minus half, अब एक काम करते है अपन, अपने से question में कह रहा है, कि एक line है, और इसका जो intercept वाला part है, यानि कि इसको में माल लिया A, इसको में माल लिया B, तो कह रहा है कि A, B की उपर में ने क्या किया है, एक square बनाया, और away from the origin, यानि कि origin के opposite side में, ये बन गया square आपका, ठीक ह चलो, then the point of intersection of the diagonals of the coordinates, अच्छा, अपने जो diagonals है, उनका intersecting point ही है, इसको माल लेता है अपन, O, O, O मर दो, ठीक है, तो intersecting point O निकालना है, तो एक काम करें है अपन, कैसे निकालेंगे O, कई तरीके हैं, बहुत तरीके हैं निकालने के आपके पास, ठीक है ना, पहले लेकिन ब इस line की आपको slope मिल गई, इस line की आपको slope मिल गई, और इस line की slope पता है, और यह point पता है, तो इस की 믹क मैं करना बचाब आप, एक मिट रोखो इस line की equation में अकाल लोग या, रम से, और इसकी length कितनी आ रही है, side की length आ रही है, मेरे ख्याल से, 4,16 और 20, 2R 5 आ रही है, इसकी length कितनी आ रही है, 2R 5, तो आपको a,b की length पताए, तो a से, 2R 5 distance पर, क्या निकल लूँ मैं? निकाल लो, क्या निकाल लो, पॉइंट लो, थो पॉइंट निकालतें च्यकुन का अपने पास? यह पॉइंट is जजय को की क्या दो हो point जो होगा, वो क्या होजाएगा, required, point होजाएगा, intersecting point of diagonals होजाएगा, तो एक काम कर लो, पहले equation of AC निकाल लो, तो equation of AC, क्या आगई, equation of AC आजाएगी, आपकी, बोलो, y minus 0, equal to x minus 4, into m, इसका slope, कितना आया था, 2, तो यह आगया, 2x minus 8, equal to y, तो इसको लिख सकते हो, 2x equal to y plus 8, यह क्या होगी, equation of this line, कौन सी AC, ठीक है, अब अपने को कुछनी करना है, बस, इस line का, आपको क्या निकालना है, तो इस distance को आप क्या माल लो, अच्छा, distance अपने को दे रखिए, कितनी 2 root 5, बस coordinate निकालना है, तो क्या करोगे आप, याद है, R cos theta, comma, y1 plus, r sin theta, याद आगया, ठीक है, 10 theta की value कितनी है, अपर, 2, 10 theta अपने को पता है, 2 है, बस अपने को क्या करना है, x1 plus, r cos theta, x1 का का कौन कर रहा है, अपना 4, y1 का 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 कौन कर रहा है, 0, तो अपने को यह पता है, यह पता है, x सब पता है, अपने को, कल लोगे आरम से, r distance पता है, कितनी 2 root 5, तो यह point आजाएगा, यह point आजाएगा, तो दोनों का midpoint क्या आजाएगा, अपने पास, intersecting point of diagonals, चलो, next question number, 19, तो 19 question number में देखो, क्या कर रहा है, 19 question number, तो यह कर रहा है, if a line has a vector equation, if a line has a vector equation, this, ठीक है, then which of the following is not correct, अच्छा, यह पताना है, गलत कौन सा है, देखते हैं, आपको पता है कि यह किस form में है, a vector plus lambda, b vector, और इसका क्या मतलब हो गया, कि यह तो वो point है, जिससे अपनी line pass हो रही है, और यह क्या दिरहा है, अपने क 2i plus 6a, तो यह कितना हो गया, 1 3 हो गया, इसके direction ratio, और यह क्या है, 1 minus 3, तो यह ही गलत हो गया, पहली बार में, यह ही गलत है, और यह क्या कह रहा था, not correct, यह नि कि पहला option हो गया, पहला option हो गया, बाकी option चेक कर लो, the line passes through 3,3, 3,3 से पास करेगी line, इसके लिए आप एक काम क कर लेना, बस रखते हैं, 3,3 रख लो, 1,9 रख लो, yes, line is parallel to xy plane, yes, line is parallel to xy plane, क्यों क्योंकि z उसका 0 है, चलो, next question number 20, 20 में देखो क्या कि रहा है, if p point दे रखा है, be any point on the line, then the range of values of t for which the point p lies between the parallel lines, यह और यह, तो देखो question में यह है, दो lines अपने को दे रखी है, जो parallel हैं आप देखो तो, x plus 2y, वैसे तो दे रखा है इसने, बाकी देख लो आप, ratio, इसका slope क्या रहा है, minus half, इसका slope भी क्या रहा है, minus half, तो दो lines है, minus half, x plus 2y equal to 1, तो x की वेलिए 0 पर y की वेलियो, half, और 5 की वेलिए 0 पर x की वेलिए 1, यानि कि एक line तो यह हो गई, और दूसरी line होगी, अच्छा question है, बस simple है, बहुत ही, इसलिए, तो आप कुछ मत करो, आप क्या करो, यह line लिख लो पेले तो यह L1 है, और यह L2 है, यह L1 और यह L2, तो देखो, सुनो मेरी बाद ध्यान से, एक काम करना छोटा सा, बहुत प्यारा सा question है, यह origin है, तो इस point को रहना है, इसका मतलब यह हो गया, कि origin इस line के इधर लाई कर रहा है, तो यह point क्या होना चाहिए, अप पो जो set में होना चाहिए, इस line के L1 के, और L2 के लिए क्या होना चाहिए, जिस set में origin है, उस set में क्या रहे है, यह point, तो अपन क्या करें, origin के लिए, चेक कर लेते हैं, इस line के लि तो देखो यह l1 नये ऑन पहुण जिरो जिरो इया है किस पर जिरो जिरो पर तो इस मतलग कि हो गया, जब मैं पी प्लस टी उपन रूट टू प्लस टू इंटू य करोग तो यह आ जागा फोर प्लस टी रूट टू माइनस वन यह क्या होना चाहिए ग्रेटर देन जीरो नचीए इन इक्वेशन नमर वन अब इन इक्वेशन नमर टू में क्या करोगे बताओ लाइन नमर टू लिख लो एक सब्सक्राइब तो मैं इसा करता हूं इसको माइनस 15 इकवल टू कर दे रहा हूं ठीक है अब देखो अब पी पॉइंट और ओर उरिजिन क्या है सेम साइड ऑफ दिस लाइन है रहने चाहिए ना पी पॉइंट उसी साइड मोना चाहिए इस साइड में ओरीजिन है तो क्या क इसमें तो क्या हो जाएगा टू इंटू वन प्लस टी रूट टू प्लस फोर इंटू क्या जाएगा बताओ टू प्लस टी वाई रूट तू इंटू क्या रहे है अपना माइनस का सफटीन यह क्या होना चाहिए लेस देन जीरो क्योंकि ओरीजिन भी उसी सेड में आ रहा है जिस सेड में अपने को पॉइंट चाहिए ठीक है ना ओर जिन रखने पर इसका मतलब यह पॉइंट रखने पर भी नेगेटिव आना यहने की इंटीजर टाइप कोशन सा आगए अपके आप ठीक है चलो सुरू करते हैं कुर्शन नमर वन वेज ऑफ सेलेक्शन ओफ फोर लेटर्स फ्रॉम दी लेटर्स लेटर्स अफ दी वर्ड असेशिनेशन कर दो सुरू तो असेशिनेशन में अपने को दो पहले क्या क्य सबस्क्राइब कर सकते हैं ब Says क्या करते हैं अपन बताओ ऐसे question में, गुरुब बना लेते हैं कैसे, अपन यह देख लेते हैं, क्या क्या possibilities है, ऐसा हो सकता है कि चारो चारो लेटर क्या हो, अब चलो आपे, तो 4 same, कितने तरीके से हमने select कर सकते हैं, सिर्फ एक तरीके से, क्योंकि 4s ही ले सकते हैं, बाकी कोई और 4 बार नहीं आँ ट तो इसका तरीका कितना हो गया? 1C1, plus 3 same, 3 same चाहिए, तो 3 same कितनी तरीके से ले सकते हैं? 2 तरीके से, तो 2 में से कोई एक ले लेंगे, into, एक different चाहिए, इन 2 में से एक ले लिया, मैंने, बागी एक बच गया, तो 1, 2, 3, 4, 5, इन 5 में से कोई भी एक ले लेंगे, तो उसमें से हम different वाला select कलेंगे, आगे चलते हैं, धो same, 2 different, तो 2 same चाहिए, तो 2 same कांका से मिल सकते हैं, यहां से, यहां से, यहां से, तो 4 में से कोई भी 2 ले लूँ, तो उसमें से 2 same हो जाएंगे मतलब? 1 उसमें से ले लेंगे, 2 same ऍहीं ना, मतलब मिरा कहने का है , दो सेम चाहिए न आपको, दो सेम और दो डिफरेंट, ठीक है, तो दो सेम दो डिफरेंट क्या हो गया, या तो वो सेम इस से हो, या इस से हो, या इस से हो, ठीक है न, तो दो सेम दो डिफरेंट, तो क्या हो जागा, सीधी आपन, एक काम करें, छुटा सा बताओ, क्या करें, तो सेम चाहिए हैं, तो क्या करने मैं बने इन 4 में से कोई भी एक ले लेघंए तो सेम ूधाली अज़ेंगे तो 4C 1 2 डिफेरेंट चाहिए है, तो कितने मिसे लेघंए बाओ, मैं अफशे हैं तो 3 और 14, तो पांच में से कोई भी 2 सिर्ट के लो में प्लस नकीज प्लस to say 2 एक तरे के दो एक तरी तो एक तूत टीन चार चार में वी 2 ले area आप तो दोसे दो से मिल जाएंगे आपको ठीक है ना plus last q है इप्ना 4 चार हो तो क्या ले लो आप कितने यह 6 है जाल रिख पिर चारव में से pack ले लेंगे плох लिख लेंगे लें तो क्या हो जाएगा कल लो सो तो कितनी अगया यह वन फ्लस 51 और 6 72 आ रहे हैं, 72, क्या रहा है, 72 आ जागा, ठीक है, आगे चलते हैं, next question number, second, second question में, क्या करा है, integer type में, number of solution of the equation, this, इस equation के solution निकालने हैं, तो एक काम करो, आप छोटा सा, इस equation के solution निकालने हैं, right side में क्या है, cos 2x की form बने रहे हैं, पहले इसको आप ऐसे रिख लो, क्या लिख लोगे, कैसे लिख लोगे, sin square की power 5, cos square की power 5, फिर येट क्या होगे, 29 upon 16, cos की power 4, 2x, और यहाँ पे इसको लिख दो, 1 minus cos 2x, upon 2, इसकी पूरी की power 5, और यहाँ लिख दो, 1 plus cos 2x, upon 2, पूरी की power 5, equal to 29 upon 16, cos की power 4, 2x, ठीक है, अब इसमें एक काम करूआ, 2 की power 32, यह हो गया, 2 की power 32, यह हो गया, तो 16 से cancel होगे, क्या बचेगा, सिर्फ 2 बचेगा, तो 2 into 59, 29 कितना हो गया, 58 हो गया, और यह हो गया, यह हो गया, y की power 4 हो गया, ठीक है, अब आपको कुछ नहीं करना, इसको आप binomial theorem से expand कर लो, क्या होगा, y में equation मैंनेगी, y में equation मैंनेगी, उसमें solution निकाल लो, आपार हम से, तो कर ले, तो पहला term क्या हैगा, देखो, binomial theorem याद दला कूं, फोड़ी सी, क्या हो जाएगा, 5C0, इसकी power 0, 5C1, इसकी power 1, 5C2, इसकी power 2, यहां पर क्या होगा, alternative term negative आ रहे होंगे, यहां पर क्या होगा, सारी term positive, तो negative और positive वाले terms क्या हो जाएगे, cancel out हो जाएगे, कौन सी बचेंगे, जिसमें क्या आ रहा है, even lower index आ रहा है, यानकी even power आ रहे है, तो क्या हो जाएगा, पहला term तो आएगा, 5C1, ठीक है, sorry, 5C0, ठीक है, फिर 5C1 वाला cancel हो जाएगा, फिर 5C2 वाला आएगा, y square के साथ, फिर 5C, 4 वाला आएगा, y की power 4 के साथ, equal to में क्या चलना है, 58, y की power 4, और ये सारे क्या हो चुके होंगे, double, क्यों क्यों क्योंकि add हो जाएगे ना, दोनों तरफ से, दोनों में से, तो क्या बचेगा आपने पास, cc दे, 2 into, 1 plus 5C2, तो 5C2 का में लगा है, 10, y square, plus 5C4 कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा, 5C1, 5, तो 5, y की power 4, equal to में क्या चलना है, 58, y की power 4, इसको आप solve कर लो, तो ये कितना आ रहा है, ये आजाएगा, आपका, ये आ गया, 2 plus 20, plus 10, तो 10, y की power 4, plus 20, y square, plus 2, बराबर 58, y की power 4, इसको solve कर लो, होड़ा सा और, तो ये आजाए 28, y square, ऐसा करो, 2 से divide भी कर दो, क्या कर दो, 2 से divide भी कर दो, तो 2 से divide कर दो, तो 2 से divide कर ़ो क्या आजाएगा, 29, y की power 4, और क्या जाएगा, 29, सही है न 29 का हाफ कर दो सुरी 48 बचाता था ना यह 48 का हाफ कितना हो जाएगा 48 का हाफ हो जाएगा आपका लिख लो एक बार पहले है रहा हम से 48 y की पावर 4 माइनस 20 y स्क्वेर माइनस 2 एकपल टो जीरो अब तो 24 y की पावर 4 माइनस 10 y स्क्वेर माइनस 1 एकपल टो जीरो और 24 और 1 के माइनस 24 माइनस 24 के फेक्टरस जिनका सम करें तो माइनस 10 आ जाए 12 और 2 तो क्या हो जाएगा यह आ जाएगा 24 y की पावर 4 माइनस 12 y स्क्वेर प्लस 2 y स्क्वेर माइनस 1 एकपल टो जीरो तो यहां से आ गया 12 y स्क्वेर माइनस प्लस 1 इंटू 2 y स्क्वेर माइनस 1 आ जाएगा ठीक है तो यहां से y स्क्वेर की यह तो पॉसिवल नहीं है नेगेटिव हैगा और यहां से क्या आ गया y स्क्वेर इकल टो हाफ आ गया सम Q 2 X एा जाएगा HARP, यानिकी PLUS-MINUS 1 by root 2, तो Q 2 X PLUS-MINUS 1 by root 2 आ रहा है, तो अपन क्या करने, इसको SOLT कर लेंगे, तो X अपने को कि दिर रखा था, क्या दिर रखा था, 0 से 5 pi, तो एक आताओ, X से धी 0 से 5 pi है, तो 2 X क्या हुआ, 0 से 10 pi, 0 से 10 pi क्या हुआ हो गया, प्लस और माइनस दोनों आ रहे हैं न तो एक काम कर सकते हैं छोटा सा क्या कर लोग दो क्या आगा एक बिलोंग कर रहा है जिरो से पाई तो अपना इसको विलोंग करेगा आपका जीरो से टेन पाई, निकाल लो कहा रहा है, कितने solution आ रहे हैं न, आगे चलें, next question number, 3 पर, question number 3 में देखो, क्या कह रहा है, the point of intersection of two curves, this and this, in an argon plane, ठीक है, तो कह रहा है, x by 2 into 3 plus minus i root 7, then find x, x की value अपने को निकालनी है, तो एक काम करें, पन छोटा सा पहले तो बताओ, सबसे पहले तो एक बाद आओ, मिरको आप, points of intersection of two curves, एक कर भी है और एक कर भी है, आपको पता है, यह circle है, क्या है, यह circle, x square plus y square equal to, 2 का square कितना हो गया, 4, और यह circle है, इसका center क्या होगा, x minus 3 का whole square plus y square equal to, 4, ठीक है, तो इन दोनों circle भी है, इसका center का है, 3,0 और इसका center का है, 0,0, तो एक तो circle यह है, radius 2 का, और एक circle यह हो जाएगा, जिसका center क्या होगा, 3,0 बर, और यह यहाँ पर 1,0 है, और यह क्या है, 2,0, अपने को यह दोनों point निकालने है, तो एक काम plus का 9 equal to 0, तो x के value कितनी आ रही है, यहांसे, minus का 9 upon minus 6, यानि की 3 by 2 आ जाएगी, तो x के value आ गई, 3 by 2 तो y के value क्या जाएगी, यहांसे, कलो के solve आ हम से, x के value आ रही है, 3 by 2, y के value क्या जाएगी, 9 by 4, minus कलो, 4 minus, कलो के solve है न, तो point आ जाएगा, x के value निकाल देना है, next question number, fourth प such that, कि a cross b, a cross b, equal x के, twice of a cross c k, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया, अपन क्या लें, इसको पहले solve कर लें, और साथ में अपनों विदे रखा है कि a or c क्या unit vectors हैं, और b का magnitude कितना है, 4, the angle between b and c is this, अच्छा, ठीक है, एक काम करो आप, आराम से करते हैं, एक काम करते हैं, इस twice of c vector, twice of c vector, बचेगा नहीं बचेगा, एक को में लेंगे तो, equal to क्या हो गया, 0 vector, तो अब यह सोचो, दो vectors का cross product 0 आ रहा है, इसका मिला दोनों vectors कैसे हैं, पहलेल है, तो a vector is parallel to किसके, b vector minus 2c vector, तो अपन क्या लेख सकते हैं, इसको अपन, कैसे भी लेख सकते हो, equal to lambda times of a vector या अब अपने को देख रखा है, b vector बरावर में यह दे रखा है, तो b vector को equal में ले जाओ, क्या, 2c vector plus lambda times of a vector, ठीक है, तो अब अपने को क्या कह रहा है, देखो, यह आ गया, तो एक काम करूँ में छोटा सा, b और c, c vector plus mu times of a vector, अच्छा, lambda, अच्छा, mod of l, mod of mu की value पुछी आप से, और a और c दे रखा है अपने को 1, और b दे रखा है 4, a और c दे रखा है 1, तो एक काम करें अपन, और angle किसके बीच में दे रखा था अपने को, b और c के, तो एक काम करो, b और c के बीच में दे रखा है ना, तो इसको ऐसे ना लिखनी में जाए, क्या करो आप सीथे क्या c square तो b का magnitude 4 तो 16 हो गया प्लस यहां से कहेगा 4 c square तो 4 c square की में लगता हो गया 4 minus 2 2 जा 4 4 B dot c equal to क्या हो गया क्या हो गया क्या हो गया lambda square into a square और a का magnitude कितना है one ठीक है solve कलो इसको कितना हो गया 20 minus four times of b dot c का में लगता हो गया b का magnitude into c का magnitude into b dot c, कितना है b dot c, cos inverse 1 by 4 एंगल, तो 1 upon 4 आ गया सीधे, equal to क्या है, lambda square, 4 से 4 कट गया, क्या बचा, minus का 4, 16, तो lambda square की value क्या रही है, 16 आ रही है, lambda square की value 16, तो lambda की value क्या जागी, plus minus 4 आ जागी, lambda की value plus minus 4 आ जागी, तो lambda की value plus minus 4 आ परक दो, तो mu की value कितनी होगी आपकी, l की value कितनी होगी आपकी, 2 और mu की value कितनी होगी, plus minus 4, a के साथ क्या है, lambda है न, और यहाँ पर a के साथ क्या है, mu, तो mu की value होगी, plus minus 4, plus minus 4 का modulus क्या हो जाएगा, 4 plus l की value कितनी होगी, तो 2 प्लस 4 कितना आ जाएगा, 6 तो 2 प्लस 4 कितना आ जाएगा, 6 तो आंसर क्या हो जाएगा, इसका 6 आ जाएगा, ठीक है, चलो, next करते हैं, question number 5, question number 5 में देखो, क्या करना है, if 3 non-zero vectors, a vector, b vector, c vector are such that, sorry, the distance between the point this, from the plane this, measured parallel to the line this, इस line के parallel, इस line के parallel, इस plane में आपको क्या करना है, distance निकालनी है, इस point से, ठीक है, the distance of the point this, from the plane this, ठीक है, एक काम करते हैं, लिख लिएते हैं, 1, minus 2, 3, इस point की, एक plane है, plane का अपना, यह वाला, ठीक है, plane का अपना, यह वाला, तो from the plane, plane दे रखा है, line, line, इसके line के along, इस line के along का मतलब क्या हो गया, इसके direction ratio के दे रखा हैं, अपने को 2, 3, और minus 6, तो मेरी बास सुने ध्यान से, पहले इस line की equation निकालने हैं अपन, इस point से pass हो रही है line, और dr क्या हो गया अपने यह, तो सीटी सीटी से क्या लेख लोगे, x-1, y-2, z-3, इस point से pass करा दिया, और direction ratio ने 2, 3, और minus 6, ठीक है, अब आप क्या करो, इस line के along, एक point निकाल लो, पी point माल लेता हैं उसको में, तो यह पी point को मानने के लिए क्या कर लेंगे, पने lambda के एक को माल लो इसको, तो यहां से क्या आजाएगा point अपना, पी point आजाएगा अपना, ध्यान से देखो, 2 into lambda plus 1, comma, 3 into lambda minus 2, minus 6 lambda plus 3, ठीक है, यह point P आगया, अब यह जो पी point किस में लाई कर रहा है, इस plane में, तो इस plane की equation को क्या करा दो, satisfy, तो इस point को जब आप इस plane की equation रखोगे, तो क्या value मिल जाएगी आपको, lambda की, जैसी आपको lambda की value मिलेगी, तो आप इसको क्या कर दो किसमें put कर देना, lambda की value को समें put करोगे, तो क्या हो जाएगा, distance formula से आप इस point से इसकी distance अराम से निकाल सकते हो, ठीक है, तो यह था आपका, J means DTS का अपना solution, maths का, मिलते हैं next solution में, है न, thank you.